हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कार, भारत के महान ग्रंथों और कावियों का संपोन संकलन, सब्सक्राइब करें, तिलक करें, कर दो और के आहे हमारे ईक्रा आपनो व हमारे संस्क्राइब कर दो खुघ जो कर रार, कर कर को आहे हम झनी तो कते हमारत कर आहे हमारी क clanra, k clanra, k clanra, k arm. हरे किष्णा, हरे किष्णा, हरे हरे सच्चि दानंदरूपाय, विश्व पत्क्या धिये तवे, तापत्य विनुशाय, श्री क्रिष्णाय, वयम्न महा, श्री क्रिष्ण को बिंदरे मुरारे, एनात नाराय वासुदे, जर्ष्णाय, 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 छार्ष्णाय, ले agora क्रिष्णाय, ले विनुशाय. पुत्री कामकंट का आज्या मातिश्वरी वासु देव श्री कृष्ण कोई और नहीं साक्षात पर ब्रह्म है परमेश्वर है हे कामकंट का तुम एक ऐसे अद्भुत बालक को जन्म दोगी जो तुम्हारे जैसा अजे होगा। तुम्हारा बालक एक महान तपस्वी भी होगा और महान योद्धा भी। तुम्हारा पुत्र धर्म और शक्त का महान संगम होगा। परन्तु प्रभु कामकंट का का विवा नहीं हुआ है। प्रभु कामकंट का कुवारी है। मेरी इच्छा है कि आप ही किसी सुयोग्य वर्से विवा करा दीजी। और मेरी भक्त कामकंट का को अनुग्रहित कीजी। दाव भीया, कामकंट का आपकी पुत्र वधू बनेंगे। अर्थात? अर्थात कामकंट का का विवा भीम पुत्र वीर घटोतकच से होने वाला है। अरे वा कनहिया, मेरे अचेत होते ही तुमने ये चमतकार दिखा दिया। कामकटका के साथ साथ उसका दिल भी जीत लिया। कनहिया, ये शुब समाचार हम घटोतकच को सुनाते हैं। वो तो बुला नहीं समाएगा। आओ आओ उसे ये शुप समाचार सुनाते हैं नहीं दाओ भीया गटोतकश को मैंने यहीं बुला लिया है वो आता ही होगा प्रणाम प्रभू प्रणाम दाओ भाईया उठो काम कंटका मेरे लिए क्या अग्या है प्रभू वीर घटोतकश ये प्राग जोतिशपुर की युवरागी काम कंटका है मैंने तुम्हारा विवा इनसे ही मिश्चत किया है प्रभू ये मेरा सौभाग ये है जो आपने मुझ पर ये उपकार किया कंटया इस शुब काम में हमें अब विलम नहीं करना चाहिए गटोतकश की भाती इसके पिता भीमसेन और दूसरे पांड़ो भी तुम्हारे इस नेड़ने का आख मन करके स् हमें तुरंथ इंद्रप्रस चलना चाहिए बड़े भीया ये तो बहुत अच्छा विचार है विवाहित जीवन के आरंव में अपने जेश्टों का आशिरवाद अतियावश्यक होता है इसलिए वीर घटोतकच को पांड़ों और विशेश कर अपने पिता भीमसेन का आशिरवाद प्राप्त करना चाहिए परन्तु माता का इस्थान सर्वश्रेष्ट होता है इसलिए घटोतकच को सबसे पहले अपनी माता हिडिमबा का अशिरवात प्राप्त करना चाहिए और उनसे आग्या भी लेनी चाहिए प्रभू मेरे मन में भी यही च्छा थी परन्तु मैं बड़ा दुरभागी हूँ माता श्री जबसे तपस्या करने के लिए तिर्थिस्थान पर गई मैं उनके दर्सन से भी वंचित हूँ वहाँ जाकर उनकी तपस्या में बाधा तो नहीं डाल सकता ना मैं बड़ा दुरभागी तो हूँ प्रभू वीर घटोतकच हिडिम्बा जैसी देवी सुरूप माता के पुत्र होकर अपने आपको दुरभागी समझना ये एक भूल है हिडिम्बा असुर जाति की होकर भी एक महान तपस्विनी है उनकी तपस्या से प्रसन होकर देवी देवताओं ने उन्हें अनेक सिध्यों से संपन किया है परन्तु वो सिध्यों को महत्व न देकर इश्वर के दर्शन को महत्व देती है और जब तक उन्हें इश्वर के दर्शन ना हो जाएं वो अपनी तपस्या समाप्त नहीं करेंगी फिर उनके बिना ये विवा कैसे होगा उनके बिना नहीं उनकी छत्रचाया में ही ये विवा समपन होगा दाव भीया आप पांडवों को वीर घटोतकच के विवा का शुप समचार सुनाइए और विवा की तैयारियां कीजिए मैं वीर घटोतकच और काम कंटिका के साथ हिनिम्बा के पास जा रहा हूँ जो आग्या कंध्या प्रफु अब मुझे आग्या दीजिए प्रभू और कब तक मेरी परीक्षा लेते रहोगे मैं आपके दर्शन के लिए युगो युगो तक युही बैठी तपस्या करती रहोंगी अब आपके दर्शन की प्यास सहन नहीं हो रही है प्रभू क्रिपया दर्शन दीजिए प्रभू मुझे दर्शन दीजिए वट से दिजिए प्रभू वट से दिजिए प्रभू अब आपके दर्शन दीजिए प्रभू मैंने आपको प्हचान दिया प्रभू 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 आपने मुझे दर्शन देखे मेरी मनों कामना पूरी करदी प्रभू मैं धन्य होगई प्रभू मैं धन्य होगई प्रभू मैं धन्य होगई मेरी तपस्या सफल होगई प्रभू मेरा जीवन सफल होगई प्रभू मेरा जीवन सफल होगई प्रभू मेरा जीवन सफल होगई उठो वट्स प्रभू, भगवान शेव का कथन सत्य हो गया, उन्होंने मुझे कहा था, कि आप मुझे एक दिन दर्शन अवश्य देंगे देवी ही डंबा, मैं तुम्हारी तपस्या से बहुत प्रसंद हूँ, भगवान शेव ने जो दर्शन देने के लिए भविश्वानी की थी, वो दिन आज का ही दिन है, तो पिर आज मैं तुम्हें दर्शन कैसे नहीं देता? प्रभू, आपकी दर्शन करने के बाद तो मैं आँखे बंद करके कल पांथ तक आपकी तपस्या कर सकती हूँ, नहीं देवी ही डंबा, अब तुम्हें इस एकान तुम्हें तपस्या करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है, अब तुम संसार में रहकर भी तपस्या कर सकोगी संसार में रहकर तपस्या पर तू यह कैसे संभव है प्रभू यही बताने तुम्हें तुम्हें आया हूँ वीर गटोतकच तुम दोनों प्रकट हो जाओ काम कंड़का तुम भी आशिर्वात ग्रहन करो सुखी भवा परन्तु यह सुन्दरी कौन है यह प्राग जोतिशपुर की युवरागी काम कंड़का है तुम्हारी होने वाले बहू और इसी के विवा के लिए हम तुम्हें इंद्रपस्त ले जाने आये हैं पर तु प्रभू आप तो अभी तपस्या की बात कर रहे थे और यह सब तो मुझे खर घरस्ती के और ले जाएगा इसी लिए तो मैंने तुम्हें कहा था कि अब तुम्हें संसार में रहकर ही तपस्या करना है देवी हिडिमबा सच तो यह है कि विवा के बात तुम्हारी बहू गटोतकच के पुत्र के रूप में एक धर्मात्मा और महान योद्धा को जन्म देने वाली है सच प्रभू? हाँ, और काम कंटका के पुत्र को धर्मात्मा बनाने का दायत्व मैं तुम्हें सौपता हूँ और ये शुपकाले तुम से बहतर और कौन कर सकता है क्योंकि तुम इस पुत्र की दादी भी हो और एक महान तपस्विनी भी खटोचकच की पुत्र, बरबरीक की शिक्षा और दिक्षा ही वो तपस्या है जो तुम्हें इस संसार में रहकर करनी है मैं आपकी आग्या का पालन करूंगी प्रभू तो फिर चलो इंद्रप्रस्त, अब तो वहाँ विवा की तैयारिया भी पूरी हो गई होंगी जैसे आपकी आग्या प्रभू तुक्नाम बरधरं वेवं सक्षिवरं तजरूंगी पंडवन नियाएक तरभ इनो भशांते करदमांगल्मांगे शिये सरवार्थ शाधिके सन्ने त्रमरे रोवी नारा याइनो पुप्रे अग्या भार्धर शाधिक जो स्थिच्वर अगिए मत्रमाश्या प्रभू गई हो स्थिते नगई तुक्नाम बरधरं वेवं सक्षिवरं तजरूंगी । डर्भू सुखी भव, स्वभाग्य वती भव, कामकंट का, श्री कृष्णी के आदेश अनुसार तुमने विभा करके अपना एक कर्तव्य तो निभा दिया, अब दूसरा कर्तव्य भी जल्दी ही निभाना होगा दूसरा कौन सा कर्तव्य माता श्री? अरे, भूल गई, मुझे अपने होने वाले पोते का मुझ दिखाने में विलंब ना करना, मुझे जल्दी से दादी बना देना, ताकि मैं भी श्री कृष्णी के आदेश अनुसार अपना कर्तव्य पूरा कर सकूं, अपने पोते को अपनी गोध में बिठाकर उसे शिक्षा और दिख्षा दू। बरबरीक को एक धर्मात्मा बनाने के लिए उसे अच्छी अच्छी कहानिया सुना कर उसमें धार्मिक संसकार सींचने लगी। पुत्र बरबरीक, सो तो नहीं गए। नहीं दादी मा, सोच में पढ़ा था। सोच में? क्या सोच रहे थे? मैं ये सोच रहा था कि आपने मुझे सारा ग्यान दिया, पर ये नहीं बताया कि मुक्ती क्या होती है। पुत्र बरबरिक, मुक्ती मनुष्य के जीवन का परम उद्देश्य होता है, जिसे पाकर मनुष्य जीवन और मृत्यों के चक्र से मुक्त हो जाता है, और परमात्मा में लीन हो जाता है, और थात उसे अपने पाप और पुण्य के कर्मों का फल भोगने के लिए फिर जन नहीं लेना पड़ता परन्तु ये मुक्ति प्राप कैसे होती है मनुष्य यदि कर्मों के फल को त्याग दे निरा सक्त हो जाए तो मुक्ति प्राप्त हो जाती है परन्तु बर्बरिक इस तरह की मुक्ति प्राप करने के योग्य बनने के लिए मनुष्य को कई कई जन्म लेन पड़ते हैं यह तो बड़ा लंबा चक्र है प्रभू की आत्मा में लीन होने के लिए मेरी आत्मा न जाने कब से तड़प रही है आप मुझे कोई ऐसा तरीका बताएं जिसे मैं शीग रही मुक्ति पासको पुत्र बरबरिक यदि किसी मनुष्य को प्रभू के हाथों मृत् दूंगा और वो मुझे मार डालेंगे फिर में जनम जन्मांतर के चक्र से मुक्त हो जाओंगा है बरबरिक भगवान श्री कृष्ण किसी को अकारण ही नहीं मारा करते और फिर वो तुमसे युद्ध क्यों करेंगे तुम्हारे पास तो उनकी टकर के अस्त्र में नहीं है जिसका तोड किसी के भी पास नहीं है मैं घोर तपस्या करके महान अस्तुर का धेर लगा दूँगा और फिर श्री कृष्ण को मुझसे युद्ध करने के लिए विवश्च कर दूँगा और फिर देखता हूँ कि वो मेरा वद कैसे नहीं करते है इसके बाद बरबरिक तप प्रसान गया और घोर तपस्या शुरू की अगर परवरीक की लगातार तपस्या से प्रसंद्ध होकर नव जुर्गा ने अपने नौ रूप उसे दिखाए प्रतमं शैन्य पुत्रिचा धृदियम व्रहमचारिनी प्रतियम चंट्रगं देधी कुष्मान देधी चतुल्ध अगम पंचमं स्कंटमादेति शश्कं काथ्यायरीति जा संतमं कालरात्रिति बहागौरेति चाष्टमं और इतना बल दिया जितना बल तीनों लोकों में किसी के पास नहीं था इसके बाद माता जुर्गा ने बर्बरीक को सला दी कि वो उसी स्थान पर और तप करें क्योंकि वो सिद्ध स्थान है तुम्हारी तपस्या से सिद्ध माता यदी प्रसन्न हो गई तो वो भी तुम्हें वर्दान देंगी सिद्ध माता ने बर्बरीक को वासुदेव अस्त्र प्रदान किया और गणपती से संबंदित सारी विध्याओं को और अस्त्रों को प्रदान किया इस पर भी बर्बरीक को संतुष्टी नहीं हुई तो वो और अधिक तपस्या करके देवी सिद्धाम्विका से अपराजिता वैशनुदी महा विध्या प्राप्त करके अजे बन गया इन सारी विध्याओं और अस्त्रों से संबंद होने के बाद एक दिन जब कुरुक्षेत्र में कोरों और पांडों की सेनाए आमने सामने डेरा डाल रही थी तब बर्बरीक भी युद्ध में भाग लेने के लिए अकेला ही कुरुक्षेत्र की ओर चल दिया थैरी विप्रवर्प प्रणाम ब्रामन देवता कल्यान हो वच्छ, कल्यान हो हे ब्रामन देवता आप और रन भूमी पर मैं पांडवों का प्रोहित हूँ कि तो आप आप बर्बरीक है ना हाँ पर आप मुझे कैसे जानते हैं मैं तो हर किसी को जानता हूँ यूं समझ लो मुझसे कुछ भी चुपा नहीं है तुम एक महान युद्धा हो जो इस युद्ध में भाग लेना चाहते हो है ना मैं इस युद्ध में अवश्य भाग लूँगा ब्रामन देवता परन्तो इस समय नहीं अब नहीं तो फिर कब मैंने निर्बुलों की सहायता करने का व्रत लिया है कौरवों और पांड़ों में से जिसकी भी पराजय होगी उसी पक्ष से मैं युद्ध करूँगा और तुम एक ही पल में इस महा युद्ध को समात्त कर दोगे है ना हाँ आप तो सच मुझ सब कुछ जानते हैं सब कुछ जानता हूँ इसलिए तो युद्ध का आरम बहुने से पहले तुमसे मिलने आया हूँ परन्तु तुम तो अकेले हो तुमारी सेना कहा है करके हाँ मेरी कोई भी सेना नहीं है ब्रामन देवताद म अकेला ही आया हुँ है तुम अकेले हो और इस महा युद्ध को पलभर में समात्त करने के महत्त कांक्षा भी रखते हो यह मेरी महत्त कांक्षा नहीं अपने सामर्थ पर, आपनी युद्ध विद्या पर और पूर्ण विश्वास है, बड़े आश्यर की बात है, तुम युद्ध करना चाहते हो, तुम्हारे पास कोई सेना भी नहीं है, और मैं देख रहा हूं, तुम्हारे तुनीर में केवल तीन ही बान है, कि अश्टर की कोई आउशक्ता नहीं अब्रामण देता इस महायुद को समाप करने के लिए तुम जे एक ही बाद की आउशक्ता है तुम तो बहुत हुए केवल एक ही बार से तुम इस महायुद्ध को समाप्त कर दोगे अरे भाई मैंने ऐसा न कभी देखा है न कभी सुना है कहीं ऐसा तो नहीं बरबरिक कि आपको कोई अलोकिक शक्ति प्राप्त है आप ठीक समझने ब्रामन देवता सिद्ध माता से मुझे अप्राजिता वैश्ट भी महाविध्या प्राप्त है कि सिद्ध्या के कारण मैं आजय हो गया हूँ मेरा वद्ध कोई नहीं कर सकता कोई भी नहीं आपको विश्वास नहीं होड़ा ब्रामन देवता है कि होगा भी कैसे आपने मेरा कमाल जो नहीं देखा है ठीक है मैं अपनी विद्ध्या का प्रदर्शन आपके सामने करता हूं भीर आपका संदय विश्वास में बदल जाएगा अरे भाई बरबरिक तुम्हारा य जल्दी दिखाओ आवश्य है चलिए हाँ चलिए हाँ चलिए यह पेड देख रहे हैं आप कितने पत्ते हैं इस पेड़ पर अंगिनत अंगिनत जैसे क्रुक्षेत्र में कठा होने वाले वीरों और महावीरों को गिना नहीं जा सकता उसी तरह नहीं उसी तरह मैं अपने एक ही बाण के प्रहार से इस पेड़ के सारे पत्तों को निशाना बनाता हूं एक ही बाण से एक ही बाण से कर दो मैं क्या हुआ एक ही बाण से एक ही बाण से एक ही बाण से है जर एक ही बाण से भर भर वे एक ही तरह झाल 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 हाँ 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 हे ब्राह्मन देवता अब तो आपको विश्वास हो गया होगा कि एक ही पल में एक ही बान से जिस प्रकार मैंने पेड के विविन पत्तों को अपना निशाना बनाया है उसी तरह युद्ध में मैं एक ही बान से द्रुई सेना के सारे युद्धाओं और सेना पतियों को मार कर ढेर कर सकता हूं और पलक झपकते ही युद्ध समाप कर सकता हूं अब मुझे विश्वास हो गया है पूर्ण विश्वास हो गया है कि तुम एक ही पल में इस युद्ध को समाप्त कर सकते हो परंतु विप्रवर आप मेरी विद्या का प्रदर्शन देखकर चिंता में क्यों बढ़ गये हैं अरे तुम्हारी ये महा विनाशक विद्या ही मेरी चिंता का कारण है चिंता का कारण हाँ आपकी चिंता का कारण यदि मैं किसी निर्बल का साथ दूं तो इस तो चिंता के सी निर्बल का साथ देना ही तो धर्म है प्रेश्ण निर्बल और बल्वान का नहीं, प्रेश्ण है कि कौन सा पक्ष धर्म पर है और कौन सा अधर्म पर ये ब्रामन देवता आपकी ये गूड और गहन बाते मेरे मस्तिक्ष में नहीं आती मैं तो किवल इतना जानता हूँ कि मुझे निर्बल का साथ देना चाहिए क्योंकि मेरी दादी हिडिम्मा ने बच्पन से मुझे यही शिक्षा दी है चाहे वो अत्याचारी हो हाँ चाहे वो अन्याई हो हाँ और चाहे वो अधर्मी हो हाँ परन्त ये तो उचित नहीं है धर्म धर्म उचित अनुचित यह आप जानिये क्योंकि आप ब्रामण है यह आपकाधर में मेरा धर्म थो अपनी थाजी कि आज़्या अनुसार अपने धर्म का पालन करना है leist情 transl2 प्रतिक्ज्या अवुश्य पूरी करूंगा चाहे कुछ भी हो जाए पर मैं तुम्हें ऐसा करने की आज्या नहीं दे सकता हाँ जाहिए जाहिए ब्रामन देवता आपके पाचों पांडव और उनकी सेना भी मुझे मेरी इच्छा पूरी करने से नहीं रोक सकते फिर आप मुझे क्या रोकेंगे आप तो एक निहत्य ब्रामन है मैं तुम्हें अवश्यर होग सकता हूं तुम नहीं जानते हो कि मैं कौन हूँ आप कोई भी हो मैं तुम्हेरा बाल भी बाका नहीं कर सकते हैं छोड़े यह धर्मी मैंích तुम्हें अधर्म के रास्ते पर आगे नहीं बढ़ने दूंगा तुम पागल तो नहीं हो गए हो तो का रास्ता रोक रहे हो जान प्यारी नहीं है क्या भूल के मेरे बान की माविनाशक शक्ति को तुम मुझे क्रोध दिला रहे हो शक्ति मैं भी दिखा सकता हूँ अच्छा तो एक निर्बल ब्राह्मन मुझे अपनी शक्ति से डरा रहा है दिखा अपनी शक्ति मैं भी देखता हूँ कि तुम मुझे कैसे रोख सकते हो लुग जाओ बर्बरीक ये ब्राह्मन देवता आपको कौन सी शक्ति पर इतना गुमान है हाँ कौन सी शक्ति पर कहीं आप उन पांचों पांड़ों और उनकी विशाल सेना पर तो नहीं इत्रा रहे हैं जो कौरों को पराजित करने वाले हैं हम ठीक है मैं अभी इसी समय शक्ति शाली पांड़ों और उनकी समस्य ना को फेड़ के विभिन पत्तों की तरह अपने एक ही बांड से सदा के लिए धर्ती पर सुना देता हूँ परबरीक चलाने से कुछ नहीं होगा ब्रामन देवता अब आप मुझे नहीं रोक सकते मेरे तुनीर से निकला हुआ तीर कभी वापस नहीं आता मैं पांचों पांड़ों को अपने तीर से मार कर लाखों युद्दाओं के प्रान बचाने जा रहा हूँ मैं अपनी प्रतिग्या हूरी करने जा रहा हूँ ब्रतिग्या प्रतिग्या हूँ परबरीक, तुमने निर्बल परंत अधर्मियों का साथ देने की प्रतिग्या पूरी करने के अपने पागलपन से मुझे विवश कर दिया, कि मैं अपने हाथों तुम्हारा वद कर दूँ प्रभू, आपने अच्छा ही किया, जो मेरा वद अपने हाथों से कर दिया यही तो मेरी इच्छा थी, जिसकी पूर्ति के लिए मैं यहां आया था हाँ प्रभू मैंने तो आपको ब्रह्मन के वेश में पहले ही पहचान लिया था शमा करें प्रभू मैंने ही जानबूच कर आपको क्रोध दिला कर विवश कर दिया था ताकि आप मेरा वद्ध कर दें। इसलिए मैंने अपनी अपराजिता वैश्टिमी विद्ध्या का प्रदर्शन किया था। आपके हातों मेरे वद्ध को समभब बनाने के लिए ही तो मैंने बड़े परिश्रम से ये विद्ध्याप्राप की थी प्रभू। जानते हैं प्रभू। मेरी वो आकांग्षा जो बच्पन से ही मेरे मन में भल भूल रही थी। जानता हूं। बच्पन में तुम्हारी दादी मां हिडिम्बा ने तुम्हें बताया था। कि मोक्ष का सबसे सीधा और सहज रास्ता यही है कि तुम मेरे हाथो अपने प्रांड त्यातो हुआ। कि मैं आपको अंधेरे में रख कर आपके हाथों मोक्ष प्राप्त करना चाहता था। बरबरीक तुमने बड़ी तपस्या से जो अस्त्र प्राप्त किये थे मुझसे युद्ध करने के लिए ताकि मैं तुम्हारा वद कर सकूँ उसी तपस्या और मुक्ति के लिए तुम्हारी लगन ने तुम्हें मोक्ष के योग के बना दिया विधी ने तुम्हारे मोक्ष का यही समय तैय किया था इसलिए तुम मुझसे मिले और मैंने तुम्हारा वद कर दिया तो फिर आपके हाथों प्रांत याग कर मुझे मुझे मिल गई ना प्रभू प्रभू आपने मेरी सबसे बड़ी इच्छ तो पूरी कर दी परन्तु परमधान को प्रस्तान करने से पहले मैं चाहता हूं कि आप मेरी अंतिमिच्छ भी पूरी करके मुझे अनुग्रहित करें कह वद्स प्रभू मैं धर्म और अधर्म के इस महायुद्ध में धर्म को अधर्म पर विजेप्राप करते हुए देखना चाहता हूं धर्म के मार्क पर आप पांड़ों का सारत्य कैसे करते हैं असीन शक्तिशाली गौरों की विशाल सेना को पराजित करने का जो चमतकार आप दिखाने वाले हैं मैं उस चमतकार को देखना चाहता हूं प्रभू मैं आपकी लीला देखना चाहता हूं प्रभू मुझे अनुग्रहित कीजिए वच्स बरबरीक युद्ध के आरंब से समाप्ति तक तुम्हारा ये कटा हुआ सर जीवित रहेगा और तुम संपूर्ण युद्ध को देख सकोगे तथास तु और भगवान श्री कृष्ण के वर्दान के कारण बरबरीक और पांड़ों का महयुद्ध देखने की अपनी आकांक्षा पूरी कर सका महा युद्ध की समाप्ति के बाद पांडव, द्रॉपदी, श्री कृष्ण के साथ बर्बरीक के पास आए तो बर्बरीक का सिर व्यंग से हस रहा था प्रणाम प्रभू, प्रणाम देवी, प्रणाम धन्वात्माओ वच्छ बर्बरीक, तुम किस बात पर इतना हस रहे थे? प्रभू, मुझे हसी सारे संसार पर आती है संसारिक लोगों की मूर्था पर हसी आती है जो केवल दिखावे और शोभा के लिए अनायास ही दूसरों के पापों को अपने सेर पर उठाए फिरते हैं महराज उदिष्ठर का अश्वत्थामा की मनी को अपने मुकट में धारन करना इसी सत्य का उधारन था जिसे देख कर मैं अपनी हसी को रोक न सका प्रभू महराज उदिष्ठर यदि मेरी हसी से आपका अपमान हुआ हो तो मैं शमा चाहता हूँ लाज नहीं बर्बरीक कि इसमें कोई अप्पान नहीं है यह तो क़वा सत्य है, पर है तो सत्य और सत्य ही धर्म है आज तुमने धर्मराज को धर्म की सीख दिये, तो इसमें भला पान कैसा? मैं तो तुम्हारे इस उपकार के लिए तुम्हारा आभारी हु पर बरीक। और मैं प्रभु श्री कृष्ण के उपकार के लिए आभारी हु। जो जोन्थे मुझे इस युद्ध को अपनी आउखों से देखने का अफसरप्रदान किया। अन्य था युद्ध के ऐसे अनुके दृष्च से मेरी आंके वंचित रह जाती हाँ ये युद्ध महा पराकरम के प्रदर्शन का युद्ध था ऐसा युद्ध ने कभी हुआ है और ने कभी होगा हे वच्ष बरबरीक यदि तुमने ये संपुर्ण महा युद्ध देखा है तो ये भी अवश्य देखा होगा कि इस भिशन युद्ध में किस परमवीर युद्धा ने अपने महान पराकरम और शौर का प्रदर्शन किया है हाँ बताओ बरबरीक किसने कितना संगहार किया है तुम फिर इतना हस क्यों रहे हो बरबरीक हसने जैसी तो बात है क्यों क्या युद्ध के बारे में पूछना हसने जैसी बात है शमा कीजिए देवी, युद्ध में पराकरम दिखाना युद्धाओं के लिए गौरव की बात होती है, परंतु इस महा युद्ध में मैंने किसी को भी पराकरम दिखाते हुए नहीं देखा ये कहकर तुम, हम पांटाओं के बल, पराकरम और शौरे का अपमान कर रहे हो बरबरिक, मैं किसी का अपमान नहीं कर रहा हूँ वीर नकुल, मैंने इस युद्ध में जो देखा है, उसी सत्य को दोरा रहा हूँ कि नहीं बर्बरीक नहीं जो तुमने अपनी दिव्विद्रिष्टी से देखा है वो किसी और नहीं देखा है परंतो इस सत्य को अब ना बताना यहीं उचित होगा नहीं प्रभू सत्य को चुपाना जूट कहने के बराबर होता है और जूट कहना पाप है इसलिए मुझे सच कहने की आग्या दीजे प्रभू यदि मैं ये सच नहीं बताऊंगा तो संसार इस युद्ध की सत्य को जान नहीं सकेगा परंतो ऐसा कौन सा सत्य है जो हम इस युद्ध को लड़कर भी नहीं जान सके है बहुत ही गहरा सत्य है सट्ध वचना बरबरीक हमें बताओ कि तुम ने इस महा युद्ध में वह कॉन सा सथ देखा है बताओ इस युद्ध में मैंने एक ऐसा चमतकार देखा है महात्मन जो सब की आखों से छुपा था चमतकार और युद्ध भूमी में हाँ देवी मैंने युद्ध में भगवान श्री क्रिश्न की लीला देखी है अनुखा चमतकार देखा है इस युद में मैंने केवल भगवान श्री कृष्ण का सुदर्शन चक्र देखा है तो सारे अधर्मियों का संगार कर रहा था मैंने देखा कि भीश में अर्जुन के बाड़ों से घायल हुए है परंतु वो गिरे हैं तो प्रभु के सुदर्शन चक्र के प्रहार से जो आखिर में उनके पास आता है और भीश में रच से नीचे गिर जाते हैं यहीं चमतकार जैद्रत के वत के समय भी मैंने देखा और द्रोनाचारे का वद भी सुदर्शन चक्र नहीं किया था द्रिस्ट धुम्न तलवार से वार करने जाते हैं लेकिन सुदर्शन चक्र प्रकट होता है और द्रोनाचारे का सिर काटता है दानवीर करन का वद भी प्रभू के सुदर्शन चक्र द्वारा ही हुआ था भी सुदर्शन चक्र प्रीम पिर्शन सुद़्या थाल यइ mobि कि मुझे तो ऐसा लग रहा था कि ये युद्ध कौर्वों और पांडवों के बीच नहीं बलकि सत्य और असत्य धर्म और अधर्म न्याय और अन्याय के बीच हो रहा था कि प्रभूश्री कृष्ण ने सत्य न्याय और धर्म का नित्रत्य करते हुए अधर्म का संघार किया है और पांडवों के रूप में धर्म को विजय दिलाई है हे शाम सुन्दर तुम्हारी लीला अप्रम पार है अप्रम पार है प्रभू आपकी लीला देखकर मैं धन्य हो गया हूं आपकी अम्रित्वाणी ने जो गीता कही हूं मैंने भी सुनी और और मेरी आत्मा त्रिप्थ हो गई प्रभू आपके विराठ स्वरूप में इतना तेज था कि मानों हजारों सूरज एक साथ चमक रहे थे परंतु आपका दिव्य चतर भुज रूप चंदर के समान शीतल था आपके इन दोनों रूपों को देखकर मैं आपका अनुग्रहित हुआ हूं प्रभू अब मुझे केवल परमधाम प्रस्थान करने की प्रतिक्षा है परंतु इससे पहले हे भकवतसल्य हे जगतनायक मैं आपके दिव्य चतर भुज रूप में समाज आना चाहता हूं तथास्तु यहाँ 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 प्रिष्णा, हरे खिर्ष्णा, हरे खिर्ष्णा, हरे, हरे कर दो क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, हरे, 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 सच्चिनानंदर उपाय, विश्व बन्क्या दिहे तवे, सच्चिनानंदर उपाय, विश्व बन्क्या दिए, विश्व बन्क्या दिए, यादे आधे पिश्व बन्क्या दिए लॉपाय, यादे आधे पिश्व बन्क्या दिए, हुआ है कि महराज कि महराज कि महराज कि महराज कि महराज कि क्या हुआ अब क्यों रो रहे हैं कि महराज कि बताये न कंधरी इसके सव के सव पुत्र मारे गए हूं उसे तो जीवन भर रोना ही है आप ऐसी बात क्यों कर रहे है कुरू स्रिष्ट कौन कुंती हां स्रिष्ट आप ऐसा मत समझें कि आपके सारे पुत्र मारे गए हैं आपके पांच पुत्र अब भी जीवित है और जो पुत्र मारे गए हैं वो मेरे भी पुत्र थे कुंती है पांडव आप यह की पुत्र है महराज पांडव आप यह के पुत्र है आप ही की चट्रचाया में वी पले हैं और आगे भी आप ही की चट्रचाया में रहेंगी där मैं कुरुकुल के एकमात्र आप ईस्रेष्ठ हैं है अगर आप यजा अपना धिरज खो देंगे तो कुरुकुल का स्तिति ही शुन्य हो जाएगा अब हम शून नहीं हो गए हैं कुंती, अपने पुत्रों के बिना हमारा कोई अस्तित्व, कोई मोल नहीं रहा है महराज, जो होना था, वो तो हो चुका है, अब हमें दिल पर पत्थर रखना ही होगा, अब समय है, आगे क्या करना है ये सोचने का अब हमें कुरुक्षेत्र जाना ही होगा, हमारे पुत्रों का अंतिम संस्कार हमें ही करना पड़ेगा न, हमें ही करना पड़ेगा मत्यसुदर, अब इन घोडों के टापों के आवाजे सुनकर दिल की धड़कने तेज हो जाती है, युद्य की आदें ताजा होने लगती है परन तो बड़े भहिया, ये कोई योद्धा नहीं है, ये तो गुप्तचर है प्रणा महराज, शेगर बताओ गुप्तचर, क्या समाचार लाए हो महराज, महराज धितराष्ट, महराणी गांधारी, राजमाता कुंती और कुरुकुल के सारि स्त्रियां, कुरुक्षेत्र पहुंच गई हैं सबी कुरुक्शेटर पहुंच गए हैं या महराज सभी कौर्वों के शिवर के और गए हैं प्रणा महराज इस महायGUद्ध में हमने कवर युद्धाओंपर विझे पा ली है कि परंतु कॉरव इस्त्रियों से मिलने के नाम से ही हमारी दिल दहल जाते है इसमें डरनी की क्या बात है पांचाली हमने कोई अपराद नहीं किया है नहीं कोई अधर्म किया है हम उनसे मिलेंगे और अपना सर ऊचा करके मिलेंगे नहीं भीम भाईया, हम उनसे सिर उंचा करके नहीं, सिर जुका कर मिलेंगे इस समय उनके घायल दिलों पर मरहम लगाने की आवाशकता है कमंड से सिर उठा कर घाव लगाने की नहीं बड़े भाईया, अब हमें कौर्वों के शिविर में चलना चाहिए क्या, यही मेरे पुत्र दुर्योधन का शिविर है, हाँ महराज गानधारी यदि दुर्योधन जीवित होता है, तो मेरा स्वागत करने के लिए आता है, मुझे प्रणाम करता है महराज, ऐसी भावुकता मत दिखाएए कि मैं सहन न कर सकूँ और मेरी आँखों से फिर आंसु बहने लगे गानधारी, इन चीजों से मुझे दुर्योधन के शरीर की बू आ रही है गानधारी, गानधारी, मुझे ऐसा लग रहा है कि किसी भी पल दुर्योधन यहां आएगा और मुझे देख कर कहेगा पडाम ताचरी दुर्योधन दुर्योधन नहीं ता श्री, मेजेश्ट पांडु पुत्र, युधिष्ठिर महराज, आपने युधिष्ठिर को आशिरवाद नहीं दिया? वासुदेव, तुम्हारी छत्र छाया के होते हुए, पांडुवों को अन्य किसी के आशिरवाद की आवश्चक्ता नहीं है नहीं महराणी, मेरे में जेश्टों के आशिरवाद ने पांडुवों की सुरक्षा किये जेश्टों ने पांडुवों को सदा ही आशिरवाद दिया है, क्योंकि पांडुवों ने अपने जेश्टों का कभी भी अनादर नहीं किया हाँ, जेष्टों के आशिर्वाद ने ही पांड़ों की रक्षा की है, परंतु अब किस जेष्ट के आशिर्वाद से पांड़ों की रक्षा होगी? अब कौन बचा है आशिर्वाद देने को? एक मेरे अतरिक्त, परंतु क्या मैं मन से आशिर्वाद दे पाऊंगा? पढ़ान ताच्री ताच्री पढ़ान तुम्हारा कल्यान हो वत्स युदिष्ठिर आओ मेरे सीने से लग जाओ मेरे अंदर जो शोक की आग भड़की है उसे शान्त कर दो आओ आओ वत्स आओ मुझे शमा कर दीजे ताच्री मैं इसी पल युदिष्ठिर को अपनी बाहों में पूरी तरह जकार कर मृत्यू के आधीन कर सकता हूं परन्तु इसने तो मेरे एक भी पुत्र के हत्या नहीं की है जो भीम सेम जाकर ताच्री से आश्रवाद लो जी भरताश्री इम मेरे पुत्रों का हत्यारा जिसने मेरे सौ के सौ पुत्रों का वद किया है भीम जिसने मेरे दुश्यासन के हाथ उखाड़कर उसका सीना भाड़कर रक्त प्राशन किया भीम जिसने मेरे लाडले पुत्र दुर्योधन का वद किया हत्यारा भीम एक बार ये मेरी बाहों की जपड़ में आ गया तो इसे वासुदेव श्री इसन भी नहीं बचा सकेगा अब भीम को पता चलेगा कि उसने मुझे नहीं अपनी मृत्य को गले लगाया है अपनी मृत्य को गले लगाया है प्रणाम ताश्री विजही हूँ अपने ताश्री के गले लग जाओ भीम अपने ताश्री के गले लग जाओ गले लग जाओ भीम सबNow आपने, अपने ताच्षरी के गले लग जाओ भीम! अपने ताच्छी के गले लग जाओ आओ वद्स ताच्छी ताच्छी में आपी के सामने हूँ अपने ताच्छी के गले लग जाओ भीम अपने अपने ताच्छी के गले लग जाओ भीम क्या हुआ, क्या हुआ महाराज कुंती, बताओ, मुझे भी तो कुछ बताओ मैं, मैं बताता हूँगा अंधरी आप महाराज मैंने क्रोद की आवेश में भीम को मार डा क्या या आपने क्या किया महाराज, या आपने क्या किया प्रतिशोद की आग में कुरुकुल का सर्विनाश हो चुका है फिर भी आप प्रतिशोद की आग में अब तक जल रहे है और आज आप भी अश्व थामा की भांती विनाश के रास्ते पर आगे बढ़ रहे हैं मुझे क्षमा कर दो गांधारी, मुझे क्षमा कर दो मैं क्या करता, अपने मन में उठे हुए प्रतिशोद के शोलों को मैं दबा नहीं सका और मैंने भीम का अंत कर दिया कुंती मुझे क्षमा कर दो, मुझे क्षमा कर दो आपसे कोई अपनाद नहीं हुआ महराज, भीम जीवित है हाँ महराज, भीम जीवित है हाँ महराज, भीम जीवित है क्रिश्न ने उसे बचा लिया है क्या सचमुझ भीम जीवित है वासुदेव हाँ महराज, भीम जीवित है फिर वो कौन था, जिसे मैंने अपने बाहु बल से चकना चूर कर दिया वो तो एक निर्जीव पुतला था जिसका प्रयोग गदायुद सीखते हुए किया जाता है निर्जीव पुतला? हाँ महराज, मैंने आपके मुन में उबलते हुए प्रतिचोत के विचारों को भाब कर भीम भाया को रोक कर पुतले को आगे कर दिया था महराज महराज, आप तो परम बल्चाली हैं महराज मित्य के पंजो की जकड से प्राणी छूट सकता है परन्तो आपकी बाहों का बंदी कभी नहीं छूट सकता महराज, आपने तो भीम भाया की लोहे की पुतले को तोल कर रख दिया यदि इस पुतले की जगा स्वैम भीम भाया होते तो उनकी क्या दचा होती इसका अनुमान भी नहीं लगाय जा सकता अब उठिये महराज, आईए, उठिये मुझे, मुझे अपने किये पर पश्तावा हो रहा है वासुदेव महराज, पश्तावा तो बहुत काल में किये हुए अपने कर्मों पर होता है परन्तु जो अपना भविश्य पहले से देख लेते हैं वो ऐसे कर्म करते ही नहीं कि उन्हें कभी पश्ताना पड़े हे ताच्री, चीवन भर भविश्वाणी को सुनकर भी आप अनसुना कर देते थे तुर्योधन और स्वयम आप भी शकुनी के हाथों में पासे बनकर रह गए थे जिन्हें वो अपनी उंगलियों के इशारे पर नचाता रहा जिसका पर्णाम कुरकुल के भीश्चन संघार के रूप पे सामने आया हे महराज जिस समाज में जेश्ठों के सामने कनिष्ठों से कुल वदू का अपमान करने का दोसास किया जाए वो समाज अपनी मित्च को निमंत्रन देता है और जिस जिस लिए अपराद किया उसने मित्च के रूप में उसका द्रन भी भोगा इसलिए हे ताचरी इस युद्ध मलने वालों का आपशोक मत कीजिए भले वा अपके पुत्र क्यों नहों उन्हें तो मरना ही चाहिए था नहीं तो वो समस्त समाज को तूशित कर दे महराज पांडवों को दोश देना ये उनसे द्वेश करना ठीक नहीं है इस महायुद्ध में पांडवों ने भी बहुत कुछ खोया है परन्त अब वो अपने पिता श्री को खोने नहीं चाहते हाँ ताचरी आज भी आप पांडवों के ताचरी ही हैं वासुदेव तुमने इन अंधी आँखों में जोती दे दी है अब मैं अपने भाई पांडवों के पुत्रों में अपने पुत्रों को देख सकता हूं भीम भीम आओ भीम अपने इस दुर्भागी तात के गले लग जाओ भीम वो दृत्राश्ट जो तुम्हारी मृत्यों की कामना कर रहा था वो तुम्हारे इस पुत्ले के साथ मर गया आओ भीम नहीं आओ भीम आओ जाओ भीम जाओ भीम जाओ भीम जाओ वत्स हाँ पीम आप्स्मार भाव पीम आप्समार भाव भीम प्रणाम तार्श्री सदा विजय भावर तार्श्री प्रणाम कल्यानम अस्तु पुत्र प्रणाम तार्श्री सदेव धीरगाय भाव सदेव कि है माधाव संसार युद्ध में होने वाली जान के हानी का हिसाब तो रखता है परन्तु औरतें अपने लाडलों को खोकर अपने सुहागों को खोकर जो नुकसान उठाती हैं उसका अनुमान पुरुष लगा भी नहीं सकते इस महायुद में कुरुकुल और समस्त भारत वर्ष की इस्त्रियों ने जो खोया है उसे तो अब ईश्वर भी नहीं लोटा सकता इस महायुद में किसकी जीत हुई ये तो हमें नहीं मालूम परन्तु कौन पराजित हुआ ये हमें मालूम है ये माधाव इस युद में स्त्रिया पराजित हुई है इस युद में नारी ने सब कुछ हा दिया है अजल ये तो बस्वान है आटा जाटित हुआ ये तो हमें मालूम अजल सकता चे ङए तो हमें मालूम, वे तो हमें मालूम कर दोै चाहल, कोर ताकर तकर नुरा कर दो कर दो हो अग्याड़प, का दो ही चाहल, कया या बाता इनके वन में तया देहीं, चमा देहीं, इन्हों ने अपने पिता महकों, अपने भाईयों को अप्रित्यू के गार्ट अतार दिया, कैसा दराज है। कैसा अपने उनके पिता कर्ट का देहीं, अपने तॉशचे में किता कर्ट करें करें! मेरा पुत्रा आखे खुला कहा है युदिछिर कहा है वो कायर पापी आपका प्राधिया आपके सामने खड़ा है माता श्री मैं ही वो नीच राक्षस हूँ जिसके कारण संपूर कुल का बिनाश हुआ आप मुझे श्राब दीजे माता श्री चीख खोल कर श्राब दीजे और ऐसा श्राब दीजे के भगवान का आशिरवाद भी उसके सामने ना फ़ले मैं आपके श्राब के योग क्यों माता श्री केवल आपके श्राब के योग क्यों तुम्हे श्राब चाहिए ना तुम्हे श्राब भी मिल जाएगा नहीं माहरानी आप तो जानती हैं कि बड़े भईया आप राधी नहीं हैं उन्होंने कोई पाप नहीं किया केशव गुरुकुल की इस्त्रियों ने कभी आंसु नहीं बहाय थे उनकी हसी सदा मोती लुटा थी पर आज आज ये इस्त्रिया अपना सीना पीट पीट कर रो रही हैं लज्जा इन सब इस्त्रियों का सबसे अनमोल जेवर था केशव लज्जा और शंप के मारे ये कुल वधुएं किसी भी पुरुष के सामने नहीं आती थी परन्तु आज आज ये सब नंगे सिर सभी के सामने आक्रोश कर रही हैं इन पापों को किसके प्रारब्द में डालोगे केशव किसके प्रारब्द में कौन है वो पापी यदि इन पापों का दायत्व युदिश्टर के सिर पर नहीं है तो फिर इन पापों का कारण केवल तुम हो केशव केवल तुम ये सारी इस्त्रिया अनात हो गई है इसका कारण भी तुम हो केशव केवल तुम क्योंकि तुम चाहते तो ये युद्ध रोख सकते थे कुरुकुल का संगार अवश्य टाल सकते थे मैं जानती हूँ तुम्हारी शक्ति तुम्हारे सामर्थी को भली भानती जानती हूँ अगर तुम चाहते तो ये युद्ध नहीं होता कदापी नहीं होता फरण तुमने ऐसा नहीं किया कौरव और पांडवे दुसरे के हाथों मरते रहे और तुम केवल दर्शक बनके देखते रहे इसलिए है केशा युद्धिश्टर से अधिक तुम मेरे श्राब के अधिकारी हो इसलिए है जनारदन मैं गंधारी तुम्हे श्राब देती हूँ जिस प्रकार मेरी गोट सुनी हो गई है जिस तहा कुरुकुल का संगार हो चुका है उसे प्रकार तुम्हारे यादवकुल का भी संगार होगा जैसे कौरवो और पांडवो ने अपने आप में खून बहाया है एक दूसरे का खून बहाया है ऐसे ही यादव भी आपस में लड़ मरेंगे और तुम केवल दर्शक बनकर देखते रहोगे यादवकुल की स्त्रिया भी कुरुकुल की स्त्रियों की तरह रोहेंगी सीना पीटेंगी और आख्रोश करेंगी बस करो दीदी बस करो नहीं बुआ इन्हें रोको मत बोलने दो इन्हें महरानी के मुक्ष से निकला हुआ हर शब्द मुझे भविश की सच्चाई का चित्र दिखा रहा है इन दुखी दिलों की व्यथा यहीं रूप धारण करेगी केशब तुमने दुखी इतने दिये हैं कि ये दुख्यारिया तुमें कभी छोड नहीं सकती तुमने तूसरों का वड़ किया है इसलिए है केशब तुम्हारा भी वड़ होगा और अधर्म से होगा तदास तुम नहीं नहीं मैं अपने पुत्रों की सामुही चिता को आग नहीं दे सकता नहीं दे सकता मैं महराज कौर्वों की चिता को आप ही कोगनी दिखानी है संसकार तो पूरे करने ही पड़ते हैं न ये कैसा संसकार है मैंने अपने पुत्रों को अपने हाथों से पाल पूस कर बढ़ा किया था सो में से मेरा एक पुत्र भी नहीं बचा जाने क्या दशा होगी उनकी अच्छा ही हुआ जो भगवान ने मुझे आँखे नहीं दी बहुत अच्छा हुआ अन्य था अपने सो पुत्रों की लाशे उनके कटे हुए सिरों के ढेल जिरे हुए सीने उखडे हुए हाथों को कैसे देख सकता था पारब्ध ने मुझे कितनी बड़ी सजा दी है जिस वाटिका के पुष्पों को अपने खून से सीचा था मैंने उसी पुष्प वाटिका को अपने ही हाथों से आग लगानी पड़ रही है इस वर कभी किसी बाप को ऐसी परिक्षा में न डाले कभी न डाले कभी न डाले कभी न डाले आपके सभी पुत्र मारे गए परन्तु पांडो के भी सभी पुत्र मारे गए माता गांधारी की गोद सूनी हो गई परन्तो ट्रापदी की गोद भी सूनी हुई है वासुदे तुम बात तो धर्म की ही कर रहे हो पर तुम मेरे मन की दशा को नहीं समझते तुम नहीं जानते अपने पुत्रों के रहते हुए मैं अनधा होकर भी अंधा नहीं था वो मेरी आखों की जोती थे पर हम मैं सचमुछ अनधा हो गया हूँ सचमुछ अनधा हो गया हूँ ताच्छरी, आपने जो कहा वो सत्त ही है, संतान के बिना माता पिता के जीवन में अंधकार छा जाता है, परन्तु इस से भी बड़ा सत्त मित्यो है, मित्य को सत्त मान कर चलिए और अपने पुत्रों की चिता को अगनी दीजिए, नहीं वाजुदेव नहीं, मुझसर नहीं होगा ये सब, ताच्छरी, आपकी ये भावक्ता केवल इस बात पर निर्भर है, कि मित्यों के बाद मनुश्य का अंत हो जाता है, शरीर तो मरते हैं, पर आत्मा नहीं मरती, महराज, आत्मा तो नए शरीर धारन ही करती रहती है, ताच्छरी, आप नहीं चानते, आपके पुत्रों के आत्माएं, उनके दासंसकार के लिए कितनी व्याकुल हैं, हाँ महराज, उठिए, उठिए महराज, चलिए महराज, आईए, यह करनी का दंड है, यह समय की मार, पुत्रों का करने चला, पिता अगनी संसकार, एसे महा विनाश का, उत्तरदाई का, मान, मान प्रश्न करता रहे, उत्तरदाता मान, मान प्रॉट्य। हुआ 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 यह इश्वर जिस प्रकार तुने मुझे आखे नहीं दी प्रकार काश तुने मुझे ये दो हाथ भी न दिये होते जिनका मुझे अपने ही पुत्रों की चिता को आग लगाने के लिए प्रयोग न करना पड़ता युदिष्ठर अग्या माताचुरी युदिष्ठर तुम इतने निर्दा ही क्यों हो गये कि मेरे सो पुत्रों में से एक को भी हमारे लिए जीवत नहीं छोड़ा क्यों युदिष्ठर क्यों भोलो युदिष्ठर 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 हुआ हुआ है हुआ है है रोग क्यों रही हो गांधरी कदाचित है रोग क्यों रही हो गांधरी कदाचित हुआ है यह आपकी कैसी दशा हो गई है पितामा कैसी दशा हो गई है यह सब मेरे कारण हुआ है नहीं पुत्र रोना नहीं ताच्छी मेरे कारण आपकी यह दशा हुई है दिकार है मुझ पर दिकार है मेरी राजलालसा पर ताच्छी ताच्छी मेरे जैसा पुत्र किसी को ना हो मेरे जैसा पुत्र किसी को ना हो पुत्र मुझे युद्ध के भैंकर परिणामों से सावधान करने के लिए गुरु द्रोणाचार ने स्वयम पितामा आप ने यानि विदूर ने कई प्रयास किये थे पर तु मैंने पुत्र मुझे आगे किसी की एक नहीं सुनी अपराधी मैं हूँ मैं हूँ अपराधी मेरे ही कारण ये महा युद्ध हुआ है मेरे ही कारण ये महा भयांकर कुल संधार हुआ है मुझे जीवित रहने का कोई अधिकार नहीं है कोई अधिकार नहीं है कर आो जाऊ जाओ पुट्र शान्थ हो जाओ कैसे शान्थ हो जाओ टाथ श्री कैसे शान्थ होझाओ मैंने अपने इनी हाथों से अपने पुत्रों की सामुहिक चितायं जलाई हैं मुझे एक पिता को अपने पुत्रों का अंतिम संस्कार करना पड़ा है मैं शान्त कैसे हो सकता हूँ, मैं शान्त कैसे हो सकता हूँ विवेक से काम लो पुत्र तुम ज्यानी हो और भाली भात ही जानते हो कि सारे प्राणियों की यात्रा मृत्य की ओर ही होती है और मृत्यू एक अटल सच्चाई है जिसे कभी टाला नहीं जा सकता बस किसी को पहले तो किसी को बात में इस नश्व संसार को त्याग ना है पुत्र धृत्राष्ट्र यदि तुम वासुदेव श्री कृष्ण से पूझ होगे तो वो भी तुम्हें यही कहेंगे कि जो भी प्राणी मिलता है वो बिच्छडने के लिए ही मिलता है पुत्र धृत्राष्ट्र यह स्रिष्टी एक सुट नगरी है हम जन के पहले कहां थे और मृत्यू के बाद कहां होंगे किसी को पता नहीं है पुत्र धृत्राष्ट्र हमने आज तक नजाने हजारों जन्म लिये होंगे परन्तो हमें उन में से एक जन्म भी याद नहीं कौन कौन हमारे थे और हम किसके थे कुछ याद नहीं है पुत्र यदि हम उन जन्मों के साथियों के बिझळने पर आंसू नहीं बहाते तो फिर इस जन्म के साथियों के बिझळने पर आंसू क्यूं बहा रहे है पुत्र, रोना नहीं, अपने अपने कर्मों के भोग सब को भोगने ही पड़ते हैं, जैसा कर्म, वैसा ही कर्म फल, इसलिए तो ज्ञानी कहते हैं, कि हम स्वयम अपने शत्रु हैं, और हम स्वयम अपने मित्र भी, हम अपने बाप पुन्य के स्वयम साक्षी हैं पुत्र, मुझे जो ये शर्शया प्राप्त हुई है, वो मेरे कर्मों का ही भल है, हम से अने गलतिया हुई हैं पितामा, जिसके भैंकर परिणाम भी हमें भुगतने पड़े हैं, पुत्री गामधारी, मनुश्य गलतियों का पुत्ला है, गलतियां करता ही रहता है, इसमें तुहारा कोई दोश नहीं है, सच तो ये है, कि हमारा प्रारब्ध ही हमें कढ़ पुत्ली की भाती, इस संसार में नाच नचाता है, जो ज्यानी ये सत्ती जानते हैं, वो कभी अपने आपको बहकने नहीं देते, भगवान की रचाई स्ष्टी को माया जानकर उसके मुह से निकल आते हैं, पिता मा, अब हमें किसी भी चीज का मुह नहीं रहा, हमें अपने जीवन तक से कोई चाव नहीं रहा, अब इस खाली जीवन में रह ही क्या गया है, हमारे जीवन का उद्देशी नस्ट हो गया है, ऐसा मत कहो पत, अब हम किस के लिए जीए, किस के लिए, पांडभू के लिए, अब जीए, आप जीए, हृष्णा, हरे, हरे, झाल झाल कृष्णा, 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 कृ सची दानन दरूपाया विश्व पन्क्या दिहे तवे तापत रया विनाशाया जी कृष्णाय वयम्नु महाँ शी कृष्ण को बिंद्रहे मुरारे एनात नारायन वासुदे करणाया जान दरूपाया दरूपाय जत करणाय य prawda मस्तायस कि रहाएव पन्क्यां महाँ रहाएव हमसे अन्य गलतिया हुई है पिता मा जिसके भयंकर परिणाम भी हमें भुगतने पड़े है पुत्री गामधारी मनुश्य गलतियों का पुत्ला है गलतियां करता ही रहता है इसमें तुम्हारा कोई दोश नहीं है सच तो ये है कि हमारा प्रारब्ध ही हमें कड़कुतली की भादी इस संसार में नाच नचाता है जो ग्यानी ये सत्ती जानते हैं वो कभी अपने आपको बहकने नहीं देते भगवान की रचाई स्रिष्टी को माया जानकर उसके मुझ से निकल आते हैं अब हम किसके लिए जी हैं किसके लिए हैं पांडवू के लिए दितराष्ट्रू गांधारी पांडव तुम्हें अपने माता-पिता मांते हैं उनका मार दर्शन करना अब तुम्हारा परम करतव्य है मैंने जब देखा कि तुम युधिष्टि के सहारे और गांधारी कुंती के सहारे मेरी ओर आ रही है तो मेरा मन संतोष दे भर गया ऐसा दृष्टि युद्ध से पहले देखते रहने के लिए मेरी आगें तरस गई थी परन्तु अब ये दृष्टि देखने के बाद मैं इश्वर की आराधना करते हुए खुशी से अपने प्राण त्याग सकता हूँ तुम भी इश्वर की आराधना में अपना शेष जीवन बिताओ इश्वर की आराधना से तुम्हारा मन सुख दुप से निदलप्त हो जाएगा और तुम्हारे मन को मौह से छुटकारा मिल जाएगा और तुम्हारे मन को शांती का दिव्विसाग शादकार होगा हाँ आप ठीक कह रहे हैं ताच्छी दुखी आत्माओं तूटे हुए दिलों और बे सहारा प्राणियों का एक मात्र सहारागा भग्वान ही हो ताए भग्वान ही हो ताए प्रानाम ताच्छी प्राणियों प्राणियों मैं अश्वान ताच्छी आत्माओं हे प्रभु हे खेवनहार कुरुकुल की इस डूपती हुई नहिया को आप ही को बचाना है पार लगाना है अभी मन्यू कटोतकच मामा शल्य बड़े भीया सभी पांडवों के नाम आ गये हैं ना हाँ केशो हमने सूची को बार बार देख लिया है हमारे सगे संबंधियों में कोई नाम नहीं बचा है महरानी आपके विचार से वीरगति को प्राप्थ होने वाले योद्धाओं की सूची में किसी पांडवों के या किसी भाई बंधु का नाम तो नहीं रह गया हैं कहीं ऐसा ना हो कि तिलांजली देना रह जाए और उस बेचारे का अंतिम संस्कार भी ना हो पाए तिलांजली देना मरने वाले की आत्मा भटकती रहती है महरानी आप कुछ कहना चाहती हैं नहीं लीजे बड़ बहिया पांडवों के सगे संबंधियों में कोई ऐसा शेष नहीं है जिसकी तिलांजली शेष हो मदुसु दिल हाँ बुगा क्या कोई नाम रहे गया क्या मैं जानता हूँ श्री कृष्ण ने मेरा उत्तर जानने के लिए आपको भेजा है यदि उसके लिए भी आपको भिख्षा का नाटक करना है तो मैं आपको निराश नहीं करूंगा मेरे प्रान भी मांगोगी तो वो भी दान कर दूंगा नहीं नहीं एक मापने पुत्र के प्राण कभी नहीं ले सकती यह अंग राज फिर भी अगर आपके विचार से पांड़ों के किसी रिष्टेदार का नाम रह गया हो तो बताए यह पता नहीं माताश्री कॉल माताश्री मैं कर्ण आपका जेश पुत्र तुम तुम यहां क्या करे हो माताश्री मैं आपसे याचना करने आया हूं जिस प्रकार आप मेरी याद में व्याकुल है उसी प्रकार मेरी आत्मा भी तडब रही है नहीं हा माताश्री हाँ जिस तरह मेरी जनम पर आपने मुझे नदी के लेरों के हवाले करके बे सहारा छोड़ दिया था मेरी मृत्यू के बाद मेरी आत्मा को बे सहारा मत छोड़ो मा मेरी आत्मा को बे सहारा मत छोड़ो वरना मेरी आत्मा शृष्ष्टी के अंत तक भटकती रहेगी कर्ण, यदि मेरा बस चलता, तो मैं अपने प्राण दे कर भी, तो मैं हर दुख से बचाती, परन्त तुम्हें विवश हूँ, मैं तुम्हारे जन पर भी, तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकी, और तुम्हारे मरने पर भी, तुम्हारे लिए कुछ नहीं करवा पा रही नहीं मा नहीं ऐसा मत को मा ऐसा मत को आप जानती हैं कि जब तक मेरी आत्मा को तिलांजली नहीं दी जाएगी तब तक मेरी आत्मा को मुक्ती नहीं मिलेगी हुआ माताश्री मेरे जीते जीतो आपने कभी मुझे अपना कुट्र नहीं माना मुझे मुझे बेसारा मत चोड़िये मां हे बेसारा मध चोड़िये आप निदू को बता दीजिए our कि मैं जेश पांडव हूं मैं उनका भाई हूँ पर मैं अपने ही पुत्रों को कैसे बता सकती हूं कि मैंने तुम्हें अपनी कौमार्य अवस्था में जन्म दिया था करण मेरी विवश्था को समझो पुत्र ठीक है माताश्री ठीक है मैंने अपने भाईयों के लिए अपने प्रांत यागे हैं यदि आप चाहती हैं कि आपकी विवश्था पर मेरी आत्मा जन्म जन्मांतर तक भटकती रहे तो मैं ये बलिदान भी दे दूँगा दे दूँगा माँ अब तो मुझे अपना लो मा अब तो मुझे अपना लो मुझे मुझे मुक्ती दिला दो मुझे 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 मदुसुदन, मदुसुदन बुआ, क्या बात है? इतनी व्याकुल क्यों है अप? उसकी आत्मा बेचैन है, वो तडप रहा है मेरा कर्ण तडप रहा है मैंने उसे नदी के पास देखा था वो मुझे तिलांजली देने की आचना कर रहा था बुआ, आपने जो देखा है वो आप के हिर्दय की वेथा थी क्योंकि आप अपने आपको कर्ण का दोशी मानती हैं इसलिए आपके अंतरात्मा आपको चैन नहीं लेने दे रही है बुआ, मैं देख रहा हूँ कई दिनों से आप अपने मन पर ये बोज लिए फिर रही है इसलिए आप इतनी बेचैन है क्या करो, मा हूँ न आखिर, मा तुम्ही बताओ मतसुदर मैं कैसे आपागे कर्ण को अपना पुत्र करूँ कैसे उसकी आत्मा को मुक्ती दिलाऊं कैसे उसे तिलांजली दिलवाऊं पुआ कर्ण के महान आत्मा को मुक्ति के लिए तिलानजली की आवशकता नहीं है हाँ बुआ ऐसी महान आत्माएं शरीर त्याग करते ही मोक्षप्राप्त कर लेती हैं तो फिर तुम शिविर में मुझे बार-बार कर्ण को दिलांजरी दिलाने के लिए संकेत क्यूं दे रहे थे। इसलिए क्योंकि मैं चाहता हूँ कि इस महा युद्ध में कर्ण अपने भाईयों के लिए जो अपने प्राणों का महा बलिदान दिया है उसे सारा संसार जान जाए। विशेशकर उसके भाईयों को मालू हो जो अब भी कर्ण को अपने शत्र समझते हैं जो उसका तिरसकार करते हैं। पांडवों का भ्राता उनके घ्रणा का नहीं उनके प्रेम और आदर का अधिकारी है। काश मैं उस अभागे को उसका ही अधिकार दिला सकती। काश मैं लोकलाज का परदा हटा कर सब के सामने कह सकती कि कर्ण मेरा जेश्ट पुत्र है। पुआ अब इस सत्य को छुपाना कर्ण के लिए सबसे बड़ा अन्याय होगा। अब आपको इस सत्य से परदा हटाना ही होगा। और सारे संसार को कर्ण का ये सत्य बताने के लिए कल तिलांजली देने के समय से अच्छा और कोई समय हो ही नहीं सकता। हाँ बुआ और कोई समय हो ही नहीं सकता। ख्यूhart मैग satभ लग्व Chicago जईंस मातभ इल Ins Russians बतात लुट किलें से सció seeking परदाने के लगफ शाम пропांप अब स्थ्यामित वाटिसटेंगत परदाम्हद़ए तुन मावा सुपी क्या है क्या जक्ती दावी, अपिछा कि देखे वानत्त… खेरो युदिष्छिर अभी तुम्हें एक तिलांजली और देनी है किसके मतश्रे अंग्राज कर्न की हाँ तुम्हें अंग्राज कर्न को भी दिलांजली देनी होगी यह आप क्या कहरे है मातश्री इनको भला तिलांजली यह उतने पांडों क्यों एंगे तिलांज़ी अपने सगे संबढ्र में जी जाती है के गरुन हमारा कोई नहीं है हां यदी कुछ था है तो केवल कटर दुश्मन था वह हमारा किसी से किसी की दिवंगता आत्मा से दुश्मनी का खेल अच्छा नहीं जिस ने जिवन भर हमार साथ दुश्मनी का खेल खेल खेला उसके साथ हम जीते जी दोस्ति नहीं कर सकते पर किसी की आत्मा की शांती के लिए उसे तिलांजली भी देनी चाहिए परनो उसकी आत्मा भटकती रहती है उसे कभी मुक्ती नहीं मिल सकती माताश्री जब तक मरने वाले का पिता उसका बड़ा भाई या बड़ा बेटा तिलांजली नहीं देता तब तक मरने वाले की आत्मा को शास्त्रों के अनुसार ना शान्ती मिलती है और ना ही मुक्ती और जब कर्ण हमारा कोई नहीं है तो भला हमारे तिलांजली देने से उसे मुक्ती कैसे मिल सकती है फिर भी संसकार तो पूरे करने ही चाहिए यह संस्कार तो सूत अधिरत ने पूरा करी दिया होगा, जिन्होंने कंड को पाला था, और तो उसका कोई सकासमदी नहीं है। जिस तरह अधिरत और राधा ने कंड को अपना पुत्र समझा था, उसी तरह मैं भी कंड को अपना पुत्र समझती हूं। और इसलिए पांडमों को उसे तिलांजली देनी ही चाहिए। परंतु माताश्री, जो हमारा शक्त्रू है, उसे आप अपन पुत्र कैसे मान सकती है। जो युद्ध में हमारे प्राणों का छत्रु बनकर हमाल सामने खड़ा हो गया था, वो हमारा भाई कैसे हो सकता है? हो क्यों नहीं सकता? क्या करने बड़े भाई की भात, छत्रु की सेना में होते हुए भी, तुम सब की जाने नहीं बचाई थी? तुम सब युद्ध की वो बाते भूल चुके हो, लेकिन मुझे युद्ध की सारी बाते याद हैं, बताओ नकुल, बताओ सहदेव, क्या करन ने तुम्हें जीवन दान नहीं दिया था? आपने बड़े भाई के मू लगने का परिराम, अब सीधे सीधे वापस जाओ, भेरी आग्या का फालन करो, और जाकर अपने आपको सर्वर श्रेष्ट, धनुर्दर समझने वाले अर्जुन से कह दो, कि करन उससे युद्ध करने के लिए अति उत्सुक है, मैं तुम बच्चों के साथ नहीं खेलना चाहता, और जाकर उससे कह देना, कि करने तुम दोनों को जीवन दान दिया है, जाओ! यह दिश्चेर, तुमें भी तो करने जीवन दान दिया था? यह दो दो करने दिया है, जाओ! समराट युदिश्टर, यह ने आप से पहले ही कहा था, कि युद करना आपका काम नहीं है, आप केवल जुआ खेल सकते हैं, जुआ! जाहिए, मैं आपका वद नहीं करना चाहता, मैं आपको जीवन दान देता हूँ, हाँ! जीवन दान! भीम, तुमने तो युद्ध में बड़े-बड़े युद्धाओं को मार गिराया, लेकिन तुम भी कंड से हार गए! कंड चाहता तो तुम्हें भी मार सकता था, परंतु उसने तुम्हें भी जीवन दान दिया! और आनी तुम्हें दोंदी, परेंडर वी से वफुद्धाओं को वाँला प्पोमा रेकिन दूआग्याओंु membläसल से मार सूंदू के लगशाओं था लाया कहाँ कंड से शीवन मीई तुम्हें लाम Прेका priorितिके वरे तुम्हें हुद्धाबी झाल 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 कर्ण तुम सब के शत्रू तुम सब को बारी बारी जीवन दान दिया था बताओ क्या कोई अपने शत्रू को जीवन दान देता है फिर भी तुम सब कर्ण को अपना दुश्मन समझते हो अपने पर अपकार करने वाले को तिलांजली तक नहीं देना चाहते वो अपकार नहीं था माता शुरी कर्ण अपने आपको बहुत बड़ा दानवीर समझता था परन्तों हमारे प्राणों का दान उसने हमें बिन मांगे ही दिया था हम उससे भीक्षा लेने के बदले उसके हाथों मरना पसंद करेंगे पर यह सोचना नहीं चाहते कि उसने ऐसा क्यों किया वो घमंडी था अपने आपको हमसे बड़ा साबित करने के लिए उसने हमें छोड़ दिया ऐसे पाखंडी को अम्तिलान जली नहीं देंगे नहीं वो पाखंडी नहीं था वो घमंडी था पाखंडी था और हमारा शत्रू भी था नहीं वो वो तुम सब का भाई था नहीं भाय दिष्टर कंद तुम सब का जेष्ट ब्रादा था नहीं माताश्री था नहीं यही सत्य है अर्चिन यही सत्य है परन्त यह कैसे संभाव है माताश्री मदुसूदन मदुसूदन समझाये इन्हें पतानी माताश्री को क्या हो गया है यह कैसी बाते कर रही है बला यह सत्य कैसे हो सकता है मदुसूदन अब इस सत्य को नहीं छुपाये जा सकता है और नहीं छुपाना चाहिए बताओ बुआ हाँ पुत्रो यही सत्य है मेरा अभागा कर्ड कौन ते यह था जिस्ट पंदर था हाँ यदि यह सत्य है तो हम किसी को भी मुँ दिखाने के योग के नहीं रहेंगे मातक्ष्री हाँ जिस लोक लाज के मारें तुम अपनी नजरे चुरा रहे हो और सबसे अपना मुँ छुपाने के बात कर रहे हो इसी कारण वश बुआ ने भी इस रहस्य को कर्ड के जन को सबसे चुपाय रखा था तुम सब यही सोच रहे हो ना कि बुआ ने कौमार आवस्था में कर्ड को जन्म दिया था हाँ यही सत्य है परन्तु जो बात तुम सोच कर अपना सर जुका रहे हो वो सत्य नहीं है इसमें शर्म से सर जुकाने की कोई आवश्यक्त नहीं है अरे नादानों बुआ गंगा मैया की भात ही पवित्र हैं अरे मैं बुआ के आचल को थाम कर उनकी पवित्रता की सौगन दखा सकता हूं अरे ये वो आचल है जिस पर रिशी मुनी और तेवता तक सर टिका कर इश्वर की साधना करके गर्व करेंगे और तुम सब सर जुका के अपनी माता का अपमान कर रहे हो हम तो अज्यान के मारे थे फिर हम क्या करते चिस लोक लाच के मारे बूओ ने इस रहस को सबसे चुपाया था और करण के पिता सूर्य देवता भी इसी करण चुप रहे थे वो रहस बूओ अपने पुत्रों को कैसे बता देती और ज़रा सोचो तुम सब को करण के हातों से मारने से बचाने के लिए विवाश होकर इस रहस को बुवा ने कर्ण को कैसे बताया होगा क्या कर्ण इस राज को जानता था? हाँ, कर्ण के सेनापती बनते ही इस राज को बुवा ने उसे स्वयम जाकर बताया था जिस तरह घुटनों की बल चलता हुआ बालक नादानी में दहकते दमकते अंगारों को पकड़ने की भूल कर बैठता है और अपने हाथ जला लेता है उसी तरह मैंने भी अंगारों को पकड़ने की भूल की थी जब मैं एक नासमजबालिका थी उन्हीं दिनों मैंने दुर्वासा रिशी की बहुत सेवा की जिससे प्रसंद होकर उन्होंने मुझे पांच देवताओं के पांच मंत्र दिये और कहा कि मैं जिस भी मंत्र का चाप करूँगी मुझे उसी देवता जैसा तेजस्वी पुत्र प्राप्त होगा सुबह जब मैंने सुर्य देवता को देखा तो मेरे भोले बाले मन में जिग्यासा वर्षिये विचाराया कि देखो इस मंत्र में कितनी सच्चाई है और मैंने सुर्य देवता के मंत्र का चाप किया अचानक सुर्य देवता प्रकट हो गए मुझे ख्रमा करतो सुर्य देवता मैं विवश हूँ देवी क्योंकि मेरा साक्षाद दर्शन कभे निश्वर नहीं होता इसलिए दुर्वाशा रिशी के आशिरवाद अनुसार तुम्हें मेरे जैसा तेजस्वी पुत्र प्राप्त होगा परंतो उसके जन्म के पश्चाद मेरे आशिरवाद से तुम फिर कौमार अवस्था को प्राप्त हो जाओगी महारानी कुंती वो महानारी हैं जिन्होंने कर्ण जैसे महा पराक्रमी और दानवीर को जन्म दिया कि तुम्हें अपनी माता और जेश्च भ्राता पर कर्व होना चाहिए कि केशव तुम तो पहले से इस सब को चानते थे फिर तुमने हमें बताया क्यों नहीं अगर तुमने बताया होता तो हमारी हातों अपने भ्राता को मारने का अधर्म तो ना होता है पार्थ परन्तु इस बात को बताने का अधिकार केवल बुवा को था और जब स्वयम बुवा इस बात को छुपा रही थी तो मैं कैसे बता सकता था चलो अपनी मां से आशिरवात कराण करो और अपने जेश्ट ब्रहाताश्री को तिलांजली दो चलो माताश्री हमने आपको अंजाने में घलत समझ लिया हमारे सा ज्यान के लिए हमें शमा कर दो यूदि श्ठिर तुम पांचों भाईयों की जान बचाने के लिए मैंने अपने अभागे कर्ण की बली चड़ा दी अब तुम उसे तिलांजली देकर उसकी आत्मा को मुक्ती दो उसकी आत्मा तिलांजली के लिए उत्सुक है जो आक्या माताश्री जो आक्या कर दो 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 दोटे और स्चाइब कर दो दोई ही और भास जोगी है प्रोजे के आदा में आपन्यान्मारा कि यह वासुदेव प्रोजार। कि अधिंदेव, मैं तुबhे किन की नुपकारों के लिए धन्यवाद तू। Opa झे नदे लोड़ी Zे वांधी मामानी कि दोंग हुआ। क्या बात है बड़ भीया अब किस चिंदा में डूबे हुए हैं जो राजपार्ट आपने खोया था जो सम्मान आपने खोया था इस युद्ध को जीतने के बाद वो सब आपके चर्णों में पड़ा है और आप फिर विसर जुकाय खड़े हैं हाँ बड़ भीया अब सर जुकाने का नहीं सर उठाने का समय है अब हमें गर्व के साथ सर उठाकर हस्तिनापुर में प्रवेश करना है और आपको हस्तिनापुर के राज सिंगासन की शोभा बढ़ानी है और हस्तिनापुर ही क्या इस युद्ध में समस्त राजाओं को परास अधिकार कौर्मों से छीन लिया है हाँ नकुल हमने अपने अधिकार छीन लिया है परंतु कौर्मों से नहीं तिवंगत प्राता कर्ण से उसका अधिकार छीन लिया यह आप क्या कह रहे हैं मैं ठीक कह रहा हूं किश्व हम जिस राज सिंगहसन और जिस अधिकार के लिए लड़ रहे थे उस पर केवल भ्राता कर्ण का अधिकार था क्योंकि राज सिंगहसन पर बैठने का अधिकार केवल बड़े भाई का होता है और हमने इस राज सिंगहसन के लिए अपने ही हाथों से अपने भ्राता का वद्ध कर दिया कि नहीं चाहिए मुझे राज सिंगहसन जो मेरे भ्राता के खून से सना हुआ है मैं इस पर कभी नहीं बैठ सकूंगा कभी नहीं मैं जब आरसी में अपने आख को देखता हूं तो मुझे अपने चहरे से घ्रा आती है है गरह unstoppable मुझे अपने ही अस्तित्व से के एरांतर मुझे आरू पे मान कर मेरी तरफ उंगली उठाता है कि तुम राज लोंभी हो अपने ब्राता के हत्यारे हो तुम तुमने अपने स्वार्थ के लिए अपने कुल का सर्वनाश कर दिया कुल संघार किया है तुमने प्राता कर्ण प्राता कर्ण मेरे लिए श्री राम की भाती थे और मुझे भरत बनकर उनके खड़ाओ को सिंघासन पर रखकर उनके राज्या विशेक की प्रितिक्षा करनी चाहिए थी परन्तु मैंने मैंने उनका सिंघासन और उनका जीवन दोनों है चेल लिया बड़े भीया यह सब अजाने में हुआ है आपको इस बात पर इतना शोक और संताप नहीं करना चाहिए यह तो तुम मेरे दुख को हलका करने के लिए कह रहे हो कृष्णि परन्तु सबसे बड़ा न्याय धीश जो हर मनुष्य के अंतर में होता है वो विवेक वो विवेक मुझे बार बार पापी कहकर पुकार रहा है मान और अपमान हट धर्मी और धर्म के इस युद्ध में मेरे कारण लाखों योद्धाओं का वध हुआ है कृष्णि राताश्री आपने कोई पाप नहीं किया है बलकि अपने ख्षत्रिय धर्म का पालन किया है इसलिए अब आपको युद्ध में जीते अपने राज सिंघासन पर गर्व के साथ बैठना चाहिए बड़े भेया अर्जुन थे की कह रहा है नहीं कृष्णि जो सिंघासन लाकों लाशों पर टिका हुआ है उस पर भला मैं कैसे बैठ सकता हूं इससे तो अच्छा है कि मैं भेक्षा मांग कर अपना जीवन बितालू सन्यास लेकर किसी वन में चला जाओं यदि वन में ही वापस जाना था तो तेरा वर्षों के वनवास के बाद लोट कर ही क्यों आए भीम से बन में ही रह जाते हम सब हाँ बड़े भीया इस युद्ध में वीर गति को प्राप्त करने वाले लाखो युद्धाओं में वो भी हैं जिन्हों ने आपको राज सिंगासन पर देखने के लिए युद्ध किया था यदि आप उनके बलीदान को व्यर्थ कर देंगे तो आप उनकी आत्माओं को क्या जवाब देंगे कि मैं उन सबसे शमा मांग लूगा कृष्ट परनतु परनतो अपने इस हटीले विवेक को क्या जवाब दू जो मुझे बार बार पापी कह जा रहा है ने विवेक विवे उसमें पड़ा सो रहा था जब आपने द्रोपदी को दाव पर लगा दिया था मेरी ओर देखिए बड़े भाईया मेरे अंतर में भी एक विवेक है जो जुए में द्रोपदी को दाव पर लगाते ही तड़प उठा था और उसी तड़पन में मैंने असभिदा के अंदकार में पलने वाले उन सौ के सौ अंद पुत्रों को अपने इनी हाथों से पर लोग पहुँचा दिया था मेरा विवेक इस कारण मुझे कोई लांचन नहीं देता है आप आइना देखकर अपने आप से मुझ छुपाते हैं परन्त जब मैं आइना देखता हूं तो गर्व से मेरा सीना भूल जाता है कि मैंने उन धर्मियों को नर्क पहुचा दिया है बड़े भीया यह संताप यह विलाप छोड़ दीजिए आप हिने कहा था कि यह महायुद्ध सत्य धर्म न्याय और सदाचार को प्रतिश्चा प्रदान करने के लिए किया जा रहा है और हम सबने मिलकर अपना यह करतव्य भली भाती निभाया है हाँ बड़े भीया इस युद्ध को जीत कर आपने असत्य अत्याचार अन्याय और अधर्म का एक महापर्व समाप्त कर दिया है अब आपको एक नए पर्व एक नए युक का शुभारम करना है जहां केवल सदाचार सत्य और न्याय का राज होगा पड़े भीया आप ही को धर्म की पुनहर स्थापना करनी है यदि आप ऐसे महान करतव्यों से अपना मूह मोड लेंगे और वन को चले जाएंगे तो ये संसार एक ऐसा वन बन जाएगा चाहां केवल पल और शक्ति का राज होगा निर्बल प्रजा पर अत्या चार होगा और निसहाय नारिया फिर खुले आम निरलज की जाएंगी जिस समाज में समाज की किवल गलत धार्णाओं के कारण आपके बड़े भाई करण को सर जुका कर जीना पड़ा क्या उस समाज की बागदोर अपने हाथों में लेकर उसे आप बदलन नहीं चाहेंगे बड़े भीया इतना भीषण संघार देखने के बाद मन उदास हो जाना सैज है परन्तु ऐसी स्तिति में जो अपने मन के संतुलन को बिगड़ने नहीं देता उसे महामानों कहा जाता है आपके सामने आपके बड़े भाई कर्ण का आदर्ष है वो भी एक महामानों था कर्ण के आदर्ष को शिरी राम का खड़ाओं मान कर उनकी ओर से रास सिंगहसन समालिये क्योंकि वो भी यहीं चाहते थे कि सारी प्रित्वी पर आप ही का राज हो इसलिए उन्होंने अपना बलिदान दिया था क्या आप उनकी अंति मिच्छा को पूर्ण नहीं करेंगे क्या आप उनके बलिदान को व्यर्थ जाने देंगे कि इसलिए आप अपने करता विसमों मत मोड़िये हस्तिना पुर का राज सिंगहसन आपकी प्रितिक्षा कर रहा है उसे सुईकार करके उसका सम्मान कीजिए कर्ण के बलिदान के लिए यहीं सबसे बड़ी शद्धांजली होगी कुष्णा आज करें तुटी झाल क्रिष्ना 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 हरे किष्णा हरे हरे सच्ची दान रूपाया विश्व मत्या दिये तवे जी क्रिष्णाय वयम महा जी क्रिष्णा को बिंद्र हरे मुरारे ए नात नाराय वासुदे लेडेडिष्मा झाल मैं यक ठार एन आगे मुझे को आगे मुझे भी आगे समा नो Queensborough मुझे केके वी स्टविखते हैेेेे. इस युद्ध को जीत कर आपने असत्य अत्याचार अन्याय और अधर्म का एक महापर्व समाप्त कर दिया है अब आपको एक नए पर्व एक नए युग का शुभारम करना है जहां किवल सदाचार सत्य और न्याय का राज होगा इसलिए आप अपने कर्तव इस मुँ मत मोड़िए हस्तनापुर का राज सिंगासान आपकी प्रतिक्षा कर रहा है उसे स्विकार करके उसका सम्मान कीजिए करन के बलिडान के लिए यही सबसे बड़ी शद्धांजली होगी मारा युगर्प्रकी महरा युगर्ष्टर्की कि आखिर धर्म की विजय तो हुई गई तभी तो अधर्म पर विजय प्राप्ट करने वालों का किसा शांदार स्वागत हो रहां है इस तरबार में को है थाक पार कि अक हुआ है कि था अ हुआ हुआ है कि अ कि अजर्ण दूर्ख पाड़् लो में रखेता खाली और खाली खाली खालाओ बीचर राजर में नुझर आजर सुझब दुझर वात हुझरा तौर राजरी खाली खेता राजर कर दिस्के कि दोड़े, दोो कर दो! ताजश्री, अपने जेष्ट पुत्र युदिष्टिर का पड़ाम स्विकार कीजिए आयुष्मान भव पुत्र, आयुष्मान भव पड़ाम मता गांदारीग, कल्यान मस्तु पुत्र, रिशी धॉम्य, हाँ महराज, मेरे पुत्र युदिष्टिर का राज्या भिषेग, तुरंत ही हो जाना चाहिए, जो अग्या महराज को आयुष्मान भव इ। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर आओ पुथर राज सिंहासन ग्रहन करू जो आप्याता चुरी कर दो कर दो कर दो आपने प्रेवर जाबिपमा इसमे पना प्रिकला में जलएवप चांति नड़ग चांति लुखना इस लेविकर जादिल हुदु नलुख दिए लीजी, आप अपने ही शुभातों से इस राज मुकुट को बड़े भाईया के सर पर रख दीजी लीजी, आप बड़े टाईया के सर अपने ही शुभातों से इस राज मैं अप एक छत्रचाय में रहना चाहता। ताच्छरी, मैं आप ही कि छत्रचाय में रहना चाहता ह। मुझे आशिरवाद दीजे ताचे वत्र युधेश्टे तुमने मुझे भी जीत लिया है मुझे भी जीत लिया है मेरा आशिरवाद है तुम सदा ही विजय रहो केशो तुम कुरकुल के सच्चे साथ ही हो तुम्हारी साहता के बिना हम पांडो ये युद्ध जीत ही नहीं सकते हैं तुम्हारी एक्रपात्रिष्टी हम पर सदा ही बनीर है तथास्त तथास्त कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तुम हो तुम हो तुम तुम लो भी हो सॽ कि तुम राजा बने करू कि और दिकार नहीं कुछ तुम संचान के राजा Green को नइंवति नहीं मुझा राज हैँ लई दिकार ही तुम झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. केशव, केशव, केशव. बड़े बहिया, इतनी रात गए आप यहाँ, सब कुशल्तो है? तुम तो अंतर यामी हो केशव, सब के मन की बात चानते हो, फिर भी तुम मुझे ही पूछ रहे हो? जब से मैं इस राज महल में आया हूँ, मेरी रातों की नीद उड़ गई है, एक पल की भी शांती नहीं है. मेरा सारा सुक, चैन, सब कुछ मुझसे छिन गया है, इससे तो अच्छा वन में ही बास था, जहां कम से कम चैन की दीन तु ले लिया करता था, केशो. परन्तु, यह आशांत्चित का कारण क्या है बढ़ भीया, मेरे मन में है, मेरे मन में रह रह कर एक टीस से उटती है, ऐसा लगता है, जैसे कोई बार बार मेरे तिल पर भाले चलाकर उसे छेदे डाले जा रहा हूँ, आख लगने पर, आख लगने पर मुझे कुरुक छेतर पर बिखरी हुए लाशे दिखाए देती है, उनके कटे हुए मुंड, उनके कटे हुए अंग दिखाए देते हैं, और फिर अचानक, फिर अचानक हवा में लहराता हूँ, मुंड सोर से चीक पलता है केशो, आखे खोले के बाद भी मुझे चैन नहीं मिलता, कुरुकुल की इस तरियों का अक्रोश सुनकर मेरा कलेजा भटने लगता है केशो, मैं तड़प उठता हूँ, कभी-कभी तो ऐसा लगता है, ऐसा लगता है कि जैसे हस्तिनापुर के राजमहल के हर दीवार, हर स्तंब रो रहा है, और मुझे दोश दे रहा हो जैसे, जैसे कुरुक्षेत के भीच और संगार का पापी मैं हूँ, केशो, पापी मैं हूँ, मतो सूदर, कुरुक्ल की दुर्भा की इस्त्रियां, जब मुझे अपनी व्याकुल नजरों से देखती हैं, तो मेरा साहस तूटने लगता है, मुझे ऐसा लगता है, जैसे पापी मैं हूँ, पापी मैं कुरुक्षेत्र के योधाओ के खून में टूबे हुए इस राज सिंगासन पर मैं नहीं बैच सकता, मैं नहीं बैच सकता, मुझे राजपत नहीं चाहिए माधाओ, मुझे राजपत नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं च पुम्हाओ पुम्हाओ अपुम्हाओ प्रभु प्रभु मैं बेचैन हूँ अशवन्त हूँ तडप रहा हूँ फिर भी आप बासुरी बजा रहे हैं आप ये बासुरी क्यों बजा रहे हैं प्रभु आप ये बासुरी क्यों बजा रहे हैं बड़े भीया मैं ये बासुरी अपने लिए नहीं है पितामा भेश में के लिए बजा रहा था पितामा पितामा के लिए हां बड़े भीया आपकी जितनी व्याकुलता और बेचैनी है शर्शर्या पर लेटे हुए बितामा की बीड़ा व्यथा और व्याकुलता आपसे कहीं अधिक है परन्तु वो उसे चुप चाप सहन किया जा रहे हैं मैं उनी को सुख की चंद सांसें प्रदान करने के लिए ये पासुरी बजा रहा था इतनी पीड़ा इतनी वेधना में पड़े हुए है वो हाँ बड़े भीया पितामा अपनी मिल्त्यु का स्वागत करने के तयारी कर रहे हैं प्रतिक्षा में अपनी मित को रोक रखा है वो उसी समय के आरम की प्रतिक्षा कर रहे है उनके इस कठिन प्रतिक्षा को आसान बनाने में मेरी मुर्ली की ये धुन उनके साहिता करती है केशो राज्य अभी शेख के बाद मैंने अपने पितामा का अशिरवात भी नहीं लिया कितना सौर्थी हो गया उमें जो अपने पितामा को भूल गया आप उन्हें भूल भी कैसे सकते हैं बड़े भीया उनकी यादों की सुगंधी तो हस्तिनापुर के राज संगासन को समालने के लिए आपको सदा प्रेणा देती रहेगी और हस्तिनापुर के सुरक्षा के लिए उन्होंने जो प्रतिक्या ली थी उसका भार आप पर आ गया है यदि आप इस जिम्मेदारी को समालने में पूरी तरह से लग जाएं तो आपके मन की व्यथा और बेचैनी दोनों दूर हो जाएंगे मदुसूदन तुम ठीक कह रहे हो बिलकुल ठीक कह रहे हो पुझे पिदामा से भेट करके हस्तिनापुर की सुरक्षा के प्रति उनके मन के बोज को हटा देना चाहिए ताकि मेरे मन का भी बोज हलका हो माधो मेरे मन का बोज हलका हो आपने मेरे मन की बात छेड़ दी बड़े भीया मेरे मन की बात छेड़ दी पड़े भीया कंगा नंदन भीश्म गुरुओं के भी गुरु हैं वो महा ज्यानी हैं धर्म परायन हैं कुशल नीतिक के हैं वो अपने जीवन अनुभाव के भंडार से राज करने के संबंध में आपको गुरुप देश देंगे जो बड़े से बड़े राश कोश से भी कहीं अधिक अन्मोल होगा गीता के रूप में जैसा अन्मोल खजाना जो तुमने युद्र के प्रारंब होने से पहले अरजुन को दिया था है पितामा प्रभू प्रणाम पितामा आश्मान भवा हे प्रभू मैं देख रहा हूं कि धर्म और सक्ते को विजय दिलाने के बाद भी जीष्ट पांडव युधिष्ठिर विचित दिखाई दे रहे हैं हे कुरुश्रेष्ट हे गंगापुत्र युद्र के उपरांद जब आवेश और क्रोध ठंडा पड़ जाता है तो मनुष शत्री की भात नहीं मानों की भात ही सोचने लगता है और भावनाओं के धारे में बहने लगता है भले मनुष तो स्वयम अपने आपको युद्ध का अपराधी समझने लगते हैं चाहे वो युद्ध धर्म युद्ध ही क्यों न हो वो सूचते हैं कि उनके ही कारण ये भीशन नरसंघार हुआ है अंगिनत योध्धा मारे गए हैं हे गंगा पुत्र इस समय धर्म राज युद्धिर और पांडव इसी मनोदशा से पीडित हैं युद्धाओं की पत्नियों के बिलाब को देखने के बाद जिसमें अपने ही सगे संबंधी भी शामिल हो ऐसी प्रतिक्रिया अन्चित तो नहीं है प्रभू प्रतिक्रिया तो मन का ताप है जिसे तन के ताप की भात ही दो-चार दिन में उतर जाना चाहिए अन्यता यदि मन निरंतर पश्चा ताप में तपता ही रहे तो मन का भेहन कर रोग हो जाता है मनुष का मानसिक संतुलन ठीक नहीं रहता और वो किसी काम कर नहीं रह जाता है विशेश कर राजा को यदि ये रोग शिकार बना ले तो सारी प्रजा पीडित हो जाती है इसलिए इस रोग का तुरंत उपचार करने के लिए मैं सभी पांड़ों को आपके पास लाया हूं क्योंकि मैं जानता हूं कि ज्ञान प्रकाश है इस रोग का अचुक उपचार है प्रभू आप क्यों मुझे लज्जित कर रहे हैं मैं भला कहां का ग्यानी हूं और मन का ये रोग तो युद्व से पहले ही अर्जुन को लग गया था अब ये बात तो सभी जान गये हैं प्रभू कि आपने गीता के रूप में ग्यान प्रकाश की गंगा बहा कर अर्जुन के मन के अंधकार को नश्ट किया था फिर आपके सामने और आपके ग्यान के सामने मैं क्या और मेरा ग्यान क्या पितामा अर्जुन की बात दूसरी थी वो मेरा मित्र है इसलिए मित्र के नाते मैं उसे सीख दे सकते हूं परन्तु धर्मराज युदिष्टिर मेरे ब्राता हैं बड़े भाईया हैं यदि मैंने सीख देने लगा तो ये छोटा मूँ और बड़ी बात होगी और यदि आप अपने अनुभाव और ज्ञान के भंडार से पांड़ों को कुछ नहीं देंगे तो ये लोग आपके ज्ञान से सदा वंचित रह जाएंगे इसलिए है शांतनाव धर्मराज युदिष्टिर के लिए ज्ञान के गंगा भाईये जो इस प्रत्वी लोग पर आपके बाद भी लोग कल्यान के लिए बहेगी और लोगों की ज्ञान पिपासा दूर करती रहेगी हे लोक नायक हे वासुदेव हे प्रभों आपने अपने भक्त से विंती करके उसे लच्चित कर दिया है परन्तु आप जिसे बिनती कह रहे हैं उसे मैं आपकी आज्या मानकर उसका पालन करने का पूरा प्यास करूँगा परन्तु मुझे डर है कि मेरा शरीर मेरा साथ नहीं दे रहा है मेरी शक्ती हर पल शीर होती जा रही है अर्चुन के इन बाड़ों के अगर अब मुझे भैंकर पीड़ा देने लगे है प्रभू तन बदन में आगसी लगी है मुझे यू लग रहा है कि मैं शल्शया पर नहीं चिता के अंकारों पर लेटा हूँ ऐसा लगता है ऐसा लगता है कि किसी भी पल मुझे वो अच्छा आ जाएगी हे गंगा नंदन हे कुरुश्रेष्ट मैं आपकी पीड़ा दूर किये देता हूँ जब तक आप अपने धर्मराज और अन्ने पांड़ों को ज्यान का अम्रित पिलाते रहेंगे तब तक आपको कोई पीड़ा नहीं सताएगी तब तक आपकी शक्ति शियून नहीं होगी तब तक आपको मुझे नहीं आएगी कोई तक आपको मुझे ओर्मराज पांड़ों नहीं होगी झाल किया रहेंगे जब तक आपको मुझे खखएगी पूर्मराज पांड़ों पीड़ों तक आपको कोई बा मुझेती पूल से गहेंगे हे भक्त वचसर हे विश्वनाथ तुम्हारी लीला अगाध है तुम्हारी क्रपाद्रश्ट्री से ही सिष्ट्री फलती भूलती है मेरी सारी पीड़ा नश्ट हो गई है अब मैं अपना ज्यान पांडवों को निरमतर दे सकता हूँ हे पितामा जब तक ये समस्त लोक और शिष्टी रहेगी तब तक आपका ये ज्यान जो आप बड़े भहिया को प्रदान करने जा रहे हैं शद्धा से वेद वचन माना जाएगा अब आप ही पांडवों के गुरु बन जाएगे और बड़े भहिया का अज्यान नश्ट कीजिए पैठो युदेश्ठेव जी पितामा पुद्र दूर करने का प्रयास आवश्य करूंगा धर्मराज तुम इतना बड़ा राजभार समालनी जा रहे हो तुम्हें अपनी प्रजा के लाखों दिलों और दिमागों पर राज करना है इसलिए इसलिए तुमारे मन और मस्तिश को उनसे बढ़कर होना चाहिए पुत्र तुम्हारे मन में जो भी संदेह या शंका भास बनकर चुब रही है तुम मुझसे कहो मैं तुम्हारे मन को उसकी पीरा से छुटकारा दिलाने का प्रयास करूंगा पितामा युद्ध की हिंसा के परिणाम ने मेरे मन को ऐसे चकल रखा है जैसे जैसे वो किसी अजगर के चपेट में आ गया है सबके समझाने पर भी मेरे मन से हिंसा और अपरात का एसास मिट नहीं रहा है पुत्र अपने अधिकार के लिए किसी उचित उद्देश के लिए या उचित प्रतिज्या की पूर्ती के लिए आवश्यक होने पर अधर्मियों की हप्त्या करना हिंसा नहीं है पितामा इस बात का कोई अच्छा सा उधारन दे कर समझाईए पुत्र इस संबंध में सबसे अच्छा उधारन भगवान श्री किष्ण का है जो स्वेम तुम्हारे सामने खड़े हैं तुम्हें याद होगा जब राजसु यग्य के समय श्री कृष्ण को राजाओं का राजा चुना गया था तो उन्हीं के रिष्टे के भाई शिशुपाल ने इसका विरोध किया था इतना ही नहीं वो अनुचित और असब्य रूप से गालिया देने लगा रभू श्री किष्ण ने उसके हर पाप को शमा कर दिया परन्तु जब शिशुपाल के सौ पाप पूरे हो गए उसके पापों का घड़ा भर गया तो उन्होंने ये नहीं देखा कि शिशुपाल उनका भाई है उन्होंने उसे दंड देने के लिए अपने सुदर्शन चक्र से काम लिया और उसका वद कर दिया तुमने मुझे हुआज़ पुत्र यो धिश्ठिर, जब किसी पापी को सौ बार शमा करने पर भी, उसमें परिवर्तन ना आए, वो धर्म के रास्ते पर ना आए, तो ऐसे अपराधी और पापी को दंड देने के सिवा कोई रास्ता नहीं रह जाता। इसलिए पुत्र, तुम दंड को हिंसा समझना छोड़ दो, विशेश कर इसलिए कि अब तुम राजा हो, और राजा तो दंड नायक की निशानी के तौर पर दंड को धारण करता है, इसलिए राजा को दंड धारण भी कहते हैं। पुत्र, दंड देना राजा का धर्म है, यदि राजा भावुक होकर अपना ये धर्म नहीं निभाएगा, तो राजा के दंड का भै ही नहीं रहेगा, और फिर राज्य में दिवस्था ही नहीं रहेगी। सरकारी नौकर अपने आपको राजा समझने लगेंगे, राज में निराज अर्थात आराजकता फैल जाएगी। जरा सोचो, प्रजा की क्या दशा होगी, जब राज्य के छोटे करमचारी अपने सरकारी कामों को करने के लिए भी घूस की मांग करने लगेंगे, चोर, उचक्के और डाकू सरकारी करमचारीों की शत्र छाया में लूट मार मचाएंगे, और कोई पूछने वाला नहीं होगा। चोर, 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 चोर चोर, है, जोरी करता है, जल। सरकारी प्रहरी चोर को पकड़ेंगे और माल आधा आधा बांट कर खा जाएंगे। प्राणियों को जिनका कोई नहीं होगा निस सहाइ समझ कर गुंडे उनी के घरों से निकाल बाहर फेंग देंगे अ हम हमारा है जार आण से हर प्रकार का पाप निर्भै होकर किया जाएगा नारी की लाज तक सुरक्षत नहीं होगी उन्हें सभाव में निर्वस्त्र किया जाएगा प्रकार स्बस्त हरे भाल होगी कोष् सर्फ चॉर नहीं होगी जयाओ रहा जाएगा उक का लूखá झाएगा जाएगा जाएगाे जाएग का लonde ऑड़ हो जयी дав दूखएगँ कि लिर्व dol् Paraहु जढ़ जाएगा जबू कि लिके लिएग परस्ता है नहीं होगी होगी十 comparison कि नहीं are कि नहीं कि इसा नहीं होगा मैं इसा अदर्म नहीं होने दूगा पितामा नहीं होने दूगा आप परनंतु यदी तुम ढर्ण हरम युद्ध के परिणाम को अदर्म संज कंद युँ ही शो ग्रस्त हो गए तो यही सब कुछ होगा, सिया धर्म का राज होगा, तुम्हारे साम दें ही ये पाप होगे, क्योंकि राजा का भै ही किसी को नहीं होगा गैई झायनHis जा जा मेंघ आपू अम ऐसा नहीं होने दूगा आस नहीं कि आप निमिég आखे खोल दिये अभरे तन ग्राज इस्थह पर अरे करूंगा है पितामा हम पर दो खार राजेकितर स्थापित गरूंगा है जया में पूटर कैमें मुझ्झे खुशी है कि तुम शीग्र ही इस बात को समझ गए हो, मुझे विश्वास है कि तुम एक बहुत ही अच्छे राजा सिद्ध होगे, क्योंकि अच्छा राजा वही बन सकता है, जो धर्म के लिए सब कुछ तज देने को तयार रहता है, यहां तक कि अपने प्राणों के भी चिंता नहीं करता, उसका जी ना मरना सब दूसरों के लिए होता है, और ये प्रधान गुण मैंने तुम में देखा है, पितामा, आप मुझे पताइए, कि एक अच्छा राजा किन-किन गुणों से बनता है, और उसकी पहचान क्या है, पुत्र, अच्छे राजा के गुण, प्रजा के मुण से ही सुने जाते हैं, सुखी प्रजा, अच्छे राजा का दर्पन होती है, प्रजा का सुखी, अच्छे राजा की पहचान की कसोटी होता है, कि धर्म सुक का मूल होता है जहां धर्म नहीं होगा वहां सुक भी नहीं होगा पुत्र एक आदर्श राजा को द्वारी का धीश कृष्ण की भादी सांसारिक और आध्यात्मिक दोनों कसोटियों पर खरा साबित होना पड़ता है भगवान श्री कृष्ण के आध्यात्म के प्रकाश के सहारे यदि तुम राजनीती के पत पर आगे बढ़ होगे तो तुम्हें और तुम्हारी प्रजा को सुक्षाम्ति सम्रद्धि और सफलता सब कुछ मिल जाएगा पुत्र श्री कृष्ण एक आधर्ष मनुष्य और एक आधर्ष राजा है क्या तुम्हें याद नहीं कि राजा होते हुए भी अपने एक दरिद्र मित्र सुडामा से भेट करने के लिए उसकी आगमन का समाचार पाकर वो महल से नंगे पैरों भागे थे दीनों के बंधू करणा के सिंगू लेकर नेनों में जल बिंदू सारे नातों से बढ़के देखने है कानाता निभाने चले हैं भ्रमण करे जो फूलों के रत पे चल कर वो पथरी ले पत पे नंगे पाओं जो आया उसको नंगे पाओं बुलाने चले हैं तर्शन की अभिला शाथो के जगत हसाई से व्याक ले होके आस के ठुक्रे सुदा मातन जो के अश्रू में जीवन दूबाने चले हैं सेम परिक्षा की घड़ी आई मित्र के नाम की हो ना हसाई मित्र परायन कृष्न कनाई रूठा मित्र मनाने चले हैं रूठा मित्र मनाने चले हैं सुदामा सुदामा किधर गया मेरा मित्र कहां गया सुदामा कहां गया मेरा मित्र अरे सुदामा नजल नहीं आता वो तो लॉटगा द्वार काधीश कहां इस तरफ गये किधर इस तरफ सुदामा सुदामा सुदामा, सुदामा सुदामा तौर कर दिश किदे गए? उस तरफ लो, वो फीर आगया सुदामा दिएरा आगो सुदामा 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 अरे-ख्रिष्णा अरे-ख्रिष्णा कि अरे-ख्रिष्णा लुटनी लुटनीजी क्रिष्णा हरे क्रिष्णा हरे हरे सच्छी रानंदर उपाया विश्व पत्क्या धिये तमे तापत्रय नौटाया श्री क्रिष्णाय वयं महा श्री क्रिष्णा को बिंदरे मुरारे एनात नाराया वासुदे आवे क्रिष्णा, आवे क्रिष्णा, आवे क्रिष्णा, आवे क्रिष्णा आवे क्रिष्णा, आवे क्रिष्णा, आवे क्रिष्णा, आवे क्रिष्णा यादे किस्ला आप ए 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 पुत्र मैं तुम्हारे मन को गुन की तरह लगे हुए संदेय और शंकाओं के विकारों को श्री कृष्ण के आदेशा अनुसान दूर करने का प्रयास आवश्य करूंगा पुत्र राजा को उसकी शान और बैभाव जितनी शोभा देता है उससे कहीं अधिक नम्रता और मानोंता शोभा दीती है पुत्र युधिष्टि धर्म और राजधर्म के मेल से राज्य और प्रजा दोनों सांसारिक धन और आध्यात्मिक संपत्ति से संपूर्ण होंगे जिस राज्य में केवल धन ही धन हो और धर्म नहों वो राज्य भोग विलास और पाप का गड़ बनकर रह जाएगा हे राजेंद्री सत्य जिस प्रकार रिश्यों का श्रेष्ठ धन है उसी प्रकार राजाओं का भी श्रेष्ठ धन सत्य है सत्यवान सदाचाद बैयाशील धर्म निष्ठा जितेंद्रीय और दानी राजा कभी संपत्ति ही नहीं होता है कि भुरी आदतों से राजा को सरवदा दूर रहना चाहिए वोग विलास के मारे राजा का प्रजाजम तिरसकार करते हैं हे युधिश्ठ बल्वान राजा भी अपने निर्बल शत्रु को कभी तुछ न समझें क्योंकि याद रखो चिंगारे भी संपूर्ण महल को जलाने की शम्ता रखती है थोड़ा सा विश्वी प्राण हरन कर सकता है हे युधिश्ठ एक राजा को कभी निराज नहीं होना चाहिए ना कभी उसे अपना धीरच खोना चाहिए जिस राजा में ये सारे गुण हो वही राजा प्रित्वी पती बनता है पुत्र युधिश्ठ है जिस राजा के परामर्ष दाता राजा को गलत परामर्ष देते हैं उस राजा का पतन निश्चित होता है राजा ही प्रजा का नात है राजा के बिना प्रजा अनात है ये युधिश्ठ है अपने मन की वथा में डूब कर और राज्य के प्रती अपने कर्तब से भाग कर क्या तुम हस्तिनापुर की प्रजा को अनात करना चाहते हो राजा का और राज धर्म का मत तो जान लो युधिश्ठ है और राज त्याग की भावना को ही मन से त्याग दो युधिश्ठ है राजा ही प्रजा का पिता है राजा ही प्रजा की माता है अनुदाह पुत्र है वह समस्त परिवारों का करता है प्रमुक है यदि करता ही परिवार से चला गया तो परिवार की क्या दशाह होगी ही उधिश्ठे यदि राज्य वेवस्था और राजा ना हो तो राज्य की क्या दशाह होगी इसका वर्णन गुरु श्रेश्ट ब्रस्पति के शब्दों से सुनो राजा नहीं होगा तो प्रजा का नाश होगा राज्य में राजक्ता होगी स्त्री पुत्र परिवार संपत्ति शून्न हो जाएगा धर्मा चरन करने वालों पर अत्याचार होगी अधर्मों को प्रतिष्ठा मिलेगी मातापिता गुरु आचार्य अतिथी और बड़े बुढ़ों को अपमानित किया जाएगा रज्य में हहाकार मच जाएगा हहाकार पितामा आपकी ये बात तो समझ में आ गई अब आप मुझे ये बताईए कि एक राजा को शत्रों से अपने राज की सुरक्षा कैसे करनी चाहिए युद्यश्ठे ये समझ लो कि कोई मित्र बनता है तो उसका भी कारण होता है कोई शत्रु बनता है तो उसका भी कारण होता है पहले शत्रुता के कारण को दूर करने का प्रयास करना चाहिए और फिर भी यदि युद्धा निवार्य हो जाए तो युद्ध से पहले अपने राज्य की सुरक्षा मजबूत करनी चाहिए खुशल युद्धनीतिगे राजा शत्रु के राज्य में अस्थिर्ता का निर्मान करता है उसके मंत्रियों को भर पूर पैसों का डालज देकर वश्मे करने का प्रियास करता है शत्रु राज्य की प्रजा में कलह पैदा करता है जिससे प्रजा में असंतोष निर्मान होता है और शत्रु कमजोर पढ़ जाता है शत्रु पर संफून विजय प्राप्त करने में यदी राजा सफल नहीं हुआ तो शत्रु के प्रदेश को आग लगाकर जलाकर राक कर देना चाहिए शत्रु की सेना का जितना विनाश कर सके उतना कर देना चाहिए नदी बरबंदेपुल ध्वस्त कर देना चाहिए हे कुरुनंदन शत्रु को इस प्रकार ध्वस्त कर देने के बाद अथ्वा शत्रु का वध कर देने के बाद ही राजा रिन मुक्त हो जाता है शास्त्रों में भी यहीं लिखा है वध्सी युधिश्ठे राज नीती में ना तो दोस्ती स्थाई होती है न दुश्मनी यह याद रखो राजा राज्य का स्वामी नहीं सेवक होता है राज्य के हित में राजा को राज्य के ज्यानी और प्राक्रमी जनों को मंत्री परिशत में समलित करना चाहिए राजा ने यदि अपने रिष्टेदारों को इं महत्यपूर्ण स्थानों पर रखा तो भस्ता चार और अनाचार का नंगा नाच शुरू होता है हे युधिष्टेर धर्माचरन करते हुए अर्थ की प्राप्ती राजा को करनी चाहिए मैंने राज धर्म सुन लिया है परन्तो आप मुझे ये बताईए यदि कोई राजा अनेक शत्रों से परिशान हुआ हो तो फिर उसे क्या करना चाहिए किसके साथ युद्ध करना चाहिए और किसके साथ दोस्ति करनी चाहिए हे धर्मराज राजनीती में कोई किसी का शत्रों नहीं होता ना कोई किसी का मित्र होता है राजनीती में कभी कभी शत्रों भी मित्र बन जाते हैं और मित्र शत्रों समय के अनुसार एक राजा को अपनी नीती तै करनी पड़ती है समय की मांग हो तो उसे अपने जानी दुश्मन से भी दोस्ती करनी पड़ती है जानी दुश्मन से हाँ पुत्र इसके लिए मैं तुम्हें रूपक कथा सुनाता हूं एक जंगल में एक वट व्रिक्ष था उस पर अनीक पक्षियों का डेरा था व्रिक्ष के मूलों के पास पलित नाम का एक ज्यानी चूहा बिल में रहता था व्रिक्ष का आश्रे लोमक नाम की एक बिल्ली ने लिया था जोवर्थ व्रिक्ष की जटाओं से चड़कर व्रिक्ष पर जाती थी और पक्षियों को खा लेती थी यह लोमक पलित को खाने का हर प्रयास करती थी परन्तु पलित ततकाल अपने बिल का आश्रे ले लिता था इसलिए लोमक पलित को नहीं खा सकी थी एक दिन जंगल में एक शिकारी आया उसने जाल बिच्छा दिया उस जाल में एक हिरन फस गया शिकारी ने रात को हिरन को मार कर उसका मांस पका कर खाया दूसरे दिन शिकारी फिर जाल बिचा कर चला गया रात हो गई थी बिल्ली चुए को खाने के लिए रिक्ष की शाखाग से नीचे आ गए और जाल में फसके चुगा खुश हुआ निर्भाय होकर जाल के पास गया हिरन के मांस का एक टुकड़ा जो वहां पड़ा था गाकर पेड़ पर चढ़ गया और वो टुकड़ा खाने लगा इस आवसर पर चुए को खाने के इरादे से वहां एक नेवला आ गया का नेवले के रूप में अपनी मृत्यू को देखकर चुगा घब रागया है तुरंत पेड़ पर उजाई पर जानी की इच्छा से उपर देखनी लगा, तो उसे पेड़ पर बैठा उल्लू, उल्लू दिखाई दिया, चुगा फिर घबरा गया, इधर भी मृत्यू, उधर भी मृत्यू, उपर गया, तो उल्लू उसे खा जाएगा, बिल के पास गया, तो नेवला उसे मार डालेगा, और यदि जाल तोड़कर बिल्ली बाहर आई, तो वो भी उसे जिवित नहीं छोड़ेगी, तीन अलग अलग दिशाओं में, तीन शक्त्रु थे, तीनों शक्तिमान थे, पर उचुहे के पास कुशाग्र बुध्धी थी, उसने कुशल नीती अपनाई, और अपने जानी दोस्ती की, उसने बिल्ली से कहा, हेलो मक, उल्लू और नेवला मुझे मार डालेंगे, कल सुबह शिकारी आ गया, तो वो तुम्हे मार डालेगा, हम दोनों के प्राण संकट में है, क्योंगा हम दोनों दोस्त बनकर एक दूसरे की मदद करें, तुम नेवला और उल्लू से म हमारी रक्षा करूंगा, बिल्ली ने तुरंत चुहे की दोस्ती का हाथ धाम लिया, उसने कहा, मैं तुम्हे मारूंगी नहीं, तुम मेरे पास आओ, निश्यम्त हो जाओ, और जाल अपने दाच से कुतर डालो, चुहा बिल्ली के पास गया, बिल्ली के पास बैठा, नेवल और उल्लू, दोनों की दोस्ती देखकर हैरान हुए, दोनों चुहे का कुछ न बिगार सकी, और चुप चाप खिसके, तब बिल्ली ने चुहे से कहा, हे मित्र, अब तुम ये जाल तोड़कर, कुतर कर, मुझे मुक्त कर दो, चुहे ने कहा, नहीं मित्र, यदि इस समय मैंने जाल कुतर कर, तुम्हे मुक्त कर दिया, तो तो मुझे ददकाल खा जाओगी, हम मित्र इसलिए हैं, कि हम दोनों के प्राण संकट में हैं, इसलिए जब वो शिकारी आएगा, तो मैं ये जाल तोड़कर, तुम्हे मुक्त करूँगा, दूसरे दिन शिकारी को कुत्तों के साथ आते हुए देखकर, चुवे ने जाल कुतर कर बिल्ली को मुक्त कर दिया, बिल्ली भी अपनी जान बचाने पेड़ पर चड़ गई, और चुवा अपने बिल में घुश गया, जैसे ही शिकारी गया, बिल्ली ने बिल के पास आकर चुवे से कहा, अब हम दोनों दोस्त हैं, बाहर आजाओ, चुवे ने कहा नहीं, हमारी जान को जो खत्रा था, वो अप्टल चुका है, अब हम मित्र भी नहीं रहे, यदि मैं इस समय बाहर आया, तो तो मुझे खा जाओगी, बिल्ली निराश हो चुकी थी, और निराश होकर चुप-चाप चली गई, इसका तात्र पर ये तुम्हारी समझ में आया, पुत्र युदिश्ठे, हाँ, पितामा, प्रसंग के अनुसार, संकट के अनुसार, दोस्त शत्र बन जाता है, और शत्र दोस्त बन जाता है, हाँ, पुत्र, समझदार लोग, अच्छी बातों को तुरंत ग्रान कर लेते हैं, तुम भी मेरी इन बातों को गाठ में बान कर अपने पास रखो, पितामा, आज आपने जो मुझे क्यान प्रदान किया है, उससे मैं धन्य हो गया, धन्य हो गया, काश, पितामा के बदले इच्छा मृत्यू का वर्दान मुझे प्राप्त होता, तो मैं पितामा से पहले ही मृत्यू को मेरे प्राण हरन करने के लिए बुलवा भेजता, नहीं, नहीं महाराज, ऐसा नहीं कहते, क्या करूँ कांधारी, क्या करूँ, पितामा के बारे में सोच सोच कर, मेरे मन की दशा वैसी ही हो रही है, जैसे किसी खातक रोग से पीड़ित रोगी के संबंधी ना चाहते हुए भी उसकी मृत्यू की प्रतीक्षा करने पर विवश होते हैं। महाराज, अब इस प्रतीक्षा का अंध होने वाला है। परन्तों इस प्रतीक्षा में ताश्री ने अपने आप पर तो अत्याचार किया ही है। हमारी आत्मा को भी बड़ा दुख पहुंचाया है। वो क्या करते हैं। उन्हें ऐसा कठी निर्णे लेने पर विवश होना पड़ा था। यदि अर्जुन के तीरों से छलनी होने पर वो अपने प्रान प्यादते हैं। तो उनकी आत्मा को मुक्ती नहीं मिलती महरानी, नहीं मिलती। अब वो समय सूर्य दक्षिनायन में था ना। इसलिए प्तमा सूर्य के उतरायन में प्रवेश करने की प्रतीक्षा कर रहे थे। और अब सूर्य उतरायन में प्रवेश कर चुका है। अर्थात, हम से उनके बिछडने का समय आ गया है। हाँ। अर्थात, हाँ। आप सब को साक्षी मान कर ये घोशना करता हूं। कि मैं हस्तनापुर्गे सिंगासन पर से अपना पैत्रिक अधिकार चोड़ता हूं। और साथी आजिवन विवाब ना करने की प्रतिग्या करता हूं। ताकि ना ही मेरी कुछ संतान हो, और ना ही वो इस तिंगासन पर अपना धिकार चाता सके। और मैं ये घोशना करता हूँ, कि मेरी छोटी माता सत्यवती और उनकी संतान का हस्तनापुर के सिंगासन पर एक अधिकार रहेगा वितामा, आप हाथ पर हाथ धरे, सब देख रहे हैं, कुछ बोल नहीं सकते, इस इस अनर्थ को रोक नहीं सकते क्या यही संसकार सींचे हैं अपने अपनी पीरियों में, कि वो अपने जैश्टों के सामने एक स्थी जाते की आत्मा को ही नंगा कर दे, पितामा बोलिए, बोलिए कीजिए ये पक्षपात, कर दीजिए हम सब कावाद की बेल्ड कषण बेल, में लिएन कर दो कर दो कावद ते जुब एप्रावेट कर दे दाना तूम कर दो है जुब जुब एप्रावेट कर दो वीर सिंग अग्या माहराज प्रावाराज व्त्वरा प्रारम भॉचुका है हस्तिनापुर में मकर संक्रांती के अवसर पर दान धर्म किया जा रहा होगा, पूजा पाठ हो रहा होगा, उत्सव मनाया जा रहा होगा, हाँ महाराज, तुम महाराज युद्रिष्ठिर को संदेश भेजो, कि मैं धृत्राष्ट और गामधारी सहित सभी से मिलना चाहता हूँ, और हाँ, तुम महाराज तक मेरी ये इच्छा भी पहुँचा दो, कि मैं भगवान श्री किष्ठि के दर्शन करना चाहता हूँ, महाराज युद्रिष्ठिर मेरी ओर से, भगवान श्री कृष्ण से, सभी के साथ यहां आने की याचना करने का कष्ट करें, आपकी आग्या का पालन होगा महाराज, कि महाना अरिक्ट का चीना श्री का श्री कि वहाज.. कि महाने की वहा भॉपा साहता चतच होग माते शोरी कंगे, मुझे दर्शन दीजिए, माह मुझे दर्शन दीजिए प्रणाम माता पुत्र, तुम कुछ व्याकुल दिखाए दे रहे हो, कहीं पीड़ा तो नहीं हो रही है नहीं मा, भगवान श्री कृष्ण के आशिरवाद से मेरे शरीर की सारी पीड़ाएं दूर हो गई है फिर तुम व्याकुल क्यों हो पुत्र? माता, मैं तो किवल आपके दर्शनों के लिए व्याकुल था मैं चाहता था कि अपने प्राण त्यागने से पहले अपने माता के दर्शन करता चलूं और देवी गंगा के पावन जल से अपने इस नश्वर शरीर को भी पवित्र कर लूं मेरी जल का प्राशन तुम अवश्य करो पुत्र तुम्हें त्रप्त देखकर मेरी आत्मा भी त्रप्त हो जाएगी धन्यवाद माता पुत्र तुम अपने मन से यह विचार निकाल दो कि तुम या तुम्हारा शरीर किसी पाप से दूशित है पुत्र मुझे गर्व है कि मैंने तुम जैसी महान आत्मा को जन दिया तुम आज भी नौजाद बालक की भाती निश्पाप हो फिर भी इस अंतिम समय में मन ये चाहता है कि यदि कोई पाप मेरे हाथो गढ़ा हो तो मैं उसके भुक्तान से भी मुक्त हो जाओं और मेरी आत्मा को मुक्त मिल जाए पुत्र तुम प्रभु श्रीकृष्ण के परम भक्त हो क्या तुम नहीं जानते कि वो भक्त बत्सल है जानता हूं माता फिर चिंता किसलिए मैया मुक्ती की च्छा से भी भला कोई मुक्त हो सकता है पुत्र, यदि तुम्हारा मन नहीं मान रहा है, तो मैं तुम्हें मुक्ती प्राप्त करने का एक उत्तम उपाय समझाती हूं। अवश्य माताश्री। भगवान चिरी कृष्न, तुम्हारे प्राण त्याकती समय अवश्य उपस्थित होंगे। वो जब यहां आएं, तो तुम अपने प्राण त्याकती समय केवल उन्हें नहारो। मरते समय यदि भक्त को अपने भगवान के दर्शन हो जाएं, तो आत्मा अपने परमात्मा में तुरंत लीन होने को आगे बढ़ती है। और भगवान भी उसे व्याकुल होकर तुरंत आश्रे देते हैं। इस तरह आत्मा को शीक्र मुक्ती मिल जाती है। वासुदेव। वासुदेव। बड़े भीया, नगरी में उत्सों मनाया जा रहा है। और आप यहां अकेले में। यही प्रिश्णतों में तुम से करने आया हूँ। नगरी में मकर संक्रान्त के उस्वर पर उत्सों मनाया जा रहा है। और तुम यहां एकांत में ध्यान लगाकर बैठे हो। मुझे आश्चर हो रहा है केश्व। किस बात पर बड़े भीया। इस बात पर कि तुम सुयम भगवान हो। फिर तुम किसका ध्यान कर रहा है केश्व। बड़े भीया। जब आप से कोई बाते करता है। तो आप सब को छोड़ छाल कर उसकी बाते ध्यान से सुनते हैं कि नहीं। हाँ सुनता हूँ। तो फिर जब मेरे भग्त मेरी ओर ध्यान लगाते हैं। तो मैं कैसे उनसे ध्यान अठा सकता हूँ। परंतु नगरी के उत्सों को छोड़ कर। इस समय ऐसा कौन सा विश्यश भग्त है। जिसमें तुम ध्यान लगा रहे हो कृष्णा। जिसम का ध्यान लगा रहा था। पितामा, हाँ, उत्रैन के शुप घड़ी में सारा संसार खुशियां मना रहा है। परंतु पितामा के लिए नहीं। क्योंकि पितामा ने इस घड़ी का चयन अपनी मृत्य के लिए जो किया है। इसलिए पितामा अपने अंतिम शड़ों में मेरे स्मर्ण कर रहे है। आखिर वो अशुप घड़ी आही गई कृष्णा। जिससे मेरा मन दूर भाग रहा था। पड़े भीया। पितामा के मौ में आप इस घड़ी को अशुप समझ रहे है। सच तो यह है कि पितामा ने अपनी मृत्यु के लिए इस घड़ी का चैन बहुत सोच समझ कर किया है। बड़े भीया, आप तो भावक होने लगें। बड़े भीया। नहीं। यह आशुन ही बाहाय करते हैं। एक दिन तो हम सब को सदा के लिए बिछड़ना ही पड़ता है। तो फिर दुख कैसा। दुख इस बात का है केशव। कि अब पितामा हमसे विदा होने वाले हैं। और हम सब मिलकर खुशिया मना रहे हैं। नाचका रहे हैं। बड़े भीया, यह घड़ी दुख और सुख का संगम है। क्या हम विवा में खुशिया नहीं मनाते। और फिर बाजे गाजे के बीच, क्या हम तुलहन को विदा करते समय आसु नहीं बहाते। यह घड़ी भी कुछ ऐसी ही है। अब हमें पितामा को सदा के लिए विदा करना ही होगा। प्रणाम महराज। क्या बात है पहदी। महराज, वीर सिंग, पितामा का सेवक। आपके लिए पितामा भीष्म का संदेश। बड़े भीया, लगता है पितामा ने हम सब को बुला भेजा है। महराज, वो धितराष्ट और गांधारी सहित सभी को मिलना चाहते हैं। और भगवान श्रीकिष्न के दर्शन करना चाहते हैं। चलिए बड़े भीया। पितामा, पितामा हमारे प्रतिछातर रहे है। चलिए। पितामा पितामा चाहते हैं। पितामाा चाहते हैं। कर दो कर दो पितामा देखिए आप से मिलने के लिए आपके परिवार के सभी लोग यहाँ पर आ गए हैं पितामा प्रणाम पितामा मेरे अपनों को यहाँ देखकर मेरा मन प्रसन्न हो गया है इनी का स्ने इनी का स्ने तो मेरी अंतिम संपत्ती है जो मैं साथ लिए जा रहा हूँ ताच्ष्री शोक मत करो पुत्र आज माग शुक्लस्ट भी है मेरे जानी का समय आ गया है ताच्ष्री नहीं ताच्ष्री नहीं ताच्ष्री नहीं पितामा नहीं नहीं पितामा नहीं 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 ताच्ष्री नहीं पितामा नहीं केशो, पुत्री धिष्ठे, समझाओ इन सब को, कि ये रो रो कर मेरी वापसी के रास्ते में, अपने आसों के समंतर से बाधा ना डाले, मेरी अंतिम यात्रा कठिन हो जाएगी, पुत्र धित्राश्ट्र, मुझे हस्ते हस्ते विदा करो, तुम तो धर्म चामते हो, ज्यानी हो, फिर अब मुह के आदीन क्यों होते हो, प्रारब्द के अनुसार ही सब कुछ होता है, पुत्र, फिर ये शोक क्यों? ये धित्राश्ट्र, ये गांधारी, ये कुंती, ये पांडवो, मेरा अंतिमुख्देश्याद रखो, सदा सरवदा, सत्य का पालन करो, सत्य जैसा सामर्थ शाली, कोई दूसरा नहीं होता, पुत्र युधिश्ठेर, पृत्वी का पालन धर्म से करो, ये वासुदेव, ये शंख चक्र गदाधर, मेरा प्रणाम स्विकार कीजिये, और अपने श्री चरणों में, मुझे आश्रे दीजिये, प्रभू, मेरी बड़ी इच्छा थी, कि मैं इस युद्ध में स्वैम आपके हाथों मारा जाओं, और मेरी आत्मा को तुरंत मोक्ष की प्राप्ति हो जाए, इस युद्ध भूमी पर, मेरे प्रती अर्चुन के प्रेम, स्नेह और आदर को देखकर, आपने हथियार न उठाने पर वेवस होकर, जब सुदर्शन चक्रधारण किया था, और मेरी और क्रोच से आगे बढ़े थे, तुमानो, तुमानो मेरी आत्मा मेरे शरीर से निकल कर आपका स्वागत करने के लिए आगे बढ़ी थी, क्योंकि आपके हाथों मरकर, मुझे ततकाल बोश की प्राप्ती हो जाती, परंतु अगले ही शर्ण, मुझे निराश होना पड़ा था, क्योंकि अर्चन ने आपको रोक लिया था, हे पितामा, मनश्य को कभी भी निराश नहीं होना चाहिए, हाँ प्रभू, मनश्य को ईश्वा से तो कभी निराश नहीं होना चाहिए, और इस समय, इस समय तो मैं बिल्कुल निराश नहीं हूँ, क्योंकि माताश्री ने मुझे तुरंत मुक्ती प्राप्त करने का उपाय बता दिया है, हे प्रभू, अब इस नश्वा शरीर और संसार को त्याहगने की आज्या दीजिए, हे निश्पाप, हे महमानों, हे पितामा, संसार में अब आपका कार्य संपूर्ण हो चुका है, आपका महान कार्य और महान कीर्थी, जब तक ये संसार रहेगा, अक्षय रहेगी, हे पुर्णे आत्मान, आपके पित्र भक्ति और देश भक्ति समस्त प्रित्री लोगवासियों के लिए एक आदर्श बन कर रहेगी, हे प्रभू, मेरा अंतिम समय आ गया है, अब मुझे अपने प्राण त्यागने की आखिया दीजिए, प्रभू, आप जानते हैं, इस मोह ग्रस्त बन को, अब संसार का मोह नहीं रहा है, पर एक आंतिम लाल सा है, प्रभू, आपने आंतिम समय में मुझे दर्शन देने का वचन दिया था, हाँ वच, इसलिए मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूँ, धन्यवाद प्रभू, अब तक आपको मान और रूप में देख देख कर ही तो जीता रहा हूँ, परम तुम मरते समय मैं आपको चतरभुज रूप में देखना चाहता हूँ, उस दिव्य रूप के दर्शन से अपनी अंतरात्मा को तृप्त करना चाहता हूँ, तथास तूँ, अंतरात्मा को नापको पका तूप में आपको की अंतरात्मा काहता हूँ, धक्या का अंतरात् sehen Deborah – देख किना हूँ, जीते अंतरात्मारा हूँ, भीति में आपको पार रूप में नापको बसका हा। यह जो पर चुट शोटमाने अश्चों से लिए जरने बुस्ट बढ़िया के श्राइच कुट। हे ब्रभू गंगा मैया ने मुझे कहा था कि आपको सामने रखकर ही मैं अपने शरीर का त्याग करूं तो मुझे उसी समय आपके श्री चर्णों में मुक्ति प्राप्त हो जाएगी मैं अब अपने श्री चर्णों में मुझे मुक्ति दीजिए त्थान दीजिए तेवरत तुम मेरे परमभग्त हो तुम्हारे जैसी महान आत्माओं को मुक्ति मांगनी नहीं पड़ती है तुम्हारे जैसे भग्तों के लिए मुक्ति स्वयम हाँ चोड़े खड़ी रहती है जिस प्रकार तुम्हें इच्छा मृत्य का वर्दान प्राप्त है उसी प्रकार मेरे परम भग्तों को इच्छा मुक्ति का अधिकार होता है सु यदि तुम्हारी इच्छा हो तो मैं तुम्हें परमधाम इसी एक्षण प्रदान कर सकता हूँ परंतु मैं तुम्हें उससे भी उच्छा स्थान प्रदान करना चाहता हूँ प्रभू आपके परमधाम से उच्छा स्थान और कौन सा हो सकता है माता की गोद तेवरत प्राणियों के लिए उसकी माता उसके लिए भगवान से भी उँची होती है इसलिए माता की गोद का इस्थान मेरे परमधाम से भी उँचा है देखो मात्र लोग के द्वार में तुम्हारी माता बाहें पसारे कि तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही है इसलिए वत्स मैं तुम्हें मात्र लोक में वो इस्थान प्रदान करता हूं जो स्वर्ग का भी स्वर्ग है जाओ वत्स वहाँ भी तुम्हें मेरे ही श्री चर्णों में रहने का आनंद प्राप्त होगा क्योंकि तुम्हारी माता गंगा भी वहीं रहती है वत्स नौजात और निश्पाप शिशो की भाधी अपनी माता के कोद में समा जाओ जाओ निश्पाम जीवन जीकर जगत से जाने वाले तुझको प्रणा जाने वाले तुझको प्रणा कृष्णा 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 कुछने कुछने हैं कृिस्णा घरे कृिष्णा है जी कृिस्णा है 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 हमया सच्चि दानंदर उपाया विश्व पत्या धिये तवे श्री वाइण नहां सच्चि आये चिएक्रष्ना वेडन अहाओ स्चिएक्रिष्न विद्र है मुरा रे नात ना राये वासुह ते ये छाहे ठाहे ठाहे हैं लाहे ठाहे हैं प्रभो प्रम तुम मरते समय मैं आपको चतर्भुज रूप में देखना चाहता हूं तदास्त प्रभो एपने शरीर का त्याग करूँ तो मुझे उसी समय कि आपके शरी चणों में मुक्ति प्राप्त हो जाएगी वैया गया अब अपने शरी चणों में मुझे मुक्ति दीजिये स्थान दीजी तुम मेरे पर्म भक्त हो तुम्हारे जैसे महानात्मां को मुक्ति मांगी नहीं पड़ती है तुम्हारे जैसे भक्तों के लिए मुक्ति स्वयम हाँ चोड़े खड़ी रहती है तेवरत प्राणियों के लिए उसकी माता उसके लिए भगवान से भी उंची होती है इसलिए माता की गोद का इस्थान मेरे परम धाम से भी उंचा देखो मात्र लोग के द्वार में तुम्हारी माता बाहें पसारे तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही है वक्स नवजात और निश्पाप शिशु की भाती अपनी माता के कोद में समा जाओ जाओ निश्का मुझी वन जी कर जगत से जाने वाले तुझको रणा जाने वाले तुझको रणा परमात यज्य में ताणों का अर्ध्य चढ़ाने वाले तुझको रणा जाने वाले तुझको रणा तुझको रणा करता हूँ अपने सुखों की चिंटा नहीं की सब के हितों की ही रखवाली घाओं की पीड़ा सहकर ओ मुश्काने वाले तुझको दना जाने वाले तुझको प्रणा मुश्काम जीवं जीकर जगत से जाने वाले तुझको प्रणा मुश्काने दूनिस प्रह निश्वार्थ नरोतम निर्मल दर्पन साते रामन रक्षक सिंघासन का रहा पर बाध सकाना तुझे सिंघासन तुर्योधन अपनी जीवा को लगान दो अशत्यों सुनना सीखो रहके अधर्म के पक्ष में धर्म निभाने वाले तुझको प्रणा जाने आले तुझको पार्थ ने तुझ पर तीर जलाए छलनी हुआ पर पाथ कांतन निजपद के निर्वात तुने उन तीरों का दिया प्रत्युत्तन आप ही अपनी व्रित्यु की युक्ति बताने वाले तुझको दणा परमात यज्या में प्राणों का अर्गें चड़ाने वाले तुझको प्रणा जब तक इस धरती पर बहती अम्रित सलिला गंगा धारा गंगा पुत्र तेरायश तब तक गाएगा संसार ये सारा कर्म की अगनी में तन मन प्राण तपाने वाले तुझको प्रणा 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 शत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत्षत रना रना रना, रना रणा शट्षट रना माता श्री के गोद में सुथ करे चिर्व शाम यहीं मुक्त यहीं शान्त यहीं सर्व सुखों का धां सुत कर चिर्वेशा क्या विडम बना है गांधारी भीश्म पितामा के रूप में एक महा मानव संसार से चला गया पर उन्तों संसार जैसा था वैसा ही है सब कुछ पहले जैसा ही हो रहा है राजा राज कर रहा है लोग खापी रहे हैं जैसे कुछ हुआ ही न हो परंतु मेरे मन की दशा कुछ और ही कह रही है मुझे तो ऐसा लग रहा है कि हस्तिनापुर ताच्ष्री के कांधों पर टिका था और अब ताश्री के मृत्यू के बाद मुझे ऐसा लगने लगा है कि जैसे हस्तिनापुर का अस्तित्र ही समाप्त हो गया हो मेरे सभी अपने मुझे छोड़कर चले गए यहां अब मेरा दम खुटता है यह महल मुझे कारा ग्रह लगने लगा है जाल में फसे हुए किसी पंची की भादी फटड़ा रहा हूं मैं यहां हमारी नरम मुलायम सया भी मुझे शर सया लगने लगी है जीवन एक बोज लगने लगा है कांधारी मेरे कांधों पर अपरादों का इतना बोज है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि किसी भी पलिस बोज के कारण तूटकर बिखर जाओंगा मैं नहीं माहराज नहीं मनुश्य को तो हर हाल में अपने जीवन की नईया खेनी ही पड़ती है क्या अब भी तुम्हें जीवन का मोह है नहीं माहराज जीवन का मोह होता तुम्हें इस संसार से आंखे चुरा कर अपनी आंखों पर ये काली पटी क्यों बांती है तो फिर क्यों न हम दोनों ही इस संसार का द्याग कर दें याब क्या कह रहे है माराज धर्मराज ने बिना कुछ कहे अपने कर्मों से मुझे द्याग का पाठ पढ़ा दिया गांधरी अब मैं शेश जीवन रिशी मुनियों के साथ वन में बिताना चाहता हूँ तपस्या करना चाहता हूँ अपने पापों का प्राहिस्चित करना चाहता हूँ ताकि मेरे मन का बोज हलका हो जाए आपके मन से ये बोज उतारने में मैं अवश्या आपका हाथ बटाऊंगी माहराज गांधरी कौन हो तुम भाई और राजपत पर कहां घुसे चले आ रहे हो लगता है महराज से भिक्षा लेने आये हो नहीं नहीं मैं भिक्षा लेने नहीं आया मैं महराज धित्राश्ट से मिले आया हूँ महराज धित्राश्ट से हाँ मैं उनका भाई हूँ तुमने मुझे पहचाना नहीं क्या महामंत्री विदूर शुमा कीजिए हमने आपको पहचाना नहीं राज छोड़कर गए हुए आपको बहुत दिन हो गए थे ना हाँ इतने समय में तो आप एकदम बदल गए है राज के महामंत्री इस दशा में हम तो क्या कोई भी नहीं पहचान सकता मैं समझ सकता हूँ फिर भी हमें शमा कीजिए ठीक है अच्छा हुआ महामंत्री जी लौट आए बांड़ों के प्रती कौर्वों के दुर्वेभार से रुष्ठ होकर चले गए थे पांड़ों के लौटने का सेमाचार पाकर ही वापस आए होंगे पितामा भेश्म के देहान के बाद अब कोई तो होगा जो पांड़ों का मार्ग दरशन कर सकेगा तुम आगए विदूर तुम आगए मैं जानता था विदूर तुम लौट आओगे तुम लौट आओगे पिछली सारी बाते भुलाकर तुम लौट आओगे पांड़ों की जीत और पितामा की मृत्यू का समाचार सुनकर भी यदि तुम वापस नहीं आते तो मैं तुम से सदा के लिए रूश्ट हो जाता तुम नहीं जानते पितामा के बाद मुझे और पांड़ों को तुमारी कमी कितनी खल रही थी तुम बोलते क्यों नहीं विदूर क्या तुम मुझसे अब भी नाराज हो काका श्री भूल जाये पुरानी बातों को जिसके कारण कुरकुल में फूट पड़ गई थी और युद अनिवार्य हो गया था विदूर हमारी बुद्धी भ्राष्ट हो गई थी जो हमने ना तुम्हारी बात को समझा ना श्री कृष्ण की भविश्य वानी पर कान धरे इसी भूल का हमें बहुत बड़ा मोल चुकाना पड़ा है मैं जानता हूं महाराज और ये तुम्हें पहले से ही जानता था कि मैं ये विनाश नहीं देख सकता था इसलिए यहां से चला गया था विनाश तो नहीं टला परन्तु इस कुल के पांच दीपक नश्ट होने से बच गए इश्वर उनकी सदा रक्षा करेगा विदूर अब आप आ गये हैं तो पांचों पांडवों के मार्क दर्शक बन और अपने ज्ञान प्रकाश से इन्हें आगे बढ़ने का रास्ता दिखाओ महराज धितरास्ट आप हमारे जेश्ट हैं आप ही पांडवों को रास्ता दिखाएंगे मैं अंधा तो स्वैम जीवन भर अंधकार में ठोक रेंखाता रहा हूं मैं किसी को क्या रास्ता दिखाऊंगा ये काम तो अब तुम ही को करना होगा विदूर नहीं महराज द्वारिका धिश्री कृष्ण के होते हुए इन पांडवों को किसी और मारदर्शक की आवशकता ही नहीं है नहीं विदूर मैं तो चाहूंगा ये दायत तुम ही समालो प्रणाम द्वारिका धिश्र विदूर तुम तो इस राज्य के महामंत्री रहे हो तुमसे अच्छा राज नितिग्य पांडवों को और कहां मिलेगा इसलिए तुम अपने अनुभों से पांडवों को लाब उठाने दो प्रभू मैं तो आपका भक्त हूं अगर आपकी आज्या हो तो अवश्य प्यास करूंगा परंतु प्रभू अब राजनितियों और संसार के प्रलुभन से मेरा मन उप गया है हाँ विदूर अपने पुत्रों और पितामा की मृत्यू के बाद मेरा मन भी संसार में नहीं लग रहा है ऐसे संसार में रहने का क्या अलाब संसार में हम रहें न रहें संसार यूही चलता रहा है और यूही चलता रहेगा परंतो जब तक हम संसार में हैं हमें अपना करतावितो निभाना पड़ेगा महराज आप मुझे बुला लिया होता राजमेहल छोड़कर आने का कष्ट आपने क्यों उठाया राजमेहल तो क्या सब कुछ छोड़ने का निर्ने लिया है हमने सब कुछ छोड़ने का निर्ने ये क्या कह रहे हैं आप हाँ कुंती जब संसार से दिल ही उठ गया हो तो इस वैभा में रहने का कोई अर्थ ही नहीं होता आप ठीक कह रहे हैं दिदी संसार भी तब तक सुहता है जब तक कि इसमें मन लगा हो वैसे भी हमें प्रस्त आश्रम छोड़कर वानप्रस्त आश्रम में प्रोवेश करना चाहिए पिता मा भी नहीं रहे क्योंकि सेवा करने के लिए हम यहीं रहते हैं नहीं कोई पुत्र रहा जिसका उत्तरदाय तो पूरा करते हैं और पांड़ों ने भी रज्य का कारे भार सम्हाल ही लिया है यह आप क्या कह रहे हैं अचारे मैं सत्य कह रहा हूं महाराज महाराज धित्राष्ट और महाराणी गांधारी संसार त्याग करवन में जाना चाहते हैं नहीं नहीं यह कैसे हो सकता है कि माता और पिता वनवास चले जाएं और पुत्र राज सिंगासन पर बैठ कर राज करें मैं ताचरी धितराष्टु और मातर गांधारी को वनवास नहीं जाने दूगा, कदापी नहीं जाने दूगा आचारी, मैंने युद्ध के भीशन परिणामा को स्रीकार किया है पितामा की मिर्त्यु का आगाद भी मैंने सह लिया है परन्त यदि ताचरी महराज धितराष्ट और मातर गांधारी वनवास चले गए तो ये दुख मैं नहीं सह पाऊंगा, उन्हें रोकना चाहिए, उन्हें रोकना चाहिए अचारे महराज, जब कोई अपने जीवन का अंतिम निर्णे ले ले, तो कोई उसे बदल नहीं सकता ताचरी को अपना निर्णे बदलना होगा, हमारे लिए उन्हें अपना निर्णे बदलना ही होगा नहीं पुत्र, नहीं, ये निर्णे अब बदला नहीं जा सकता आप हमसे इतना रुष्ट हो गए ताच्री कि हम सब कुछ छोड़ कर चले जाने चाहते हैं नहीं पुत्र तुम तो मेरे आज्याकारी पुत्र हो मैं तुम से कैसे रुष्ट हो सकता हूं फिर आप हमें इतना कठोर दंड क्यों दे रहें ताच्री हमारे स्वरों पर से माता पिता की छत्र चाया है अटा रहे है ऐसा कौन सा अप्राध हुआ है मुझसे ऐसी कौन सी भूल हुई है मुझसे ताच्री नहीं पुत्र तुमसे कोई भूल नहीं हुई है क्या हमारी सेवां में कोई कमी रह गई थी ताच्री नहीं पुत्र नहीं तो फिर आप वन्वे क्यों जाना चाहते हैं पुत्र मैंने ये निर्णे धर्म और शास्त्रों के अनुशार ही तो लिया है प्रध्धावस्था में राज्य का उत्तर दायत पुत्रों पर सौप कर पिता के वान प्रस्थ आश्रम का स्वीकार करना शास्त्र सम्मत ही है बड़े भीया केशो ताश्री धित्राष्ट ने जो निर्णे लिया है वो उचित है ये तुम क्या कह रहा हो केशो हां बड़े भीया ताश्री धित्राष्ट के मनुदर्शा के बारे में आप थोड़ा भी सोचेंगे तो आप इन्हें रोकने का प्रयास नहीं करेंगे पहली बात तो यह है कि ताश्री धित्राष्ट को धर्म शास्त्र के अनुसार अपने जीवन वितीत करने का पूरा अधिकार है और दूसरी बात यह है कि ताश्री अब अपने मन के शुद्धी करना चाहते हैं इसलिए उन्हें रोकना उचित नहीं है कि अधिए प्रविए मनुष व्रिद्धा अवस्था में अपने जीवन का सिंघाव लोकन करता है और वो अपने पाप और पुन्य का लेखा जोखा बनाता है इस अवस्था में वो अंतर मुख होता है और इश्वर के शन में जाता है और अपने किये का पश्चताप करता है अपने पुत्रों और पौत्रों के लिए इश्वर से आशिरवाद मांगता है वो इस अवस्था में इश्वर की परम भक्ति करता है क्योंकि जीवन के इस अंतिम पर्व में वो यह जान जाता है कि अंतिम सत्य मिर्त्यू है और मनुश का एक मात्र सहारा परमेश्वर है उसका ये भ्रम तूट जाता है कि वो सर्व शक्ति मान है और वो जीवन के अंतिमें ये जान जाता है कि जो कुछ भी होता है वो इश्वर की इच्छा के अनुसार ही होता है इसलिए मनुश अपने व्रिद्धा वस्था में इश्वर के अधिक निकटा जाता है बड़े भीया ताज श्री भी इश्वर की परम भक्ति करने के लिए वन में जाना चाहते हैं तो क्या उन्हें इश्वर की भक्ति से रोकना उचित है श्री कृष्ण ठीक कह रहे हैं तुम मेरे पुत्र हो और मैं तुम्हारा तात हूं इसलिए तुम्हारे सामने सच्चाई को स्वीकार करने में लज्जा आड़े आई थी परम तो अब जब की मेरे मन की बाद श्री कृष्ण ने बता ही दी है तो सुनो अहंकार और अभिमान की बैसाथियों के सहरे मैंने कुछ समय के लिए गलत रास्ते का चैन कर लिया था अब मैंने उन बैसाथियों को तयाक कर भक्ति मार्क को स्वीकार कर लिया है क्या तुम नहीं चाहते कि मैं भक्ति मार्क पर चलकर अपने पापों का प्राइस्चित करूं और मोक्ष प्राप्त करने के लिए जेश्टा करूं ताच्री धितराष्ट्र इस माया मोह से भरे संसार से निरलिप्त होना चाहते हैं क्या उन्हें मोक्ष प्राप्ति से वंचित रखना उचित है मत रोकिए ने मत रोकिए ताश्री को मत रोकिए पेडान ताश्री आय उस्मान भव आय उस्मान भव मैंने कह दिया न कि मेरा निर्णा अटल है मुझे हर हाल में महराज धित्राष्ट और दीदी गांधरी के साथ बन में चाना होगा परन्तु मत शरी आप हम सब को अकेला छोड़कर बनवास कैसे जा सकती है हाँ मत शरी हम आपके बिला कैसे रह पाएंगे आपने सारा जीवन सारा जीवन किवल दुख हे दुख उठाया है परिवार का सुख तो कभी आपको मिला ही नहीं मत शरी दुख भरे दिन बीच जाने के बाद इतने सारे कष्ट उठाने के बाद अब एक साथ सुक चैन की सांस लेने का समय आ रहा है हमें आपकी सेवा करने का अफसर मिल रहा है और आप हमें छोड़कर जाना चाहती है यह उचित नहीं है माताश्री यह उचित नहीं है मैं जानती हूं कि तुम सब भावक्ता के अधिन होकर यह बोल रहे हो परन्तु जहां करदव्य और धर्म निभाने की बात आती है वहां भावक्ता का त्याक करना ही पड़ता है मेरा करताव्या और मेरा धर्म यही है कि मैं अपने जेष्टों की रद्धावस्ता में सेवा करूँ आकिर मैं ही तो उनके एक मात्र बहु हूँ इसलिए मुझे ताच्छी के साथ पनमे अकेली जाने से मत रोको ताचुरी, ताचुरी, कैसे साचुरी हम आपके पुत्र है्, आपका खून है और आप हमें भुलाकर उनके नाम की मारा जब रही है जो हमारे कोई नहीं है भीम सेल तुम्हें भावुक होने का अधिकार तो है पर तुम्हें भावुकता में बहकर अपने जेश्टों का अपमान करने का अधिकार नहीं है महरा ध्रतराष्ट और दीदी गंधारी तुम्हारे माता पिता की भाती है उनका अपमान करना मेरे अपमान करने के समान है मैं उनकी बहु हूँ और उनका अपमान सहल नहीं कर सकती अपने जेश्ठों का आदर करना गुरुकुल की परंपरा है हमारा धर्म है परन तो उन्होंने अपना धर्म कभी नहीं नहीं निवाय है माताश्री इसका मतलब ये तो नहीं कि हम अपने धर्म का बालन न करें हर व्यक्ति को अपने अपने धर्म का पालन करना ही पड़ता है फिर आपने हमें कौनों के साथ यूद करने का प्रोचाहान क्यूं दिया था क्यों वासु देव द्वारा असंदेश भेज कर हमारे दिलों में प्रतिशोत की आख भड़का दी थी, कि लोट कर आना, तो माथ्य पर कौनों के रक्ट से वीजय तिलक लगा कर आना नहीं तो नहीं उस समय मैंने, एक नारी होने का कर्तब निभाया था, एक खत्रानी होने का धर्म निभाया था कोई भी नारी, कोई भी ख्षत्राणी ये कैसे सहन कर सकती है, कि उसके बेटों की लाज, उसकी बहु को भरे दरवार में निर्वस्त किया जाए? वो हिसाब, सभ्यता और द्रॉपती के अपराधी कौर्वों की बृत्यू के साथ पराबर हुआ पुत्रों, मुझे समझने का प्रयास करो, जिस तरह मैं अपने दिल पर पत्थर रखकर, तुम सब से दूर जा रही हूँ, उसी तरह तुम सब भी अपनी भावनाओं को लगाम दो, मुझे मेरा करतव्य और मेरा धर्म निभाने से मत रोको मैं महराज द्रितराष्ट्र और दीदी गंदारी की आखे बनकर वन में उनके साथ रहना चाहती हूँ, मैं बुढ़ापे में उनकी सेवा करना चाहती हूँ, उनकी बुढ़ापे की लाठी बनना चाहती हूँ वाबुआ वाबुआ आपके सभी पुत्रों की भाति धर्म राज भी अपना धर्म भूल गये थे परन्तों आपने अपना धर्म नहीं बुलाया, हे पांडो, धर्म निभाते हुए रिष्टे नाते नहीं देखे जाते, धर्म का ये पाठ तुम सब धर्म युद्ध करने के बाद भी बूल गए, ये मत भूलो, कि परिस्थितियों के साथ, मनुष्य के लिए धर्म की परिभाशा भी बदल जाती है, और मनुष्य को अलग-लग रूप में अपना धर्म निभाना पड़ता है। तुम्हारी मां महरानी कुंती भी ऐसी महान नारी है जिन्होंने नारी के अलग-अलग रूप में अपना धर्म उत्तम स्वरूप से निभाया है पुत्री के नाते अपने माबाप की लाज की रक्षा के लिए अपने जेश्ट पुत्र कर्ण को त्याग दिया पत्नी के नाते हर दुख सुख चुप चाप सहन किया मा के नाते ना किवल अपने पुत्रों बलकि मादरी के पुत्रों को भी अपना समझ कर उने प्यार दिया सास के रूप में अपनी बहो की मान, मर्यादा और प्रतिष्ठा की सुरक्षा के लिए अपने पुत्रों को महा युद्ध में अपने प्राणों के बलिदान देने के आदेश दिये और अब बहो के रूप में अपने जेश्टों की सेवा करना चाहती है वा कुंती वा धन्य है आप धन्य है इसलिए हे पांडों हे बड़विया जाने दो कुंती बुआ को वनवास में अपना धर्म और कर्तव निभाने के लिए और छोड़ जाने तो इस संसार के लिए एक ऐसा उत्तम उधारन धर्म पालन का किस संसार को कैसे भोगा जाता है और संसकार कैसे निभाय जाते हैं किसा इस संसार क्वार जाते हैं हे भक्त वत्सल हे कमल लेंद हे नारायंट आपको मेरा प्रणाव हूँ हे प्रभु हे सरवात्मन आप तपसियों के तप है कि देवताओं के भी देवता है समस्त्र चराचर के स्वामी है आपको मेरा प्रणाम काकश्री मैं तो आपका भक्त हूं भगवन भगवान और भक्त के रिष्टे को अब और कोई नाम मत दीजिए संसार में जब आत्म शरीर धारन करता है तो शरीर के साथ जुड़े हुए संबंधों का भी आधर करना पड़ता है इसलिए मैं अपने जेश्टों का हर हाल में आधर करता हूं काकश्री बड़े भईया आपको बार बार याद कर रहे थे कितनी व्याकुलता से आपकी प्रतीक्षा कर रहे थे आपको यूं हस्तिनापुर छोड़कर नहीं जाना चाहिए था हाँ प्रभू यह मेरी भूल थी मैं सच्चाई से दूर भाग रहा था और संसार में भगवान को खोज रहा था आप हमारे पास थे और मैं आपको ही ढूंटा फिर रहा था प्रभू इस इस भूल के लिए ख्यमा कीजिए सबेरे का भूला यदि सांच को घर आ जाये तो सुब भूला नहीं कहते अब आपको कहीं जाने की आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी आप अंतर्यामी है प्रभू अब हस्तिना बुरी नहीं मेरे संसार छोड़कर जाने का समय आ गया है मैं तो केवल आपके दर्शनों के लिए यहां लोट कर आया हूं है यह प्रभू मेरे जीवन का अंतिम पर्व भी समाप्त होने वाला है इससे पहले आपके श्री मुख से गुरूब देश सुनना चाहता हूं मैं आपको तार्किक द्रिश्टी से जानना चाहता हूं मेरी इच्छा पूरी करके मुझे अनुग्रहित करें प्रभू हे महामते मुझे न देवता न गंधर्व न पिशाच न राक्षस तार्किक द्रिश्टी से जान सकते हैं फिर भी मैं तुम्हारी इच्छा पूरी करता हूं यदि तुम मेरे पर्म तत्व को जानना चाहते हो तो संचिप्त में ये जान लो कि सभी तत्वों का मैं सूक्षम आत्म स्वरूप हूं जो उत्तम तत्व है वो मैं हूं मैं भूत वर्तमान और भविश्य का आधि हूं परन्तु मेरा आधि कोई नहीं पित्वी, वायू, आकाश, जल, अगनी, मन, बुध्धी, तेज, सत्व गुण, रजोगुण, तमुगुण, प्रकृति, विक्रति, विद्या, अविद्या, शुब, अशुब, ये सब मुझी से उत्पन्य हुए हैं जब ये सब कुछ नहीं था, तब भी मैं था, और जब ये सब कुछ नहीं रहेगा, तब भी मैं रहूँगा आध्म तत्व को जानने वाले पुरश, विविन हित्वुद्वारा, जिसका साक्षात कार करते हैं वो आदि मध्य और अंत से रहित सनातन पुरुष मैं हूँ संपून भूत प्राणी मुझसे ही उत्पन होते हैं और मेरे ही द्वारा तुरंत जीवन धारन करते हैं और जब प्रले आता है तो सब के सब मुझ में ही लीन हो जाते हैं हे महामते मुझे जो जैसा जानता है मैं उसके लिए वैसा ही हूँ यक्य के ग्याता मुझे यक्य कहते हैं वेदों के विद्वान मुझे वेद बताते हैं धर्म अर्थ काम मोक्ष कर्म जनित जन्म मरण सब मेरे ही सुरूप हैं हे वत्स इस संसार के माया मोह से ब्रहमित होने वाले मेरे परम सुरूप को नहीं जानते परंत जो नित्य निरंतर मेरी भक्ती में लीन रहते हैं उन्हें मेरे सुरूप का बोध हो जाता है हे महामते ये सब जो आपको बताय जा रहा है ये देवताओं और मनुश्यों के लिए रहस मैं हैं यही परम कल्यानकारी है इसलिए आप इसे ही मोक्ष की अभिलाशा रखने वाले पुर्चों का मार्ग समझें प्रभू मैं अनुग्रहित हो गया हूं प्रभू ये दिविरहस जान करतो अपने प्रभू से मिलन की लाल्सा की बढ़की हुई आग जो मुझे अब तक तरपाती रही है एक द्वार से दूसरे द्वार तक भटकाती रही है परंतु अब मुझे एक ही द्वार दिखाई दे रहा है अपने प्रभू की भक्ति का द्वार हाँ प्रभू, संसार की मुहमाय के पेरे में अब मैं और नहीं भटक सकता आपने मुझे पांडों की सेवा करने का आदिश दिया था जो अब ये भार मैं नहीं उठा सकूँगा प्रभू मुझे ख्षमा कीजिए और इस संसार को छोड़ कर वन में चाने की आग्या दीजे प्रभू, ताकि मैं निरंतर अपने प्रभू का स्मरन कर सकूँ मेरी ये विंती स्विकार कीजे प्रभू, स्विकार कीजे तथास्तु जगत से गानी हुई मन में चले है राजा बन जोगी बन में जगत से गानी हुई मन में चले है राजा बन जोगी बन में चले है राजा बन जोगी बन में यहां फूलों की सेज़ पे सोना यहां फूलों की सेज़ पे सोना घास पात का वहां बिछोना बोज बुढ़ा पे काप ढोना कठन है निर्चन में चले है राजा बन जोगी बन में जगत से गानी हुई मन में चले है राजा बन जोगी बन में जले है राजा बन जोगी बन में माया महल दास और दासी जाग चले बन कर सन्यासी मोक्ष प्राप्स का यतन करेंगे दूब निरंजन में चले है राजा बन जोगी बन में करेंगे राजा बन जोगी बन में किसे बने बन में जोगी बनाड़ करेंगे इस दोगा बन में प्राप्स कि जुआ को एंट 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 कि जुआ को कि अवर्ण एंट क्रिष्णा हरे क्रिष्णा हरे हरे सच्चिदानन्द रूपाया विश्व पत्यादि हेत्वे तापत्य विनाशाया जी क्रिष्णाया वयं महा सच्चिदानन्द रूपाया सच्चिदानन्द रूपाया सच्चिदान्द रूपाया सच्चिदान्द रूपाया सच्चिदान्द रूपाया सच्चिदान्द रूपाया सच्चिदान्द रूपाया सच्चिदान्द रूपाया तादे किस्राव राधे किस्राव हरे हरे जगत से गानी हुई मन में चले है राजा बन जोगी बन में माया मेहल दास और दासी माया मेहल माया मेहल दास और दासी जाग चले बन कर सन्यासी मोख्ष प्राप्षिका यतन करेंगे तूब निरन जन में चले है राजा बन जोगी बन में प्राणाम भगवन कल्या नमस्तु मैं तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहा था पुत्र हमारी प्रतीक्षा हाँ पुत्र मैंने अपनी दिवविद्रश्टी से तुम्हें पहले ही देख लिया था कि तुम पांचों मेरे पास आ रहे हो इसलिए मैंने तुम्हारी कुटिया भी तैयार कर दी है पिता मा ना पुत्री ना इस दाश्रम में किसी भी विकारों को स्थान नहीं है किसी भी भावना को स्थान नहीं है स्थान है तो केवल एक ही भावना को भक्ती भावना को इश्वर को समर्पित होने की भावना को चलो यहां जो भी आता है अपने विकारों और मोहमाय को त्याग कर ही आता है तो मैं भी यहां रहकर अब केवल इश्वर की आराधना और मोक्ष प्राप्ति का प्रयास करना चाहिए परन्तु भगवन जिस दशा को आज हम प्राप्त हुए है उसका कारण क्या है लोब लोब उसका कारण है पुत्र लोब से पाप अधर्म तथा महान दुख की उत्पत्ति होती है लोबी मनुष बहुत सा लाब पाकर भी संतुष्ट नहीं होता भोगों से चाहे वो कितना ही सुख पाले कभी तृप्त नहीं होता ये एक ऐसी लालसा है जो बढ़ती ही रहती है यहां तक कि यही मोह मनुष्य को अपनी अधूरी कामनाएं आशाएं और इच्छाएं पूरी करने के फेरे में डाल कर जन जन मांतर के चक्रविव में फसा इसलिए पुत्र अपने मन और इंद्रियों को काबू में कर लो फिर इश्वर की आराधना करने से परमशान्ती प्राप्त होगी परंतु भगवन हमारे जेश्र भ्राताशे धितरास्त ने जो स्वयम ज्यानी है आज संपूर्ण कुरुकुल की विप्रीत दशा क्यों है अज्यान के कारण हा पुत्री अज्यान के कारण जब लोब के आवरण से आवरित हो जाता है तब अज्यान का जन्म होता है जब तक लोब रहता है तब तक अज्यान भी बना रहता है और जब लोब छीड होता है तब अज्यान शून्य हो जाता है लोब पर विजे कैसे प् धैरिय, अहिंसा, सम्ता, निस्वार्थ, निरलोभ जैसे सद्गुणों का उदय होता है, जो मनुष्य को धर्म के मार्ग से भ्रष्ट नहीं होने देते। इसका अर्थ है भगवन, कि सईयम सबसे श्रेष्ट है। वज, अहिंसा, सत्यवचन, दान, सैयम इन सबसे श्रेष्ट है तप और प्वाज से बड़ी कोई तपस्या नहीं है। हे धितराष्ट, दान से बढ़कर कोई दुष्कर धर्म नहीं है। माता की सेवा से बड़ी कोई सेवा नहीं है और सन्याज से बड़ा कोई तप नहीं है इसलिए तपस्या करो क्योंकि रिशी, किन्नर, देवता, मनुष्य, पशुपक्षी तथा दूसरे भी जो चराचर प्राणी हैं वे सब भी तपस्या में ही तत पर रहते हैं तपस्या से ही उन्हें सिध्धी प्राप्त होती है और देवत तो अभी प्राप्त किया जा सकता है और सबसे बढ़कर ये कि तपस्या से ही मोक्ष की प्राप्ती हो सकती है इसलिए हे कुरुशेष्टों इस साश्रम के पवित्रवाता वरण में तपस्या करके रास्ते में आने वाले भावसागर को पार करो और अपना उद्धार कर लो क्या बात है बड़ भीया आप इतने व्याकुल क्यों है केशो जब से ताश्री थितराष्ट माता कांधारी और माता कुंती वनवास कए है तब से मैं इस राज महल में अखिलापन महसूस कर रहा हूँ यह सब भागे का खेल है कभी वो विच्छों को मिला देता है तो कभी वो सब को अलग कर देता है देखो ना वो सब तो चले गए और अब मैं भी द्वारी का जाना चाहता हूँ नहीं, नहीं, केशो यह तुम क्या कह रहा हो मैं तुम्हें तुरिके जाने का अनुमति नहीं दे सकता शमा करे महाराज क्या बात है प्रहणी भगवान व्यदव्यास जी भेट करने के लिए उपस्थित हुए है भगवान व्यदव्यास भै आ गया हो subscription प्रेडाम पितामान आई श्मान भाव आईये भागवन विराजी आईये भागवन आप अच्छे समय पर आए है देखे न मधुसुदन द्वारिका जाने के बाद कर रहे हैं अब इनके बिना मैं सारा कारभार कैसे समाल पाऊंगा अब आप हेने रोकिये मैं इन्हें जाने की अनुमती नहीं दूँगा आखिर मधुसुदन पर मेरा भी तो कोई अधिकार है धन्य हो युधिष्ठिर तो प्रभू पर अपना अधिकार जता रहे हो और प्रभू भी धन्य है जिने अपने आप पर तुम्हारा अधिकार स्विकार है युधिष्ठिर मैं प्रभू की इच्छा से ही तुमसे मिलने के लिए हस्तिनापुर आया हूँ युधिष्ठिर तुम ज्यानी हो धर्मा की हो तुम जानते हो मनुष्य पृत्वी लोग पर जन्म लेते समय अकेला आता है और मिर्त्य की उंगली पकड़कर यम लोग जाते समय भी अकेला ही जाता है फिर तुम्हें यह अकेलापन क्यों खल रहा है वद्स अब तुम्हें धृत्राष्ट गांधारी कुंती और विदुर की चिंता करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है वो सब मेरे ही आश्रम में है वो अपने जीवन के अंतिम पर्व पर पुन्य संचे करने का प्रयास कर रही है और इस प्रयास में तुम भी हाथ बटा सकते हो वो कैसे भगवन? पुन्य करके पुत्र माता पिता जो भी पुन्य कारे करते हैं उस पुन्य के कुछ आंश का पुत्रों को भी लाब होता है उसी तरह पुत्र जो पुन्य कारे करता है उसके कुछ अंश का माता पिता को भी लाब होता है बताईए भगवन ऐसा कौन सा पुन्निकारे मैं करूँ जिसका लाब मेरी माता श्री और ताश्री को मिले अश्वमेग यग्यगर के पुत्र अश्वमेग यग्यगर? हाँ पुत्र तब यग्य और दान धर्म द्वारा मनुष्य अपने पापों से मुक्त होकर पुनीत हो जाता है पुन्य प्राप्ति के उद्देश से ही यग्य का अनुष्ठान किया जाता है अश्वमेग यग्य से सारे पापों का और चिंताओं का हरण होगा तुम पुन्य के अधिकारी बन जाओगे अश्व मेग यग्य के कारण तृतराष्ट्र, गांधारी, कुंती, विदुर इन्हें भी संतोष होगा बड़े भीया, भगवान वेद व्यास के आज्या का पालन करना आपका धर्म है क्योंकि इन्होंने आपको निश्पाप होने का उचित मार्ग बताया है मैं जानता हूँ केशो, कि जो तुम चाहते हो वो तुमने पितामा के मुल से कहलवा लिया क्योंकि तुम मुझसे छोटे हो और भगवन पड़े हैं हे किश्णा वास्तों में तुम ही सच्चे प्रित्वी पती हो तुम मेरा सम्मान करते हो यही तुम्हारे विशाल हिर्दय का पड़चे हैं तुम्हारे एक उरुपतेश के कारण हम पांचों भाईयों के डूपती हुई नौका आंधी और तुफान का सामना करते हुए किनारे तक पहुँच पाई हैं तुम हमारे मार्क तर्शक हो तुम हमारे कुरू हो इसलिए हे देव की नंदन। तुम्हारे स्वयम प्रजापती हो तुम्हारे साक्षाद धर्म हो हे परमात्मा तुम्ही इस रिष्टी के रचनकार और संघार करता हो इसलिए यदि तुम स्वयम अश्वमेग यग्य की दीक्षा ले लोगे तुम्हे निश्पाप हो जाऊंगा और महान पुन्य का अधिकारी बन जाऊंगा हे धर्मराज आप मेरे बड़े भाई हैं और बड़े भाई के होते हुए छोटा भाई कैसे यग्य कर सकता है और जब बड़ा भाई यग्य करता है तो उसके छोटे भाई को यग्य का पुन्य अपने आप ही प्राप्त हो जाता है इसलिए आपको ही येगे करना चाहिए क्योंकि आप एक शेष्ट राजा हैं और धर्मात्मा है हाँ पुतरिधिश्ठिर वासुदेव ठीक कह रहे हैं हमारा आशिर्वास सदा ही तुमारे साथ है पेडाम केशो हमारे स्पूजा को स्विकार कीजिए पेडाम वासुदेव हे भगवन अब आप हमें आशिर्व में की एक खे करने की दीख्षा दीजिए में वासुदेव हमारे में पोता है कर दो दीख्षा क्राइब हमारे में वासुदेव आज चैत्र पूर्णी मा है, इस शुप दिन पर मैं तुम्हें अश्व मेग यग्य की दीक्षा देते हुए, प्रसंदो हे युधिष्ठिर, यग्यके इस घोड़े की पूजा करो, और बाद में इसे पिर्थ्वी लोग के संचार के लिए छोड़ दो जोड़ के बाद में पूज़ अब इस घोड़े की रक्षा का दाइत हुए, मैं तुम्हें सौपता हूँ, ये घोड़ा जहां जहां जाएगा तुम्हें इसके पीछे पीछे जाना होगा, पृत्वी पर ये घोड़ा हर दिशा में जाएगा, जहां जहां ये जाएगा वो प्रदेश पांडव का होगा, हे सर्वसाची अर्जुन, तुम महान प्राक्रमी हो, महान धनुर्थर हो, तुम्हारे पास दिव्यस्तों का भंडार है, दिव्य गांडीव धनुष और अक्षय तुनीर है, धर्मराज युदिश्र का या समय यंग्य, तुम्हारे बाहु बॉल और शौड़े पर निर्भर है, प्रित्वी लोग पर जो भी राजा, यंग्य के इस घोड़े को रोकेगा, उसे विद्दु ही माना जाएगा, इस घोड़े को रोकना ही, महराज युदिश्र को चुनोती देना होगा, तुम जानते हो, इस दुश्र साहस का कैसे उत्तर देना होगा? जानता हूँ भगवन, महराज युदिश्र के विरुद उठने वाले सर को, मुझे अपने बाहु बल से जुकाना होगा? हाँ, और सभी राजाओं के सरों को, महराज युदिश्र के चरणों में जुका कर, इस अश्वमेग यग्य को संबन्न करना होगा, आपकी आज्या का पालन होगा भगवन, अब आज्या दिजे बढ़ गई है, अर्जुन, मैं जानता हूँ कि तुम्हारे होते हुए, इस आ फिर भी यदि युद्ध अनिवारे हुआ, तो युद्ध अवश्य करना, मैं ऐसा ही करूँगा, बड़े भईया, जाओ, अर्जुन, विजाई भाव, मंत्रों से याज्या क्रिका, विधिवत कर आवा, अश्वपूज अर्जुन करे, मंगल मैं प्रस्ता, अम्रिक्रार रिजवह संतु पंधा, ये भी सखायों यंकु अवरेयों, समर्यमा संभगों निला, संजास पत्यंकु यमस्तु देवा, संजास पत्यंकु यमस्तु देवा, बांद कुल कीर की बढ़ाने को, दिकला अर्जुन विजैद्वजा चहूं दिश फेहराने को, दिकला अर्जुन विजैद्वजा चहूं दिश फेहराने को, दिकला अर्जुन विजैद्वजा चहूं दिश फेहराने को, माया दंते माया घंडवजा इद्वर तो हो रहा, मन तो चारण, उधर करिये निप्त, सहज समरपण, भूपचरणों में आते हैं, कासबन शीश जुकाते हैं, भेट सेवा में लाते हैं यशोधन बढ़ते जाते हैं अश्प्रमेध काया के जब हो निर्विधन समाप्त विग विजयी राजा करें चक्रवति पदप्राप्त हस्तिनापूर में हर्ष भारी जय अरजन जय धर्म राग बोले सब नर नारिक तक्रूए तरह हो निर्विधन समाप्त हस्तिनाप्त पदप्रमेध काया के जब हो निर्विधन समाप्त हस्तिनाप्त का जब हुआ και और अट-टे करे दे किके वाग कि और अट-टे करे दे gemा तंक ओर अ कि दे महां वार क्योर दे का जो ऐत अ हे महार्शी, हे वासुदेव, आप हे के गर्पा के कारण यह अश्वमेग यग्य संपन्न हुआ है. अश्वमेग यग्य के दक्ष्रा में प्रित्वी का दान है शास्तरों में लिखा है. इसलिए धनन्जे अर्जुन जो धर्थी जीत कराया है, वो संपूर्ण प्रित्वी मैं आपको औरपन करता हूँ. हे धर्म राज, मुझ ब्राम्ण को प्रित्वी का क्या लाब, धर्थी तो राजा को ही सुहाती है. तुम राजा हो, और राज्य करना, प्रजा का पालन करना तुम्हारा धर्म है. इसलिए तुमने जो धर्थी मुझे अर्पन की है, मैं तुम्हें वापस कर रहा. अब इस स्प्रित्वी पर तुम्ही राज करना. हे उदेश्चे, अब तुम सभी ब्रामणों को दक्षना देकर और दान धर्म करके सभी का आशिरवाद ग्रहन करूँ. जोआ क्या बागवाद। अब जैसा द्यावान राजा इस प्रित्वी पर दूसरा कोई नहीं है. समराग योदुष्टर की चाय हो. हे राजा, ये इस प्रित्वी का सभाग्य है, जो आप जैसा धर्मात्मा प्रित्वी का पालक बन गया है. जादध खिन वर्मात्मात्मात्मात्मात्मら है. लाखों लोग भोजन करके जा रहे हैं दरिद्रों दुख्यों सब के पेट की आग बुझ गई है मन द्रिप्त हो गया है सच मुच्च महराज युदुष्ठिर पुन्यात्मा है पुन्यात्मा खर्मराज आप सवबर्ष तक राज करें हमारा अशिर्वात सदाप के साथ रहेगा ऐसा धर्मकारितों केवल समराज युदुष्ठिर ही कर सकते हैं धन्य हो धर्मराज धन्य हो क्या यह सब सच कह रहे हैं सच ही तो कह रहे हैं यह सब सच कह रहे हैं हाँ यह सब रिशी भी कह रहे हैं रिशी भला जूट बोलते हैं हाँ यह सब सच है नेरे जैसे महान, तयालू, बर्दान वीव, कोई दुसरा राजा इस प्रित्ति लोग पर है यह नहीं। मैं ही इन धर्तिवासियों का तारक हूँ, और मैं ही इन सब का पालक हूँ। और मैं ही इन सब का भगवान हूँ, मैं ही इन सब का इश्च्छवर हूँ। हे अंतर्यादू, धर्म राज के अंतर की ये वाणी सुन रहे हैं आप। प्रभू, यह आपकी कैसी लीला है। युद्ष्ट जैसा अस्थर बुद्धी महात्मा जो भी नम्रता की मूरत था, वो भी आंकार की आधीन हो गया है। महार्शिवयास, मनिश्यों का विकारों के आधेन होना साज ही है। वो अपने आपको प्रिथ्वी का पालक समझ रहा है। इश्वर से बराबरी करने की दिष्टता दिखा रहा है। प्रभू, यू दिष्टेर आपका भक्त है। रिष्टे में वो आपका बड़ा भाई है। क्या आप उसके हंकार का नाश्ट नहीं करेगी। करूंगा, अवश्य करूंगा। करता है। करता है। ए धर्मराज, तुम्हें पुन्य आत्मा हो। तुम्हें निस्वार्थ बुद्धी से जो अन्यदान किया है। वैसा आज तक किसी में भी नहीं किया। भगवान तुम्हें सहस्र वर्षों की आयू दे। सच बोल गए ब्रहम्मरदेवता, मेरे जैसा निस्वार्थ दाता कोई दूसरा नहीं है। नहीं है धर्मराज, यह सत्य नहीं है। यह सत्य नहीं है। किसका सहासा जो इस सत्य को नकार रहा है। कौन है वो। यदि सत्य कह रहा है तो फिर डर कर क्यों चुपा हुआ है। सत्य बोलने वाले यूँ चुपा नहीं करते। मैं चुपा नहीं हूँ, महाराज। सत्य की भाति आपके सामने हूँ। और आप मुझे देख नहीं पा रहे हैं अरे बोलने वाला निवला वो भी आधा शरीर सोने का हाँ धर्मराज मैंने ही आपके दान धर्म को निर्स्वार्थ मानने से इंकार किया है परन्तु मैंने तो यह सब कुछ अपने किसी भी स्वार्थ के पूर्थी के लिए नहीं किया है इसका प्रमाण अभी मिल जाएगा यदि आप मुझे आज्या दे आज्या है रुक जाओ है विचित्र प्राणी रुक जाओ आप एक निवला होकर भी मनुष्ट की बाणी में बोल रहे हैं अवश्य आप कोई महात्मा है परन्तु आप भोजन किये बिना कहा जा रहे हैं यदि आप भोजन किये बिना यहां से चले गए तो यह धर्मात्मा पांड़ों का अपमान होगा और आप इने तो आज्या मांगे थी भोजन करने की मैं यहां भोजन करने नहीं इस यग्य की महांता की परिक्षा करने आया था तो फिर कर लिया आपने परिक्षा हो गया आपको इस यग्य की महांता का परिक्षा है आप हमारा उपास क्यों कर रहे हैं महात्मन इसलिए कि जिस यग्ज को आप महान समझ रहे हैं वो यग्ज महान नहीं है हे नेवले, तुम हमारा और हमारे यग्ज का अफमान कर रहे हो अफमान नहीं वाई पुत्र, मैं आपको सच्चाई बता रहा हूँ महाराज उदुष्टर का यग्ज महान नहीं है महान नहीं है ये आप क्या कह रहे हैं यग्ज के लिए धर्म अनुसाद जो कुछ भी किया जाता वो सब मैंने किया है मैंने सभी जेष्टों और श्वेष्ट व्यक्तियों की विधि पूर्वक पूजा की है मंत्रा होटी के साथ अगनी का हवन किया है दान दक्षणा करते समय मैंने कभी अपना हाथ पीछे नहीं कीचा मेरी दान दक्षणा से अपनी जोलियां भरने वाले सभी प्राणियों आदी ने इस यग्ज की महान तके एक सुर में गुण गाए है और आप कह रहे हैं कि ये यग्ज ये दान महान नहीं तुछ है धर्मराज आपके यग्ज के कारण सभी के मन को संतोष प्राप्ठ हुआ होगा परंतो यदि ये यग्ज महान होता तो मेरा आदा शरीर जो सोने का नहीं है वो भी इस यग्य के कारण सोने का बन जाता आपका ये यग तो उस दरिद्र ब्राह्मन के यग के बराबर भी नहीं है जिसके यग के भोजन के सपर्स से मेरा आदा शरीर सोने का बन गया था परन्तु ये कैसे संभव हो सकता है संभव है हे महात्मन आप यदि उस दरिद्रे ब्राह्मन ने किस प्रकार से यक्य किया था उसे विस्तार से बताएं तो सब इस्पष्ठ हो जाएगा जैसी आपकी आग्या प्रभू कुरुक्षेत्र की पावन भूमी में कापोती नाम का एक व्रिद्ध भ्राह्मन अपनी पत्नी पुत्र और बहु के साथ निवास करता था हे प्रभू तुमारी बड़ी कृपा है आज तक कोई भी याचक मेरे द्वार से खाले हाथ नहीं लोटा इसके आगे भी कोई भी याचक खाले हाथ ना लोटे बस यही मेरी आपसे बिंद्धी है हर समय कहां एक समान रहता है निरंतर बतलाव का ही दूसरा नाम समय है कुछ वर्षों बाद समय ने कुछ ऐसा पल्ट खाया कि हरे भरे खेट विरान हो गए ना जानवर के लिए घास बूस बचा ना मनुश्य की पेट की आग बुझाने के लिए अनाज ही रहा ऐसा सुखा पड़ा कि हर और भुकमरी ही भुकमरी थी कापोटी के घर में भी अनाज का एक दाना नहीं था उसकी जीवन में एक समय ऐसा भी आया कि छे दुनों से सारी परिवार ने एक अन का दाना तक नहीं खाया कापोटी और उसका परिवार भी दर्द्रता के अंत तक पहुँच गया था बड़ी ही मुश्किल से खेट की मिट्टी खंगाल खंगाल कर कापोटी सेतु दाने के बीच ले आया बड़ी मुश्किल से छे दिनों बाद एक समय का भोजन तयार हो बड़ी मुश्किल से झाल खंगाल कर रवन प्रद्रता के बीच भी खंगाल खंगाल हुआ है है धर्मात्मा है है अन्य दाता के नाम पर एक भूखे दरित ब्रामन को भोजन खिलाओ अन्य का दान करके पुन्य कमाईए भूखे ब्रामन का आशिरवाद लीजिए क्या आज एक दान्विर के द्वार से भी एक भूखे गरीब ब्रामन को खाली हाथ और खाली पेट लोटना पड़ेगा हे महोदै आप इस घर के स्वामी हैं मैं आपके घर पर एक अतीथी बन कर आया हूँ सुना था आपके द्वार से कभी कोई खाली हाथ नहीं लोटा परन तु आज देख लिया जो सुना था वो जूट था महत्मा ने ठीक ही कहा है मनिश को कानों से अधिक आँखों पर विश्वास करना चाहिए रुक जाए वे प्रवर रुक जाए आज तक कोई भी मेरे द्वार से यूं निराश होकर नहीं लोटा आईए मेरे घर में आपका स्वागत है आपकी सेवा का लाव हमें मिल गया हम धन्य हो गया आईए आईए पधारिये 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 वे राजी वे परवर बैठिये है कि है कि कि विजिए विप्रवर इस सत्तु का स्विकार कीजिए और हमें अनुग्रहित कीजिए कि विजिए टान सुगूर गlor millennials कि विजिए य्रुब इससे तो मेरा पेट नहीं भरा महोदे कर दो स्टिय कर दो मेरा इसाने जह जाओ तो राओ बोस्ता ही लाओा झालिग लगा जाओा है कर दो अगा है लीजिए ब्रामन देता इससे आपकी शुदा शान्त हो जाएगी कि बहुत दिनों से कुछ खाया नहीं ना सूखा जो पड़ा है अब भोजन मिला है तो भूक शान्त होने में ही नहीं आती अब भी पेट नहीं भरा है कर दो पता है लिजी अधिती देवता, कर्पे आप रुष्मत हो ये माहोदय, क्या कुछ और भोजन मिलेगा? कि अधिस ये तो मुझे आप अधिस्टर आप और इसके लगता है ये ऐसा लगता है मुझे भूखाय उतना पडेगा ऊधिस पार्एटर वगे भी कि ओट वसकता ले को अधिसे आभी मैं जापना आपड़ हो जाएग्या बुच्शन सब्सक्राइग कर दो कि अ कर दो कि अ हुआ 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 है हे कापोती मैं यम धर्म हूँ तुमने और तुम्हारे परिवार में नयाय धर्म और अपने क्षंता से बढ़कर अन्यदान किया है यहां तक कि तुमने अपने अतिती धर्म का पालन करने के लिए अपने प्राणों तक की भी चिंता नहीं कि तुम्हारा ये दान यग यही है जिससे मैं संतोष्ट हूँ। हे द्विश्ष्ट, तुम्हारे अतिती धर्म का गुडगान तो देवता भी करते हैं, इसलिए मैं इस सूखे में तुम्हारी परिशा लेने आया था। हे विप्लवर, भूख के कारण मनुष अपना विविक हो बैठता है, उसके बुद्धी भर्ष्ट हो जाती है, और ऐसे में धर्म मार्क से वो भर्ष्ट हो जाता है। परंतु तुमने अपने धर्म का पालन करके संसार के सामने एक महान उधारन रखा, तुम महान हो। हे द्विष्टेश्ट, तुम्हारी महनता इतनी है कि तुम्हें और तुम्हारे परिवार को सदे ब्रह्म लोग ले जाने, ब्रह्म लोग से दिव्य विमान आ रहा है। मैं वहीं पर चुपचाप चुपा सब कुछ देख रहा था। जैसे ही दिव्य विमान अत्रिश्य हुआ, मैं पतलों पर बचे हुए सत्तु के अंज को खाने बिल से बाहर निकला। बचा हुए सत्तु खाते ही मेरा आधा शरीर सोने का हो गया। कि शूप है। कि शुप है। अज्यव मेर बच्वाद़ कि नख एक दो एक से जाओंग एक जाओंग एर एक तो एक जाता रही हुआएंग कि दो एक जाओंग कि नख एक जाओंग क्रिश्ना क्रिश्ना हरे क्रिश्ना हरे हरे सच्छी रानंदर उपाया विश्व पत्या दिहे त्रवे तापत्य विनाशाया श्री कृष्णाया वयम्महा शी प्रिष्ण को बिंद अधे मुरारे एनात्र नारायन वासुदे एनात्र नारे पिसे थत्य। हरे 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 अर्शो मेग यग्य के बाद युधिश्चिर को अपने दान धर्म पर अहंकार हो गया था उसका अहंकार तोड़ने के लिए भगवान शुरी कृष्ण ने अपनी लीला रचकर एक नेवले का आधा शरीर सोने का था नेवले ने पांडवों को एक दरित्र ब्राह्मन की कथा सुनाई वो ब्राह्मन कई दिनों से सपरिवार भूखा था उसने खेट से एक-एक दाना चुनकर बड़ी मुश्किल से अपने परिवार के लिए एक समय का भोजन तयार किया वो उस भोजन को खाने बैठा ही था कि एक भूखा अतिथी उसके द्वारे आया कई दिनों से भूखे ब्राह्मन ने अपना और अपने परिवार का सारा भोजन उस अतिथी को खिला कर उसे संतुष्ट किया उस दरिद्र ब्राहमन का दान कितना महान है यह सिध्ध करने समयम धर्म अतिथी के वेश में उसके पास आये थी तुम्हारा ये दान यज्ग्य ही है जिससे मैं संतोष्ट हूँ हे दुश्ष्रेश्ट तुम्हारी महनता इतनी है, कि तुम्हें और तुम्हारे परिवार को सदे ब्रह्म लोग ले जाने ब्रह्म लोग से दिव्य विमान आ रहा है मैं वहीं पर चुपचाप चुपा सब कुछ देख रहा था जैसे ही दिव्य विमान अद्रिश्य हुआ मैं पतलों पर बचे हुए सत्तु के अंज को खाने बिल से बाहर निकला बचा हुआ सत्तु खाते ही मेरा आधा शरीर सोने का हुए तब से मैं उस ब्राह्मन जैसा दान्वी ढूंड रहा हूँ परन्तु मुझे आज तक नहीं मिला आपका नाम तो बहुत है जब मैंने आपका नाम सुना कि युदिस्टर यग्य कर रहे हैं तो मैंने सोचा कि आज मेरा शरीर पूर्णता सोने का बन जाएगा परन्तु दुख की बात तो ये है कि आपको भी अहंकार है आप भी अहंकार के मारे यग्य कर रहे हैं आप दिखावा कर रहे हैं यहां भी मैं अपने शरीर को पूरा सोने का नहीं बना सका और इसी लिए मैं कहता हूँ कि आपका ये महा यग्य महान यग्य नहीं है प्रेविया केशव मैं तो यग्य का अर्थ ही भूल गया था मैं भूल गया था कि यग्य भक्ति का ही एक रूप होता है मैं भूल गया था कि यग्य करना अर्धात इश्वर की भक्ति करना है मैं ये भी भूल गया था कि भगवान को पाने के लिए तपस्या करनी पड़ती है मुझे अपने आंकार में ये भी याद नहीं रहा है कि भक्ति में समर्पन की भावना होती है केश्यू यह कि में काम क्रोध मत्सर आंकार आधिस अभी विकारों की आहुति दी जाती है कि इनका हवन किया जाता है कि परन्तु कि परन्तु मैं अपने आंकार के आधिन होकर अपने आपको इश्वर समझ बैठा था कि जबकि तुम मेरे सामने खड़ेते केश्यों कि अम मेरी इस भाएन कर भूल को एक नेवला ने आकर समझा दिया कि मैं तो कुछ भी नहीं हूँ और मेरा अहंकार जूटा है धर्मराज उस नेवले को भगवान श्री किष्ट ने तुम्हारे मारदर्शन के लिए भेजा था मैंने उससे बिंती की थी तुम्हारे अंकार को दूर करने की अच्छा ही हो अपितामा जो आपने अपने पोथे के भैगते ही उसके कान पकल कर खीच लिए कि अब मुझे होश आ गया है कि परन्तु पितामा कि मेरी समझ में यह नहीं आ रहा कि मुझसे इतनी बड़ी भेंकर भूल कैसे हो गई हे केशो मुझे शमा कर दो मुझे शमा कर दो केशो बड़े भीया अपनी भूल का ततकाल एहसास करना ही पश्चाताप का आरंभ है अंकार जैसे भेंकर शत्रों से आपको बचाना मेरा करता विथा हे कृष्णा तुम्हारी कृपा दर्ष्टी हम पर सदा अबनी रहे अब तुम्हें भागी रधी के किनारे वन में ताच्ष्री धृत्राष्ट माता गामधारी माता कुंती और काका विदुर से भी आशिरवाद लेना चाहिए जो आज्या प्रभू जो आज्या है है आईए, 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 पधरी प्रफुब, आईए यह है हमार आश्रम, आईए प्रफुब, आईए भग्मन वेद्वियास जीए, मातक कांधारी और मातक कांधारी और दिखाई नहीं दे रही हैं? हाँ, हम उनके दर्शनों के लिए बहुत व्याकुल हैं हाँ, हमारे व्याकुलता उन्हें देखकर हैं शान्त होगी कदाचित उन्हें देखकर तुम सबके मन और विया शांत हो जाएंगे परन्तु क्यों भागवन वो देखो राज मुकट जिस शीश पे था उस शीश पे कुंभु उठा के राज मुकट जिस शीश पे था कुंभ धरा जिस पे उस शीश पे राज्या भी शेक के कुंभ जले हैं ठोकर खाएं वो छाओं को तरसें जिनकी चाओं आने को पले हैं नियति के निर्णे कर्मों के लेख किसी से कभी टाले न टले हैं पति ब्रत धर्म निभाने को धृत राष्ट के संग आई गांधारी कुंती का त्याग महान के जिसने सेवा धर्म पे ममता वारी महलों में तिनके न तोड़े जिनोंने वो कुटिया वुहारे अचरज भारी छोबन मन में यू रहे वन में जैसे अतिसाधारन नारी शोबन मन में यू रहे वन में जैसे अतिसाधारन नारी ताचरी कौन? प्रडाम ताचरी हम पांड़ों जुदिस्थि सुखी भाव सुखी भाव प्रडाम ताचरी कौन द्रापदी सौभाज्यवती भाव सौभाज्यवती भाव यह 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 मैं क्या देख रहा हूं ताचरी जिनकी सेवा में दासियां और सेवक दिन रात लगे रहते थे आज वो स्वयम सेवक की भावती काम कर रहे हैं लाइए लाइए घड़ा मुझे दीजे नहीं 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 पुत्र जो स्वयम भगवान की सेवा में लग जाते हैं वो किसी से अपनी सेवा नहीं कराते हैं अपना काम स्वयम करते हैं प्रणाम भगवन प्रणाम मदुसूतन प्रणाम माताश्री अपनाम प्रणाम में लेकर आए हैं अच्छा क्या यहीं दिर्श्य देखने के लिए भ्राताश्री कर्ण ने हमें जिवनदान दिया था माताश्री आज आपको देखकर यह पता चला है कि अनात उस अनात में क्या अंतर होता है हे ताथ हे माताओं वो सभी पुन्यात्माई हैं जिने अपने माता पिता की छत्रचाय में रहने का सवभागी प्राप्त है हम तो दुर्भागी ठहरे माताश्री हम तो दुर्भागी ठहरे अब हम हस्तिनापुर नहीं जाएंगे यहीं रहे कर आपकी सेवा करेंगे मधिसुदन तुमी समझाओ इन्हें ताच्छरी के होते हुए मैं भला क्या समझाओं पुत्रों हम सांसारिक मोह के चक्रव्यू से छुटकारा पाने के लिए यहां आये हैं छेश जीवन ईश्वर की सेवा में बिताना चाहते हैं और तुम सभी हमें फिर से माया मोह के चक्रव्यू में भसाना चाहते हो नहीं ताच्छरी तो फिर यहां रहकर हमारी सेवा करने का विचार त्याग दो और हस्तिना पुर्जाकर राजा का धर्म निभाओ और प्रजा की सेवा करो जब आप सब लोग यहां कष्ट में रहेंगे हस्त ना पुर्टुक्या स्वर्ग में भी हमारा मन नहीं लगेगा हमें यहां कोई कष्ट नहीं है पुत्र हम यहां कुछल से हैं यहां के इस पवित्र वातावरण में हमें अपनी खोई हुई मन शांती प्राप्त हुई है और तपस्या के प्रभाव से हमारे तन और मन का ताब भी दूर हो गया है और तुम्हारे काकाश्री विदूर तो महान तपस्वी बन गए है काकाश्री विदूर हाँ पुत्र पनतु काकाश्री है कहाँ दिखाई नहीं दे रहें विदूर घोर तपस्या कर रहा है उसने अन और जलका भी त्याग किया है वो अब केवल वायु भक्षन करके ही जी रहा है केवल वायु भक्षन करके हावत से इसलिए वो बहुत निर्बल हो गया है वो अब बन में केवल एक ही स्थान पर अधिक समय तक नहीं रह सकता सदा सरवदा ब्रह्मन करता रहता है मैं काकाश्री को ढूम ने कालूगा मैं काकाश्री को अवस्य ढूम ने कालूगा अवस्य ढूम ने कालूगा काकाश्री काकाश्री का क yang है का का शे आखए का शेड़ निए काकाचिरी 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 कार चे जो को दो दो को दो को दो काका श्री रुक जाए अपने लागले के लिए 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 रु काकाष्री पेडाम काकाष्री हे महामते हे महाग्यानी अपनों से ही पिछड़ जाना क्या यही पांडवों के प्रारब्द में लिखाए युद्ध भूमी परमृत्य ने पौत्रों से पितामा तक ना जाने कितने ही रिष्टेदारों को हमारे हाथों से छेल लिया है और अब ताश्री और माताश्री भी हमसे दूर चले गए हर रंत आप हमसे दूर बर्चाईय का कश्रीक अकैकր के समझ नियम आघा कि आसज़ यह लाब मुझे देखकर मुझसे दूर क्यों भाग रही थे पोत्र, मैं तुमसे दूर नहीं भाग रहा था मैं जानता था कि तुम मुझे खोज नहीं सकोगे इसलिए मैं सुएम तुम्हारे सामने आ गया था और अपने पीछे लगा कर तुम्हें सबसे दूर यहां एकांत मिलाना चाहता था यह बहुत आवशक था पोत्र कौन सा आवश्यकार है काका शरी के जिसे आप आंत में और चाहता है पोत्र मैं अपना शरीर द्यागना चाहता हूँ को नहीं क कर दो हाँ पोत्र के परंट का करी 21 है आपकी चत्राई और आपकी बुद्धि के बिना मैं राज शासन कैसे चला पावानगा मुझे आपकी अविश्यक्ता है काकश्री आपकी बुद्धी और आपकी चत्राई की अवश्यक्ता है संसार में मेरा कारेख पूरा हो चुका है पोत्र मुझे अपना शरीर त्याग नहीं होगा नहीं काकश्री नहीं निराश मत हो पूत्र शरीर के त्यागने के बाद भी मैं तुम्हारा ही रहूगा हम दोनों एक ही है वद्स केवल हमारे शरीर अलग-अलग है पर तो हम दोनों की आत्मा एक ही है कि तुम नहीं जानते हम दोनों देवता यम धर्म के ही अंच है कि अधियों कि सब खुछ नाश्वान है हमारे शरीर भी नाश्वान है वाद सी दुष्टि इसलिए मैं इस चरीर का त्याग कर रहा हूं और मेरी आत्मा को तुम्हारी आत्मा में मिला कर एक रूप कर रहा हूं इस प्रकार मैं सदा ही तुम्हारे पास रहूंगा मरने के बाद भी सदा ही तुम्हारा मार्क दर्शन करता रहूंगा मेरी आत्मा और तुम्हारी आत्मा के इस विचित्र संगम को सबसे चुपाने के लिए ही मैं तुम्हें सबसे अलग धलग इस एकांत में लेकर आया हूं कि अत्र क्या तुम मेरी आत्मा को अपनी आत्मा में समाने के लिए तैयार हो कि मंद से भाय को निकाल कर मेरी आखों में निरंतर छाको यहां तक कि अपनी पलके तक ना छपकाना कि समझ गये ना तुम हां का कच्री तो फिर देखो मेरी आखों में देखों मेरी आखों में आखें डालकर देखते रहो पुत्र देखों मेरी आखों में कि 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 झाल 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 क्या विदूर ने प्राण त्याग दिये हैं हाथ आश्री उन्होंने अपने शरीक त्याग दिया इसा लग रहा है कि जीवन के अंतिन सत्य से अरफात अपनी मृत्यू से विदूर पहले ही से परिचित थे हाथ आश्री आपने बिल्कुल ठेक कहा। महात्मा विदूर महाग्यानी थे वो ये सब पहले से ही जानते थे क्योंकि वो साक्षात यम धर्म का अंश थे कुरक्षेत्र में होने वाले महायुद्य का परिणाम भी वो पहले से ही जानते थे इसलिए उन्होंने इस महायुद्य में भाग नहीं लिया क्योंकि इस महायुद्य में होने वाले भीशन संघार का आरोप वो अपने सर नहीं लेना चाहते थे हे मधुशुद्य कौर्वों और पांडवों के इस भीशन संहार का उत्तर दायत्व मुझ पर है और इस विचार के कारण मैं इस पवित्र आश्रम में भी चैन की नीन नहीं ले सकता रात रात भर जागता रहता हूँ मैं काश मैं विदुर की भांती पहले ही से इस युद्ध के परिनाम और अपनी होने वाली दशा को देख सकता तो मैं इस महाँ युद्ध को पहले ही लोक लेता पता नहीं पर लोक में मेरे पुत्र किस दशा में होंगे है वासुदेव है पितामा क्या मेरे पुत्र नर्क की आगनी का इन्धन बन गए है वे देव की नंदन यदि मेरे पुत्र नर्क के वासी बन गए होंगे तो उनका महा अपराधी मैं हूँ मेरे ही कारण ये महा युद्ध हुआ था मैंने ही उन्हें प्रोत्साहित किया था है पितामा उनके पापों का बोज मैं अपने सर पर लेना चाहूँगा यदि वो सब नर्क में होंगे तो मैं भी उनके साथ नर्क में ही रहना चाहूँगा पुत्र कोई दूसरों के पाप अपने सर नहीं ले सकता अगवान आप ही इसे समझाईए हाँ ताच्री कौरव अत्वा पांडों में कोई भी नर्क में नहीं है युद्ध भूमी में अपना रत भाहा कर सब ने अपने पने पाप थोड़ा ले हैं कि वो सब के सब स्वर्ग लोग के वासी बन गए हैं कि अज़ा है कि अज़ा हाँ पुत्र धित्राष्ट्र तुम्हारे पुत्र पौत्र जमाई अथ्वा रिष्टेदारों को स्वर्ग लोग की प्राप्ति हुई है उन सब की आत्माएं अब दिव्वे लोग का आनंद ले रही है दिव्वे लोग जहां न दुश्मनी है न प्रतिशोत की भावना है न द्वेश है न क्रोद केवल मित्रता है सब एक दूसरे से प्रेम करते हैं इसने करते हैं सब के सब एक दूसरे से दिव रिष्टों के धागों से जुड़े हुए हैं वहां पर विकारों के लिए कोई स्था नहीं ताच्री वासुदेव मन का बोज हलका हो रहा है यह सब सुनकर वासुदेव काशे दिव्य दृष्ट देखने को मिल जाए तो मैं भी अपने पुत्रों को देख सकूंगी उनसे मिल सकूंगी भगवन मैंने तो प्रतिग्यावश अपनी आँखों पर पट्टी बांध रखी है फिर भी मैं अपने पुत्रों को देखना चाहूंगी क्या मैं अपने पुत्रों को देख सकती हूं ऐसा हमारा भाग्य कहां है गांधारी हम कभी भविष्य में जाग नहीं सके दिव्य लोक में कैसे जाग सकते हैं भेवासुदेव तुम तो समस्त शिष्टियों के संचालक हो क्या तुम ताश्री और माता गांधारी के इच्छा के पूर्ति नहीं कर सकते हैं हम बेज दिव्य दृष्य को देखना चाहते हैं बड़े भीया आप सबके इच्छा पूर्ति भगवन वेद व्यास करेगे अपने महान तब सामर्थ से आपको ये उन सभी योद्धाओं के दश्यन कराएंगे जिनने युद्भूमी में दिव्य लोग प्राप्थ हुआ है इसका अर्थ हम सब अपने पुत्रों को देख सकेंगे अपने पुत्रों को नहीं उनकी दिव्य आत्माओं को पांचाली भगवन हम कब देख सकेंगे और कहां देख सकेंगे आज रात भागी रधी के किनारे चलिए आई है ब्रभूमा आई है आई है आपसा आउ पांचाली कि अपने पुत्रों की आत्माओं के दर्शन कर सकेंगे हां माताश्री परंतु हम अभागे हैं वासुदे मैं और गांधारी उन्हें कैसे देख सकेंगे मैं आप दोनों की व्याकुलता को समझ सकता है धी रज रखने दिव्य आत्माओं को देखने के लिए केवल तन की आँखें पर्यात नहीं है फिर भी आप दोनों वो दिविद्रिश्य देख सकेंगे भगवान वेद व्यास हर किसी को दिविद्रिश्टी पदान करेंगे दिविद्रिश्टी के कारण ताश्री धितराश्र और माता गांधारी भी सबी के साथ दिवियात्माओं के दर्शन कर सकेंगे को दिविद्रिश्य देख सकेंगा दिविद्रिश्य देख दो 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 circuits can दोनों दो को दो किसी दो दおお OK कर दो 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 भगवन मैं देख सकता हूँ मैं देख सकता हूँ भगवन मैं देख सकता हूँ वासुदेव मैं देख सकती हूँ मैं देख सकती हूँ कर देख सकता हूँ कर दो कर दो परता माहिए हमें देव्य दृष्टि को प्रदान होई है मैं दृष्टि दृष्टि थे वाण दुर लब दे शमान बैर है न द्वेश कोई कश्ट है न क्लेश सभी प्रेम के सरोवर में डुब की लगाते है चक्र व्यूह में भसा के जिसके लिए थे प्राण धुसी के गले में बाहि डाले चले आते है इर्शा भीना शत्रूता तो जीते जीके रोग है ये तन के निधन पे समाप्त हो जाते हैं पर लोग जाके जीव पर नहीं रहते हैं देद सारे अपने पराए के मिटाते हैं पर लोग करें रहते हैं में दिसके लिए आते हैं आते हैं तन के बदून है कर दो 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 कर महार्शी वेदव्यास के आश्रम में दृतराष्ट्र गांधारी और कुंती से मिलने के बाद पांडव द्रौपदी श्री कृष्ण के साथ हस्तिनापुर लोट आये थे समय हाथ में पकड़ी रेट की तरहा निकल रहा था एक दिन जिस वन में दृतराष्ट्र गांधारी कुंती तपस्या कर रहे थे उस वन को अचानक आग लग गए तब तीनों ने मृत्यू का स्वागत करने की सिद्धता करनी थी तीनों समाधी लगा कर बैठ गए थे और मृत्यू ने अग्मी का रूप लेकर उन पर आख्रमन किया नहीं तृतराष्ट्र गांधारी और कुंती के इस प्रकार देहांत होने से पांडव और द्रोपदी शोक ग्रस्त हो गये थे श्री कृष्ण ने शोक ग्रस्त पांडवों को दिलासा दिया उनका धीरज बंधाया जब पांडव आश्वस्त होकर राजबाट करने लगे द्वारी का वापस जाने की इच्छा व्यक्त की बड़े भीया अब मुझे समय गवाएं बिना द्वारी का जाना होगा कि अब ऐसे भी क्या शिक्रता है बात ही कुछ ऐसी है द्वारी का पर संकट के काली घटाएं जो चाने लगी है संकट की काली घटाएं हाँ पार्त ऐसा कौन सा संकट आ गया है किशो जिसके कारण मोचन भी चिंतेद हो गया है उस संकट का नाम है असुर राज वच्रनाब वच्रनाब महा शक्तिशाली परंत उतना ही दुराचारी और अधर्मी भी है वो और मेरे लिए उसने द्वारीका पर आक्रमन करने का संकल्प लिया है परंतु केशव दुरारीका के सुरक्षा के लिए दाओ भीया और प्रद्यूमन समर्थ है मैं जानता हूं बड़े भीया मुझे चिंता केवल दुरारीका के नहीं है परंतु इस बात के भी है कि ब्रेगुनंदन महार्शी उत्तंक मरो भूमी में मेरी प्रतिक्षा कर रहे ह है मुझे उनसे भी मिलने जाना हो गया महर्शी उत्तंक ये कौन है तुम उन्हें नहीं जानते महर्शी उत्तंक ने इतना तपोबल अरजित किया है कि वो अपने क्रोध मात्र से इस ब्रह्मांड को जला कर भस्म कर सकते हैं इसलिए उनके क्रोध से इस ब्रह्मांड को बचाने के लिए मेरा उनसे जाकर मिलना परम आवश्यक हो गया है बड़े भीया मुझे द्वारिका जाने की अनुमति दीजिए इसका अर्थ यह हुआ केशो कि तुम वास्तों में हमें छोड़कर जा रहे हो वासुदेव तुम हमारी जीवन में इतने राजबस गय हो कि तुम्हारे बिना हम एक दिन के जीवन की भी कलपना नहीं कर सकते हैं कि तुम्हारे वियोग हम कैसे सेहन कर पाएंगे है यागि सेहनी तुम तो जानती हो जहां योग है वहां वियोग भी तो है केशव तुम हमारे लिए संसार के सारे रिष्टों से बढ़कर हो हमें छोड़कर मत जाओ केशव इस प्रकार बार बार मोस ग्रस्थ होना यूँ भावक होना आसु बहाना तुम जैसे वीरों को शोब प्रश्थ होगा तो प्रजा का क्या होगा राज शासन का रत कौन चलाएगा और वैसे भी मेरा ये मानव शरीर तो नश्वर ही है इसे नश्ट होना ही है हम में से हर एक की आयू की सीमा निश्चित है कोई भी अमर नहीं है इसलिए कभी न कभी मृत्तु आगे पीछे हम सब को जुदा करी देगी कैश्व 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 ऐसा मत कहो मधुसूदन ऐसा मत कहो तुम हम सब की आत्मा हो कि यदि आत्मा ही हमारे शरीर को छोड़कर चले गई कि तो हम जीते जी मर जाएंगे तो हे वासुदेव तुम हमको छोड़कर मच्चा हमको छोड़कर मच्चा वासुदेव हमको छोड़कर मच्चा मच्चा वासुदेव मच्चा लगता है आप सब पितामा भीश्म के उपदेश को भोल गये हैं आप सबका अपने आप से अपने मन से अपनी भावनाओं से लड़ने का समय आ गया है और आप इसे टालने का प्रियास कर रहे हैं हे धर्मराज कामनाएं इच्छा और आसकती को जन्म देती हैं और आसकती दुखों को इसलिए ज्यानी विद्वान कामनाओं को दुखों का समस्त कारण मान कर उनका त्याग कर देते हैं बड़े भीया आप भी अपनी कामनाओं का त्याग कर दीजिए इस प्रकार आप आसकती रहित हो जाएंगे और आपके मन से ये मेरा है ये मेरा नहीं है इस प्रकार के दुण्द का अंत हो जाएगा और आपके द्रिष्टी अपने धर्म और अपने कर्तव पर केंद्रित रहेगी आप ये जान जाएंगे कि कामनाओं का निक्रे ही धर्म है मुक्ष का मूल है जब इस प्रकार आप अपने मन पर विजय प्राप्त कर लेंगे तो मुझसे बिचरने का विचार आपको चिंतित नहीं करेगा हाँ केशो कि तुम सत्त कह रहे हो कि सत्त कह रहे हो लगता है बड़े भीया अब भी आपने मुझे जाने के अनुमती नहीं दिये है तुम मेरी परिक्षा ले रहे हो मेरे अस्तित्व के अंदर जो युद्ध चल रहा है तुम मुझे उसमें विजय ही देखना चाहते हो ठीक है मदुसुदर मैं तुम्हें जाने के अनुमती दे रहा हूं अनुमती दे रहा हूं केशो परन्तु मैं तुम्हें यो जाने नहीं दूँगा हम सब तुम्हें पूरे आदर सदकार और सम्मान के साथ विदा करेंगे कृष्णा सम्मान के साथ यूष्णा आज Всेजे रहा हूं कर दोर दो घुड़ है कृष्ना कृष्णा, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, हरे हरे पसे से डानन्द रूपाय, विश्वत पत्यादि हेत्वे, तापत्य विनम्टाय, जी कृष्णा, वयंननन्माह, श्लीच कुष्णो विंदरे मुरबए एनातना याण वासुदे राधेल किष्ण राधेल ख्रीष्ण राधेल किष्ण राधेल कि अख्रीष्णा राधेला अब मुझे समय गवाएं बिना द्वारी का जना होगा किश्व अब ऐसे भी क्या शिखरता है बात ही कुछ ऐसी है द्वारी का पर संकट के काली घटाएं जो चाने लगी है संकट के काली घटाएं हाँ पार्थ ऐसा कौन सा संकटा गया है किश्व जिसके कारण मोचन भी चिंतित हो गये हैं उस संकट का नाम है असुर राज वच्रनाब वच्रनाब वच्रपुर नगरी का राजा महाशक्तिशाली परंत उतना ही दुराचारी और अधर्मी भी है वो और मेरे लिए उसने द्वारिका पर आक्रमन करने का संकल्क लिया है कृष्ण वो ग्वाला सुन लिया सेनापती विष्भान वारा गुपचर क्या कह रहा है वासुर इश्वर वासुदेव श्रीक्रिश्ण मत कहो उस वाले को वासुदेव मत कहो उसे श्रीक्रिश्ण उसे आदर से संभोधित करने की कोई या शक्ता नहीं शमा करें असुरेश्वर गल्ती हो गई ऐसी गल्ती पिर कभी न करना कृष्ट हमारा शत्रू है और शत्रू का आदर करना असुरू का अपमान है जाओ गुप्तचर हसनपूर जाओ और हमें इस ग्वाले क्रिष्ट के बारे में हर पल हर दिन का समझा निरंतर भेशते रहो जो आगिया सुरेश्वर जेना पती प्रिश्वान हमारे कुप्तचर की अनुसार वो ग्वाला क्रिष्ट अब भी हस्तना पूर्वे ही है दौरिका में नहीं सुरेश्वर वो ग्वाला धर्म अधर्म का पाठ सारे संसार को पढ़ाता आया है परन्तु अब समय आ गया है कि हम से उसी की भाषा में धर्म का यहीं पाठ पढ़ाएं हमारे हाथ एक सुनेरा अफसर लगा है कृष्ट को अफसरों का धर्म और अधर्म समझाने का सेना पती विरिश्भान उस ग्वाले कृष्ट ने बांडों की साहिता करके गौरों का संपूर विनाश कर दिया है गौरों के पक्ष से युद करने वाले हमारे असुर मित्रों की दिर्मम भत्या की है युद शुरू होने से पहले बर्बरिक को भी धोके से मार डाला था उस ग्वाले में और इस प्रकार खुलम खुला चल कपट और धोके से काम लेने वाला धर्म की पता का लेराता फिर रहा है अब प्रिश्भान मैं उस चलिये से औरों की विनाश और मेरे मित्र दुर्योधन तदा मेरे असुर मित्रों के वाद का फर्दिशा उटलूंगा आख करमन करूंगा तब तो असुरेश्वर तोरिका पर आख करमन करने का इस नहरा आउसर है तोरिका ही क्यों अस्तिन पर क् इसलिए असुरेश्वर कि क्रिश्ण की अनुकस्तिती में दौरिका के सेना हमारे सेना का आगे नहीं ठेर पाएगी तो फिर सेना पती हम दौरिका पर उसी समय आक्रमन करेंगे जब क्रिश्ण महां उपस्तित नहीं होगा जब क्रिश्ण हस्तिनापूर से दौरिका के लिए चल पड़ेगा और रास्ते में होगा हम दौरिका पर आक्रमन करके उसकी धच्यां उड़ा देंगे इसी पजा देंगे फिर क्रिश्ण को रास्ते में ही अकेले में खेर कर उसका सर उड़ा देंगे और क्रिश्ट जिसे अधर्म कहताया है उसे अधर्म का राज पृति लोग पर स्थापित करेंगे क्रिश्न मुरारी की वासु देव श्री क्रिश्न की क्रिश्न मुरारी की वासु देव श्री क्रिश्न की क्रिश्न मुरारी की वासु देव श्री क्रिश्न की क्रिश्न मुरारी की कर दो कर दो कर दो कर दो मैं यह भी भूल गया था कि भगवान को पाने के लिए तपस्या करनी परती है कुझे अपने आंकार में ये भी याद नहीं रहा कि भगती में समर्पन की भावना होती है केशव परन्तु परन्तु मैं अपने आंकार के आधीन होकर अपने आपको इश्वर समझ बैठा जबकि तुम मेरे सामने खड़ते केशव अम मेरी इस भावन कर भूल को एक नेवला ने आकर समझा दिया मैं तो कुछ भी नहीं हूं झाल मैं बाव मैं बाव मैं बाव मैं नहीं हूं मैं परन्तु मैं वर तुम सब्सक्राइब विष्ना रावीमार कृष्न एख व थो Сबसीन एक और फक शाह्न आप कर दोशाए जे वाइ कृष्न एओ च्रीष्न, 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 च्रेष्न, च्रीष्न, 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 च् किष्ड चाह्ड तारी किष्ड थेश्ड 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 दूख शब शब हारी अच्छा अब मेरे हाथ में शासर नहीं है ना ही मैं रख पर हूं ना ही मैं लड़ रहा हूं युद्ध करने का विचार है जो वीर मन से भी नारायन अस्त्र से युद्ध करने का विचार भी रखता ना रेम वात DAN ना रान अस्त्र से करने का विचार अपने मंसे निकाल देजे और अनन्य भाव से उसकी शान मचाईए नारायन अस्तर स्वहिम चांद हो जाएगा अस्तर स्वहिम चांद हो जाएगा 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 हो ज लेज़ झाल कर दो कर दो कर दो कर दो है रक्त के तू है लंब कर प्रकट हो प्रकट हो प्रकट हो ऐ असुरेश्वर वज्रनाव उमें प्रकट होने का आवान करता हूं प्रकट हो प्रकट हो ए लमकर रक्त केतो प्रकटो प्राम असुरेश्वर विजयी भव अवशे ही विजयी होंगे बताई ये सुरेश्वर आपके किस शत्रु का विनाश करके इस रक्त केतो को विजयी प्राप्त करना है ए सुरेश्वर आपके भख इस लमकर्ण के कानों को अभी से आपके शत्रु की हाहाकार और आपकी जैजेकार सुनाई दे रही है पताई ये सुरेश्वर आपके किस शत्रु को भाया के चाल में भास कर आपके चल्णों में डालना है मेरे भक्त असरो तुमें असरो का परमशत्रो कृष्ट का विनाश करना है ये हमारा सुभाग्य है कि जो हमें ऐसा हटा-कटा शिकार करने को मिल रहा है दुप्त चर्सिये संदेश प्राप्त हुआ है कि कृष्ट अस्तिनापूर से द्वार का के लिए किसी भी पल अस्तिनापूर से चल पड़ेगा उसे द्वारी का नहीं पहुंचना चाहिए यही चाहते है ना आप सुरेश्वर वो द्वारी का नहीं पहुंचेगा असुरेश्वर हम उसे द्वारी का नहीं यह मोग पहुंचाएंगे पुचाओ और विजई पता का लह बाते हुए वापस लाटाओ जो आपिया असुरेश्वर हाँ प्रणाम, आईए दादी माँ, आईए, पदारिये आईए, आईए दादी माँ, पदारिये आईए दादी माँ, आईए, पदारिये पेशे दादी माँ दादी मा, लोग आपको नेत्रहीन समझते हैं, क्योंकि आप अपने चर्म चक्षों से देख नहीं सकती, पर मैं जानता हूँ कि आपको दिव्य दृष्ट्री प्राप्त है, जिसके द्वारा आप संसार के किसी भी स्थान की घटनाओं को देख सकती हैं, चाये उन घटनाओं का संबंद भूतकाल से हो, या भविश्य से हो, या वरतमान से हो, पुत्र, तुमने मेरी इस तीसरी आँख का सदा लाव उठाया है, कहो वत्स, इस समय तुम मेरी दिव्य दृष्टी से क्या देखना चाहते हो, दादी मा, आप मुझे बताइए, कि इस समय वो ग्वाला कृष्ण क्या कर रहा है, वत्स, तुम श्री कृष्ण को पूछ रहे हो, हाँ, वही माखन चोर ग्वाला कृष्ण हो, तुम नादान हो, मूरक हो, जो तुम श्री कृष्ण का नाम भी आदर से नहीं ले रहे हो, मेरे लिए तो श्री कृष्ण भागवान है परन्तु तुम उन्हें भागवान नहीं मानोगे काश ऐसा होता तो असुरों का कल्यान हो जाता वासु देव शेरी krishniki वासु देव शेरी krishniki जल्दी बताओ दादिमा, इस समय आप क्या देख रही हैं? मैं श्री कृष्न को देख रही हूँ, व्रजनाब। क्रिष्न को? क्या कर रहा है ग्वाला इस समय? वच्स, इस समय देव की पुत्र श्री कृष्न द्वारी का जाने निकले हैं। यह उसकी अंतिम यात्रा होगी दादिमा, अंतिम यात्रा होगी। यह तुम्हारा भ्रम है पुत्र, मैं तुम्हें भविश्य बता सकते थी। परन्तु मैं होनी के रास्ते का रोडा बनना नहीं चाहती। अब देखना दादिमा, वो ग्वाला कैसे मेरे अस्रों के जाल में फसकर फड़ फड़ाएगा। हाँ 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 हुआ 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 हुआ! कि अजें कि मुआ, मुआ, आकलिया warto हे महाभाव, देव की माता, मामा शरी वसुदेव, और दाव भाईय से हमारा प्रिडाम कहना, अवश्य बड़े भीया हे केशव, हम सब भाउत्ता के मारे प्राणी, बहच जाते हैं, अपरे मार्क से भटक जाते हैं, हमें सदाहे तुम्हारे मार्क दर्शन की अवश्यक्ता रहेगी मैं संसार में कहीं भी रहूँ, मेरा मन तुम सब के साथ ही रहेगा चला साथी क्रिष्ट की अंतिम्यात्रा शुरू हो चुकी है, दादी मा, क्रिष्ट की अंतिम्यात्रा शुरू हो चुकी है दादी मा, अपनी डिव्य दृष्टी से भविष्य में जाखकर मुझे बताइए, क्या होने वाला है बताइए ना दादी मा, बताइए, क्या होने वाला है बार बार भविश्य के दरपड में अपने भागे के रेखाओं को देखना ठेक नहीं है वत्स व्रजनाथ इससे अनर्थ होगा हाँ वत्स अनर्थ होगा अनर्थ अन्याय अध्याचार अनीती अधर्म और अनर्थ इनी फाज मूल तत्तों से तो असुरों का निर्मार हुआ है यह अनर्थ होगा तो अच्छा ही है पताईए दादिवा पताईए कि रक्त केतू और लंब कर इनके द्वारा क्रिष्ट का कैसा विराश होने वाला है पताईए हमें क्रिष्ट का भविष्य पताईए क्या हुआ था दिमा क्या हुआ वाच भयंकर विनाश के संकेत मिल रहे हैं भयंकर विनाश के अज़ा प्रजनाब मुझे तो केवल विनाश ही दिखाई दे रहा है केवल विनाश वह तो होने ही वाला है जब ये वच्जनाब द्वारीका पर अक्रमन करेगा जर्ट को वि्राश से कोई नहीं बचा सकेगा मैं द्वारीका की नहीं तुम्हारी नगरी ब्रजपूर की बात कर रही हूं मैंने प्रजपूर को बविश्य में संपूर्ण रूप से द्वास्त होते देखा है वज्सु नहीं दादीमा यह नहीं हो सकता प्रजनाप यही होने वाला है इसलिए वज्स तुम्षी कृष्ण से दुश्मनी मोल ना लो दादीमा असुर राज वज्ञनाप को एक वहले से डरने का पाठ सिखा रही है श्री कृष्ण भगवान है दादीमा वो भगवान नहीं जादूगार है जादूगार व्रजनाप सत्य को पहचानो और उसे मानो सत्य को कोई मिटा नहीं सकता इसे मिटाने के प्रयास में लोग स्वयम मिट जाते हैं मैंने यही बात तुम्हारे पिता से भी कही थी परंद उन्होंने मेरी बात ठोकर से उड़ा दी थी परिनाम क्या हुआ वच्स तुम्हारे पिता स्वयम मिट गए व्रजनाप क्या तुम भी अपने पिता की भाती विनाश के रास्ते पर पग रखना चाहते हों दादे माव यदि भविष्य के दरपण में आप मुझे मेरी मृत्यू का दिश्य दिखाकर दराना चाहती आए तो यह आपकी भूल है व्रजनाब तुम्हें अपनी चिंता नहीं है पर अपने परिवार की तो सोचो तुम्हारी एक पत्नी है और एक सुंदर बेटी भी है प्रभावती जिसका विवा भी तुम्हें करना है वच्स वच्स व्रजनाब भगवान से न इर्शा की जाती है न शत्रुता भगवान की तो केवल भक्ती ही की जाती है वच्स भगवान को अपना मित्र माता पिता और भ्राता माना जाता है बस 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 करो ददीमा मैं आप से क्रिष्ट की प्रभुदा का वर्रन और नहीं सुनना चाहता मैं क्रिष्ट को मिटाकर सारी दुनिया को दिखा दूगा कि वो भगवान नहीं डौंगी है डौंगी वच्स व्रजनाब भविश्य जानने के बाद भी उसे अंदेखा करना म कुर्क ता है हाहा हाई हाई एक और अपकतो बना करिष्न हमाराश्य कार हाई लाम करना यी ही तो हकलाई है अच्छा अवसर है इसे गवाना नहीं चाहिए हारत के दूर तुए कर्ष्ट उठाने की कोई आउशक्ता नहीं है मैं मैं अकेले ही कृष्ण कहो यम लोग में पहुंचा सकता हूँ हाई लामकर्ण के भूल मत करना हम दोनों मिलकर कृष्ण से युद्ध कर सकते हैं क्या तुम नहीं जानते कि कृष्ण मायाओी है ठो क्या हुआ हम भी तो मायाओी है हम अपनी माया से उसे प्रमित कर देंगे और माया के चाल में भशे विश्गार का वद्गर्म आसान हो जाएगा रुक जाओ मायाओी कृष्ण हो प्रसूंपे नोग जाओ हम तुम्हारे प्रालों की भेट असुरेश्वर वज्रनाव को प्रस्तूत करेंगे चलो रख के दूद चलो थे स्ट। और बालों के दो रहा है को प्रस्तूत करेंगे झाल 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 आप ऑज्ञान रूपी अंधिकार को मिटाने वाले सूर्य हैं आप को मेरा प्रणाब आप संपूर्ण वेधों के एक मात्र वेत तत्व हैं संपूर्ण देवता आप ही के स्वरूप है आपको मेरा शत शत प्रणाम आपको मेरा प्रणाम हे मार्शी मेरा दर्शन कभी विर्थ नहीं जाता आप मुझसे कोई वर्मानी है हे महातेजस्वी पुरुशोतम श्री कृष्ण आपके इस दिव्य विशुरूप का जो मैं दर्शन कर रहा हूं यहीं मेरे लिए आपकी और से बहुत बड़ा वर्दान है प्रभू बहुत बड़ा वर्दान है प्रभू हे मुनिवल मेरा दर्शन अमोग है आपको अवश्य मुझसे कोई वर्मांगना चाहिए मागे मुनिवल हे पुरार पुरुष युदि आप वर्मांगना मेरा आशक करतव्य समझते हैं तो प्रभू मैं चाहता हूं कि मुझे इस इस मरू भूमी में जहां जल दुरलब है यह थेश्च जल प्राप्थ हो तथास तू हे प्रगुनंदम जब आपको जल के इच्छा हो तब आप मेरा स्मरन कीजी आपको तद काल ही जल प्राप्थ हो जाएगा मैं अनुग्रहत हो गया हूं प्रभू मैं अनुग्रहत हो गया हूं प्रभू कर दो कर दो कर दो है भारगा उत्तंक अब मुझे द्वारी का जाने की आज्या दीजिए जैसी आपकी इच्छा प्रभू कर दो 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 झाल झाल इस मरुभूमी में अब पाने कहां मिलेगा पर पाने का लुभूमी में यूभूमी में अब चुछुछुछुछुई रवाभ तार्यां मुभूमी मुभूमी मैं यूजुछुछुदुछुछुछुछु यह प्रभू यह आपकी कैसी लीला है प्रभू आप ही ने तो मुझे वर्दान दिया था कि जब भी मुझे जल ग्रहण करने की इच्छा होगी मुझे इस मरो भूमी में ददकाल चल प्राप्त होगा लतु यह तो जल की एक बूम भी दिखाई नहीं दे रही है कुषा के लिखुछ क्यास के कारण। मेरा गला शुष्क हो रहा है प्रभू ए narrow primal की जये मुझे पर कृपा की जये प्रभू कृपा की प्रणाम भगवन आज्या किजिये प्रभु हे देवींद्र महातपस्वी महर्शी उत्तंक को जो मरू भूमी में कठोर तपस्या कर रहे हैं उन्हें प्यास लगी है उनका गला शुश्क हो गया है मैंने उन्हें वर दिया है कि जब भी वो पानी की इच्छा करेंगे उन्हें पानी तदकाल प्राप्त होगा हे विश्वनायक हे दयासागर आपकी आग्या हो तो मैं इसी समय वरूम दे को आदेश देकर बरू भूमी में पानी की वर्शा करवाता हूँ देवेंद्र महारशी उत्तंक महात्मा है लोग कल्यान के लिए तपस्या कर रहे हैं उन्होंने जो वर्दान मुझसे मांगा है उसमें भी उन्होंने प्रजा का कल्यान ही देखा है स्वार्थी मनुष्यों से भरे इस प्रत्वी लोग पर निस स्वार्थ की प्रतिमा महारशी उत्तंक को मैं प्रत्वी लोग वासियों के लिए प्रिणना का स्रोध बनाना चाहता हूँ इसलिए मैं महार्शी उत्तंक को पानी के बदले अम्रित पिला कर उनका मान करना चाहता हूँ इसी कारण मैंने तुम्हें बुला लिया है देवेंद्र तुम स्वयम जाकर भ्रेगुनंदन उत्तंक को अम्रित प्रदान करो मैं जानता हूँ देवेंद्र कि मनुष को अम्रित पिलाना उचित नहीं है परन्तो महार्शी उत्तंक कोई सामानि मनुष नहीं है फिर भी वो अम्रित का वरदान पाने अमर हो जाने के योग हैं या नहीं इसकी परिक्षा तुम अपने आप ले सकते हो ठीक है प्रभू यदि भ्रिगो नंदन महात्मा उत्तंक को अम्रित देना आवश्यक है तो मैं इसी समय जाकर चांडाल का रूप धारन करके उनसे मिलता हूँ और उन्हें अम्रित प्रदान करता हूँ आज्या दीजे प्रभू अब चांडाल का रूप धारन करके मैं महर्शी उत्तंक की परिक्षा लूंगा हुआ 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 है है प्रभू है द्वारी का अधेश कि आप इन्हें तो कहा था कि जब मुझे प्यास लगेगी तो इस मरू भूमी में जल मिलेगा है परन तु अब तक यहां कहीं जल दिखाई नहीं दे रहा है क्रिपा करें प्रभू अपने वर्दान की लाज रखें प्रभू प्रभू प्रणाम महर्शी आइश मान भवा मैं आपके दर्शन से धन्य हो गया महर्शी धन्य हो गया इस मरू भूमी में पानी नहीं बरसता आग बरसती है आग बार बार प्यास लगती है इसलिए मैं अपने साथ पानी अवश्य रखता हूं आपको भी प्यास लगी है ना भिर्गु नंदन नहीं लीजिए आप यह पानी गरहन कीजिए लीजिए पानी पीकर अपनी प्यास बुझाए रिशिश रेष्ट लीजिए यह आपने क्या किया प्रभू यह क्या कर दिया मेरी प्यास बुझाने के लिए एक चांडाल को भेज दिया लीजिए ना महर्शी नहीं प्रभू प्रभू यह आपने मुझे वर्दान दिया है यह शाप यह जल अतिंत मधूर है महर्शी एक चांडाल का सपर्श होने से जन मधूर कैसे रहेगा और पवित्र भी तुम्हारे कानड तो चल आप पवित्र हो गया है चांडाल लीजिए महर्शी संकोच मत कीजिए आपको प्यास से तड़ता देखकर मुझे आप पर बड़ी तया आ रही है और मुझे तुम पर क्रोध आ रहा है क्रोध महर्शी वो जो कहते हैं ना दूपते को तिनकेगा सहारा यदि अंधे को मिल जाए तो एक आख भी बहुत होती है और प्यास से सूप कर काटा हुई जीव को पानी की एक बून भी मिल जाए तो अमरित सागर के बराबर होती है लीजे महर्शी पानी पीकर अपनी प्यास बुझाईये और चल का निरमान करने वाले इश्वर का धनेवाद कीजी मैं तुम्हारे हाथों से पानि तो ग्या अम्बित भी नहीं सकता आप आनी नहीं पईेंगे नहीं क्या हो कि तुम चांडाल हो चांडाल मैं तो मनुश्य के नाते संकट में फसे मनुश्य की साहईता करना चाहता था एक मानव और दूसरे मानो में कोई भेदभाव नहीं होता पर आप जैसा महर्शी भी ऐसा समझता है तो कदाचित मैं ही भूल कर रहा हूँ अच्छा जैसे आप की अज्छा जैसे आप क्या ग्या अरे यह क्या वो वो चांडाल कहां लुप्त हो गया यह यह कैसे हो गया क्या वो मेरी आखों का धोखा था नहीं नहीं वो धोखा नहीं था तो फिर वो था कौन साधारन मनुष तो अचानक न सामने आते हैं न यह तुरन लुप्त हो जाते हैं मैंने उसके हाथों से पानी पीने से मना करके कहीं कोई भूल तो नहीं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि प्रभु ने मेरी परिच्छा लेने के लिए चांडाल के रूप में किसी देवता को भेजा था हुआ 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 है है प्रभु है अनाथों के नाथ है करुणा निधान है है दयाधन मैं मनुष्य गलित्यों का पुतला हुआ है इतनी तपस्या करने के बाद भी मेरे मन में उच नीच का भेजभाव नहीं मिटा तो फिर मेरी तपस्या किस काम की इस प्रकार तो मेरी जीवन संपति ही नश्ठ हो गई प्रभु मैंने एक मानों और दूसरे मानों में भेजभाव करके इश्वर का अपमान किया है एक रिशी के हाथों इश्वर का अपमान हो जाए तो उसे चीवित रहने का अधिकार नहीं रहता बिल्कुल नहीं रहता प्रभु अब मैं जीना नहीं चाहता प्रभु जीना नहीं चाहता इसी मरू भूमी में योगबल से मैं अपने प्राण त्याक कर रहा हूं प्रभु अपने प्राण त्याक कर रहा हूं लुख जाई भैकुनन दन् आप अपने प्राणों का यूंत्याग नहीं कर सकते क्योंकि आपके प्राणों पर आपका अधिकार नहीं है हाँ प्रगनंदन आपके प्राणों पर प्रित्वी लोग वासियों का अधिकार है समाज का अधिकार है क्योंकि आप महात्मा है महायुद में महासंगार होने के बाद जिस नव समाज की निर्मिती की जाएगी उसे योगी मार्ग दर्शन करने का उत्रदायत आप पर है पांडों के जो वंचज पांडों के बाद राज-शासन का रथ चलाएंगे उन्हें धर्म का ज्यान देना और धर्म मार्ग का दर्शन कराना आप ही का उत्तरदायत है हे महात्मन आपका कारे अब तक पूरा नहीं हुआ है फिर आप अपने प्राणों का त्यार कैसे कर सकते हैं जिस पर आपका कोई अधिकार ही नहीं है है प्रभु कि आप मुझे अधा लृष्ष कि अपने इस तुछ भक्त का गोरों बढ़ारे ना तुम्हें आपके इस गोरों का अधिकारी हूं और नहीं में महात्मा हूं कि प्रभु कि यदि में महात्मा होता तो आपकी प्रभूता जान लेता और जो एक माना और दूसरे मानों के बीच भेद भाव नहीं रखती मैं ये कभी नहीं भूलता कि आप ही ने श्री रामा अवतार में शबरी के जूठे बेर खाये थे यदि मैं सचमुच महात्मा होता तो आपने मेरे इच्छा पूर्ती के लिए जो जल चांडाल के द्वारा भेजा था उसे कभी न जुक राता मुझे अपनी इस भूल का दंड अवश्य मिलना चाहिए अवश्य मिलना चाहिए प्रभू हे महाष्य आपने जिसे पानी समझा था वो पानी नहीं, अमरित था हाँ दुझ स्रेष्ट अमरित अर्ठात, मुझे मेरे केये का दंड मिल गया मेरे अज्यान ने मुझे इश्वर के प्रदान किये हुए अमृत तो कभी प्रदान नहीं किया जाता यह फिर भी आपकी योगिता जानागर ने आप को अमृत प्रदान करना चाहता क्योंकि आप जैसा महान तपस्वी महां घ्ञानी और धर्मात्मा की तो इस संसार को सदा ही आविशक्ता रहेगी। इसलिए आपने पानी मांगा था और मैंने अम्रित भेजा था। मेरा दुर्भाग्या प्रभू, मेरा दुर्भाग्या कि मैंने प्रभू की कृपा को अंजाने में ठुकरा दिया। हे महात्मन, मैंने जो अर्जुन से कहा था, वही आपसे कह रहा हूं। क्रोधात भवती सम्मोहा, सम्मोहात स्मृती विभ्धन, स्मृती भंचाद बुद्धिनाशो, बुद्धिनाशाद पिनश्यती। अर्थात क्रोध से अत्यंत मूड भाव, उत्पन हो जाते हैं। मूड भाव से स्मृती भंचाटा है, स्मृती भंचादायों हो जाने से बुद्धि अर्थात शक्ति का नाश हो जाता है। और जिस व्यक्त की बुद्धी का नाश हो जाता है, वो मनुष अपने स्तर से गिर जाता है। ये करुणा निधान, आपके दिव्य दर्शन से मेरे मन की प्यास भुज गई है प्रभू। अब यो तंक क्रोध को अपने आप पर कभी विजय पाने नहीं देगा प्रभू। कभी विजय पाने नहीं देगा। हे भारगव। मैंने आपको जो जल प्राप्ति का वर्दान दिया है। उसका लाब आप सदा ही उठाते रहेंगे। जब भे आपको प्यास लगेगी और आपके पास पानी नहीं होगा। तो इस मरुक प्रदेश में घनेरे बादल प्रकट होंगे। जो आपको जल प्रदान करेंगे। ये मेग बादल उत्तंक मेग के नाम से विख्यात होंगे। असुरेश्वर वज्रनाव की जए। असुरेश्वर वज्रनाव की जए। मेरे शूर सेनानियों और वीर सैनिकों आपके बाहुबल और शौर्य पर आज तक मैंने अपने शत्रियों को अपने सामने नाक रगड़ने पर विवश्च किया है। हमारी सेना के घोड़ों की टापों को सुनकर चत्रु भागते दिखाई देते हैं। मेरे नाम से वास्तव में आपकी धाग बैटी है। चत्रों के रिदे में आपका भय। और मू में मेरी जैजेकार होती है। मेरे शूर वीरों सथ्य यही है कि शत्रु के लिए आप ही जीवन दाता है और आप दे मृत्यु दाता है। फिर आप उस ग्वाले कृष्ट के लिए क्या बनना चाहेंगे जीवन दाता या मृत्यु दाता। आप जैसे बल्वान और शौरेशाली वीर जब किसी धर्ती पर कदम रखते हैं तो आप की हो जाती है और जब आप द्वारिका में कदम रखेंगे तो आप जानते हैं तब क्या होगा हाँ असुरेश्वर द्वारिका हमारी हो जाएगी द्वारिका हमारी हो जाएगी हम द्वारी का को अपने कत्भों करे रां ऐंगे उब लगता है कि मैंने ग्वाले क्रिश्ट पर मुझे प्राप कर ली है बजए प्राप कर ली है हमारी तलवार है यादमों के रक्स इसमान करने के लिए व्याकुल हो रही है आप हमें केवल आदेश दे तो हम ឪंधवर कामे केवल खुन की नदिया बाहतेंगी आप सब के बनो से हीत तो मैं द्वारिका पर आक्रमन करने जा रहा हूं मैं जानता हूं से नानियों आपकी तल्वार का प्रहार सेन करने की शमता किसी मिशत्रु में नहीं है फिर वो कृष्ट वो बंसिधर आपकी तल्वार का प्रहार कैसे सह सकेगा बासुरी बजाने वाला कभी को युद्ध जीत पाया है भला कि कृष्ट और बल्राम की जोड़ी भी बड़ी विचित्र है एक कशस्त्र बासुरी है दूसरे का हल यह दोनों आप से कैसे सामना कर पाएंगे सेनान्यों सैनिकों द्वारिका पर विजय पाना और उस ग्वाले का असित्तु मिता देना यहीं मेरे जीवन का अंतिमुद्देश्य है इसलिए मैं आपको द्वारिका पर आक्रवन करने की तैयारिया करने का अधेश देता हूं तैयारिया पूरी होते ही हम द्वारिका पर आक्रवन करेंगे हम द्वारिका पर आक्रवन करेंगे अध्रेश और वजय नाप की प्रभू द्वारिका में नहीं है तो ऐसा लग रहा है जैसे यह मराज नहीं द्वारिका और द्वारिका वासियों के प्राण ही शरीर से कीच लिये हूं कितनी दिन हुए मुरली मनहुर की बासुरी से मनभावन सुरही नहीं सुने कितनी दिन हुए यह मुरली मनहीं वास यह रखन हुए हुआ हुआ है प्रभु आप प्रणाम प्रभु देवी रुक्मनी आज याद आई है आपको मेरी आपकी याद तो मुझे सदा ही आती थी यदी याद आती थी तो इतने दिनों आप मुझे से दूर क्यों रहे आपके बिना मेरे लिए हर पल एक युक के बराबर था अब आपकी दर्शिन हो गए ऐसा लगता है मनों बेजान शरीर में जान आ गई हो लेक्या प्रभु मेरी ये दशा देखकर आपको दया नहीं हसी आ रही है देवी आपको किसी साधान मनुष की भाति भावनाओं के भवर में यूँ चक्कर नहीं खाना चाहिए भावना मनुष का आभूशन है देवी देवताओं को शोभा नहीं देता मैं पांचाली द्रौपती का मोहित हो जाना विकारों से ग्रस्थ हो जाना तो समझ सकता हूँ परन्तो आपका नहीं कदाचित आप भूल गई है कि आप स्वयम कौन है देवी भावना से कर्तव श्रेष्ठ है धर्म श्रेष्ठ है तनिक सोचिए यदि मैं भी आपके भावति विकारों के आधीन होकर अपना कर्तव अपना धर्म सब कुछ भूल गया होता तो क्या होता देवी अनर्थ महा भहन कर अनर्थ हो जाता इस स्रिष्ठी पर अन्याय, असत्य, अनीति और अत्याचार इनका सामराज इस्थापित हो जाता देवी सुख और एश्वर की लालसा के कारण धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष जीवन के इन चार पुर्शार्थों की परिभाशा ही बदल जाती अर्थ और काम इनके भ्रेष्ट संगम के कारण प्राप्त होने वाले वैभाव, एश्वर यही मोक्ष है और उसके लिए किया गया आचरण यही धर्म है ऐसा वाना जाता था इस फ्रेष्ट आचरण को दुर्योधन शक्नियादी अधर्मी प्रतिष्ठा दे रहे थे और इसलिए संपूर्ण भारत वर्ष में भ्रेष्ट आचरण के प्रतिष्ठित होने का भै निर्मान हो गया था इस भै का नाश कराने और धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष इस जीवन के मोल पुर्शार्थ को फिर से उद्य कराने के लिए कौर्वों का अस्त और कौर्वों का विनाश परम आश्यक हो गया था तेवी इस महायुद की गूंज कल पांत तक गूंजती रहेगी क्योंकि इस महायुद ने प्रमानित कर दिया है धर्मो रक्षती राक्षिता अर्थात धर्मी रक्षा करता है तब ही प्राणी सन्रक्षत हो सकता है पांडवों के माध्यम से मैंने अधर्मियों का संगहार किया है देवी अम मेरा अवतार कारे पूर्ण होने को आया है पित्वी से विदा लेने का समय अब छीकरी आ जाएगा और आप मुझ पर अभीरोश्थ थे बहुता है नहीं प्रभू मुझ से भूल होगे एक उचिक्षमा करतीची प्रभू मुचिक्षमा करतीची प्रभू प्रभू क्हा है आप कहा चलेगे प्रभू करे अका बोज्या है कर गलाőग दशार क्रेजिए करे haft विष्माव fac प्neको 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 प्neek किस्ना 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 हरे किष्णा हरे हरे कि आनंदर उपाया हरे विश्व पत्या धिहे तवे तापच्य विनाशाया जी क्रिष्णा व्यंद्व महा क्रिष्ण को विंदरे मुरारे एनात नारायन वासुदे कर दिए wanna सुष्ण को विए खिए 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 खिए... दोर का देश दिलिक्रिष्निकी जए प्रणाव प्रभू देवी आपके बिना मेरे लिए हर पल एक युक के समान था आपके तर्शन हुए हैं तो ऐसा लग रहा है कि बेजान शरीर में जान आ गई हो ऐसा मत कहीं प्रभू ऐसा मत कहीं मुझे अधिक लचितना कीजी असरेश्वर वत्रनाव को चरवाग का प्रणाम चरवाग मेरे मित्र कहां थे तुम मैं द्वारिका में था स्रेश्वर द्वारिका में क्या क्रिष्ट का स्वागत करने गए थे क्रिष्ट का स्वागत तो मैं अपने ढंचे करूंगा परंदो इस समय उसका द्वारिका में शामदार स्वागत हो रहा है यदि आप आग्यादे तो मैं इस स्वागत समारो को शोक समारो में बदल दूँ वो कैसे कृष्ण का स्वागत करने वाली भीर का मैं भी एक अंच बन जाओंगा और उसी भीड का लाब उठाकर मैं अपनी माया से अपने बल के प्रियोग से कृष्ण की ही नगरी में कृष्ण का वज़ कर दूँगा और फिर हम अवाक और हटबल द्वारिका पर आक्रमन करके द्वारिका को शम्शांग भूमी बना देंगे वाच रवाक वाच तुमारे इस पुटल योजना को हमारा अशिर्वाद है जाओ और कृष्ण का वद करके इस शुप समाचार को हमें सुनाने तक का लोटाओ जाओ जोड़ा क्यास दुश्वर जोड़ा जैंडे शुप सके रिएाँ खार्गा सुगिए। जड़ का देशरी कुष्लगी प्रजा का भीज बदले हुए उस असुर को देख रहे हैं आप इसमें विजलित होने की क्या बात है देवी जिस प्रकार दौरिका की प्रजा मेरा सतकार करना चाहती है उसी प्रकार वज्रनाप का यह असुर भी मेरा सतकार करना चाहता है परन्तु अपने डेंट से कि अप्रभू वो मायावी है अपनी माया का अनुचित प्रयोग करेगा देवी ये असुर कितना ही श्रेष्ट मायावी क्यों नहों दाव भया और उनकी गड़ा इस मायावी के प्रभाव में नहीं आएंगे कि अब बताईए दादी मां बताईए द्वारिका में इस समय क्या चल रहा है अब आप से मुझे उस ग्वाले कृष्टी की जय जयकार नहीं सुननी आप मुझे चर्वाक के बारे में बाताईए चर्वाक के बारे में तुम्हारा चर्वाक वासुदेव श्रीक्रिष्ण पर फूलों की वर्षा कर रहा है पूलों की वर्षा यह कैसे हो सकता है दादी मां द्रवाक मुझे द्रोन ही कर सकता आप ठीक तरह देखिए मैंने ठीक ही कहा है वच्छ क्या देखा आपने वज्रनाब अनर्थ हो रहा है भयंकर अनर्थ हो रहा है चर्वाक ने जो फूल ने उच्छावर किये थे वो वो आग के गोलों में बदल रहे हैं बस मैंने कहा थाना दादी मां चर्वाक मुझसे द्रोन ही करेगा वो द्वारी का में प्रिष्ट की पूजा करने नहीं उसे मौत के घाट उतारने गया है अपनी वर्षा ताता श्री याद अवश्य किसी दुश्मन की लगाई हुई लगती है लगता है कोई माया भी खुसाया है जो द्वारी का में माया का खेल खेल रहा है यह आपका खेल उसे बहुत महगा पड़ेगा वो नहीं जानता है नहीं जानता कि वो अपने ही हातों अपनी ही चिता जला रहा है क्रिश्ण अब नहीं बचेगा दादीमा क्रिश्ण अब नहीं बचेगा जर्वाक के आग के दोलों से जलकर उसकी लाज भी राख हो जाएगी जिससे उसका ख्रिया करम करना भी असंभव हो जाएगा कर दोность राख हो जाएगा काई आरी ता माय यह जाएगा जिससे लाएगा जाएगार मुच जाएगी पह Lexus एक्रिया कर दोलों हुआ कर खेगा थ met दो दोस्ते है जिससे लाएगास बाहा के जाएगा के वी हाबाकर उसका अ. कर दो, मैए भी ! वत्स वज्रनाप चर्वाग की मृत्यू बलराम का रूप लेकर आई है अब चर्वाग को कोई नहीं बचा सकेगा हाँ वत्स कोई नहीं बचा सकेगा हुआ कि सो जब्रामण का वेश चोभा नहीं देता हैं जो करने नैंनल करता है को इसकी अधिकार चीन लेता हूं आज तुम्हें मेरे हाथों से कोई नहीं बचा सकता और जो मुर्ख तुम्हें बचाने का प्रयास करेगा वो भी मेरे क्यों दंड का अधिकारी बन जाएगा साउधान अरूछशा कि अरूशा का अधिकारी बुलम्हें जाएगा आएगा पर गिजएर आएगा हाईगा हागा, रदा है एन प्र eth प्रावा हुआ हुआ हुआ! हुआ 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 है चर्वाक मर नहीं सकता, नहीं मर सकता चर्वाक! हुआ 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 है हुआ हुआ है दो भाईया की ते नाम दो भाईया तर्वाक की ते नाम दो भाईया कनहिया जब आपका बल, आपका शौर, आपकी गदा और सबसे बढ़कर आपका आशिरवाद मेरी सुरक्षा कर रहा हो, तब बला मुझे क्या हो सकता है? आओ, आओ कनहिया माताश्री और पिताश्री तुम्हें अपने गले से लगाने के लिए बेचायन है चलो वो तो होंगे ही पर क्या आप मुझे मिलने के लिए बेचायन नहीं है? हाँ, परन्तो कनहिया, मैं तो तुमसे मिला था दुरियोधन और भीम के गदायुद के आउसर पर? वो भी कोई मिलना था उस समय तो आप क्रोध में अचानक मुरकर वापस चले गए थे मैं क्या करूं कनहिया जब ही कोई अनुचित बात होती है तो मैं क्रोध से आग बगुला हो जाता हूँ उस समय भीम ने गदायुद के नियमों के विरुध दुरियोधन की जांक पर परहार किया बस इसी बात से मुझे क्रोध आ गया दौबिया उसी बात पर आप मुझसे अभीरुष्ट है दौबिया चरवाग के साथ युद करते समय जब चरवाग के हाथ में गदा नहीं थी आपने तब भी चरवाग पर गदा का प्रहार करने आगे बढ़े थे यह बात और है कि वो ऊपर चला गया और बच गया परन तो ऐसा करना क्या गदा युद के नियमों के अनुसार था कनहिया चरवाग मुझसे धर्म से युद नहीं कर रहा था वो माया भी युद में माया का प्रियोग कर रहा था कप्ती दुर्योधन जिसका आप समर्थन कर रहे थे उसमें भी तो चल और कपट से काम लिया था दुर्योधन ने पांडों से कपट ड्योद खेला था और अधर्म से हमारे अभिमन्यू का वद किया था उस अधर्मी के कारण अब भी आप उसे रुष्ठ हैं दुर्योधन विष्चु कल्यान के बारे में सोचना और उसके अंकूल आचरंड करना में धर्म है क्या दुर्योधन विष्चु कल्यान के बारे में सोच रहा था दाविया नारियों की सुरक्षा करना दुरबलों को न्याय दिलाना पापियों को दंड देना और पापियों के साथियों को नश्ट करना यही धर्म है दुर्योधन को दंड देकर मैंने और पांडवों ने इसी धर्म का पालन किया है मैंने कोई अधर्म नहीं किया दाविया औरना ही पांडवा ने कोई अधर्म किया है दाविया बताइए फिर आप मसे क्यों रुष्ठ हैं अरे किसने कहा कि मैं तुम से रुष्ठ हूं कनिया मुझे तो अपने आप पर क्रोध आ रहा है कनिया मैं तो अपने आप से रुष्ठ मुझे अवश्य तुम पर क्रोध आ गया था और इसी बात को लेकर मैं अब तक अपने आप से रोश्णू कर देखो कर नहीं तुम्हारी तरह धर्म अधर्म की व्याक्या नहीं कर सकता मैं तो इतना ही जानता हूं कि जहां मेरा कनया है वहीं धर्म है दो भीया चलिए और बलराम जी श्री कृष्ण को लेकर महल की ओर जा रहे हैं कि बस दादी मा बस मत सुनाईए मुझे कुछ मत सुनाईए अपने मित्र के विनाश और कृष्ण तथा बलराम के विजय की गाथा मैं नहीं सुनना चाहता पहले रक्त के तू और लंकर्ण मारे गए और अब चर्वाग भी बहुत के मूं में चला गया इसके बाद सोयम वज्रनाप सुयम तुम्हारे बारी है दादी मा मुझे डाट कर चुप कराना चाहते हो परन्तु मेरे चुप रहने से भविश्य वानी दब नहीं चाहेगी वज्रनाप भविश्य का दरपन तुम्हारी मृत्यों के अंधिकार में टूबा हुआ दिखाई दे रहा है दाद दिवान से इर्शा नहीं की जाती वज्य के अंधिकार में दूबा हुआ दिखाई दे रहा है तो मैं अपनी शक्ति के तेच से इस भविश्य के अंधिकार को मिजा डालूंगा अपनी मृत्यों की हद्या कर डालूंगा वज्स वज्रनाप अहंकार के आधीन होकर तुम अंधे हो गए हो इसलिए भविश्य को देखकर भी तुम अंधेखा कर रहे हो वज्स अब भी समय है अहंकार की नीन से जाग जाओ और भगवान की शरण में जाओ दादीमा जिसे आप भगवान समझ रही है उस इरिष्ट को अपनी शरण में आने पर विवश्च कर दूँगा नहीं नहीं वज्स ऐसा कहकर तुम भगवान का अपमान मत करो दादीमा मेरे प्राणों से भी प्रिय मित्रों का वज़ करके आपके भगवान ने मेरा अपमान किया है इस अपमान का पतिशोद में अवश्य लूँगा चीक रही द्वारिका पर आक्ट्रमन करूंगा करांदा दिवां करांदा तुम्हारे द्वारिका लौटने से ऐसा लग रहा है मानू हमारी हमारी आत्मा हमारे शरील में लौट आई हो देखो करिया तुम्हारे मात्र चरन स्पर्श से ही इस निर्जीव महल में जान सी आ गई है पर भीया मैं ये सब तो नहीं जानता हूं परन्तु इतना अवश्य जानता हूं कि आपके बिना ये कृष्णी शूम्नी के बराबर है आप ही मेरे प्राण है करिया करिया थाए कर दो कर दो कर दो झाल झाल पाइश मान दाओ चलिए दाओ दिया इताओ चलिए, माताउ MP इताओ चलिए nhân Вам八 प्थ प्पाट सा गे रहां आयुष्मान भाबा माँ पराम मादाश्री सदात किरती मान भाब मादाली अफ़रिटा है सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने का समय नहीं फेद प्रकट करने का समय है तो अपने भाग में अपने हाथों आग लगाने जा रहा है ए मोर्ख जिसे तो इतने प्रसंद्टा से रत में बिठा कर ले जा रहा है उसी देवगी के आठवे गर्ब की संतान तुझे मार जालेगी तुझे मार जालेगी तुझे मार जालेगी अपने बिशस्टा से वाग दिए जालेगी तुझे मार जालेगी प्रसंद्टा से चुझे मार जालेगी तुझे मार जालेगी एरिए्ट टेय। टढ pitch टेय। कर दो कर दो कर... कर दो यजए पिचारी नीडी है अब तूहरो क्या भिया... क्या भीघर सकती है Bmaya एसे इसे चचोड़ दो हे, कहता हूँ चचोड़ वे इसे जिनवाही चचूड़ हो नहीं चचोड़ दो की ये मैंड्यको conv NVE च्चोड़ रे मूर्ख, उझे मारने से तुझे कुछ नहीं होगा, तुझे मारने वाला कोई और है, और वो इस धनती पर जन भी ले चुका है, वहीं तेरा संभार करेगा ही मन्द बुद्धी बुष्ट, तु व्यर्थ विचारी देवकी को कष्ट मत देव मता श्री, पिता श्री, यदि आप सारा प्यार कनहिया पर ही लुटा देंगे तो मेरे लिए तो कुछ बागी नहीं रहेगा ना? पुत्र बल्राम, आता की ममता का भंडार कभी खाली नहीं होता पुत्र देखिए असरेश्वर, देखिए, हमारी सेना को शस्त्रों से सुचजजित करने के लिए कैसा प्रवंद किया जा रहा है असरेश्वर, आकरमन की सारी तैयारियां पूरी ही होने वाली है मुझे तो ऐसा लग रहा है के इस कौाले कृष्ट के क्रियाकरम की तैयारिया हो रही है सेना पती विर्श्वान जी लगता है हमारे शस्त्र दौहले कृष्ट पर और यादव सेना पर रहार करने के लिए उत्सुक हो रहे है हम शीग रही दौहरी का पर अकरमन करेंगे कौर्वा और पांडवों के इस युद्ध में महा भेंकर विनाश हुआ है मादाश्री महा भेंकर विनाश अधर्मियों का विनाश करने के लिए बाहर सारे योद्धाओं के साथ हमारे अभिमन्यों ने भी अपने प्राणों का बलिदान दिया है कमिया अभे मन्यों के बिना सुभद्रा के मन की क्या दशा होकी हम सबने सुभद्रा को सांत्वना दे दे ये बड़विया पुत्र की मृत्य पर संत्वना देनी से क्या मा का दुख हलका हो जाता है जब काल सर एक माता के रिदे के टुकड़े को डंक मारता है तब उसके क्या दशा होती है ये कोई कैसे जान सकता है इतना मत्रो देवकी इतना मत्रो तुम्हारे ये बहते हुए आसुप मेरे इन हाथ पैरों से भी जान निकाल देते और और पुरानी यादें सर उठाकर दसने लगती है दसने लगती है पिता शरी माता शरी पुराने यादें जो दिल दुखा देती है उन्हें भुला देना ही अच्छा होता है कि दवया ठीक के खह रहे है मातिश्री क्यों इतना आसान है ये क्या एक माता मेर मेरे इपुत्र का विख कела वियोग भूल सकती हैम हृ कि रख ङर कर दुख को सीने से लगा लगय ही चीचिती है मतश्री, बहु, मेरे छे पुत्रों को मेरे सामने ही महाकाल ने निगल लिया था महाकाल उस समय मेरे भाई लिश्नबलराम के मामा कंस का रूप लेकर आया था मेरे पुत्रों के जंग लेते ही वो उन्हें मुझसे छीन कर ले गया और निर्दैता से उन्हें मार डला क्यों में उन गटना को भूल सकती हूँ मैंने उन्हें न जी भर के देखा न न जी भर के सीने से लगाया मैं वो अभागी माता हूँ जो अपने बच्चों को दूद भी नहीं पिला सकी जब मेरा भाई कंस मेरे बच्चों को मुझसे छीन कर ले जा रहा था वो चीख रहे थे चिला रहे थे वो कुछ बोल नहीं सकते थे परंतु परंतु उनकी आँखे मुझसे कह रही थी हमने बचाहिए माता श्रीक हमने बचाहिए हमने बचाहिए नहीं सके बहुँ हमने बचाहिए नहीं सके मैंने बच्चों को जन्म दिया था मैंने लेकि मैं मा होकर उने जीवन नहीं दे सकी शांत हो जाओ देवगी शांत हो जाओ जिस माता से उसके अभी अभी जन्मे बच्चों को छेन कर उनकी हत्या की जाती है वो कैसे शांत रह सकती है स्वामी कैसे शांत रह सकती है और चब से मैंने अभी मन्यू की परी जवानी में मृत्यू का समचार सुना है मैं अपने दुख को रोग नहीं पाए हूँ मुझे तो लगता है कि यादम के कुल को किसी का श्राप लग गया है जो इस कुल के दीपक एक-एक करके पुछते जा रहे है प्रद्युमने को भी जब शंबरासुर ने हमसे छीन लिया था तो माता अरुपमनी से अधिक नहीं व्याकुल हो गई थी क्योंकि मुझे इसी अंजान श्राप की शंका करदर था माता श्री प्रद्युमने को बच्पन ही में हमसे अलग करके प्रभु अपनी लीला दिखाना चाहते थी इसलिए हमें उसका दुख नहीं मनाना चाहिए और फिर आपको तो पता है ना कि प्रद्युमन द्वारा प्रभु ने कैसे ये शंका बद किया था ये एक प्रभु के लीला है थी माता श्री परंतू परंतु एक माता का मन तो परिक्षा में पढ़ गया था ना इस पर बदल दो अपने बच्चेंसे अलग करता है परन्तु कौन बदलेगा ये विधान? कौन बदलेगा? कृष्ण। हमारा पत्र कृष्ण। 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 हाँ कृष्ण। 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 ही बदल सकता है विधी के विधान को। हे वासुदेव, क्या तुमने गुरुदेव सांदीपनी रिशी के पुत्रों को यम्लुक से वापस नहीं लाया था? हाँ क्या वाँ हाँ झाल झाल पर्मदु सुदन तुम्ही ने तो अपने मित्र पार्थ अर्जुन को अगनी में प्रवेश करने से रोका था और द्वारिका वासी ब्रामन के पुत्रों को यमलोक से वापस ला कर दिया था हुआ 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 है है क्रिश्न तुमने गुरु दक्षिना देकर गुरु और गुरु माता की इच्छा की पूर्ती की है इस तरह एक ब्रहमन के मरे हुए पुत्रों को यमलोक से तुमने वापस लाकर अपने मित्रधरम की किया था।u उस तरह पुत्रधरम का पालन नहीं करोगी? क्या तुम अपने माता पिता की इच्छा की पूर्ती भी नहीं करोगे माता और पिता तो संतान के रधम गुरु होते हैं होते हैं ना हाँ होते हैं क्या तुम माता पिता को गुरु दक्षणा भी नहीं दोगे अवश्य तूंगा एक क्रश्न हम दोनों ने महर्ष्यों से तुम्हारी महिमा सुनी है तुम्हारा चरित्र हमारे सामने है और अनुभव करने के पश्चात हम लोग ये जान गए है कि तुम इस मित्ति लोग के साधारण मनुष्य नहीं हो ए सचिदानंद श्री कृष्ण तुम सनातन हो हम दोनों जान गए हैं कि तुम सारे जगत के साक्षा कारण हो सुरूप और परमेश्वर हो हे योगेश्वर हे श्री कृष्णी प्रिसवकाल के समय तुमने मुझे साक्षातकार कराया था कि तुम ही ने बनाई धर्म मर्यादा की रक्षा करने के लिए पर लोग यूग में तुम अफ़तार करहन किया करते हो मैं जानते हैं प्रिद्वी के भार भूत राजाओं का नाश करने के लिए तुम मेरे गर्ब से अफ़तरित हुए हो हे विश्वात्मन तुम्हारे पुरुष रूप अंज से उत्पन हुई माया से गुणों की उत्पत्ति होती है और उनके लेश मात्र से जगत की उत्पत्ति और विकास भी होता है और प्रहले भी आता है हे प्रभू आज हम दोनों आपकी शरण में आए हैं हमें हमारे उन पुत्त्रों के दर्शन करा दीजिये जिने एक एक करके कंस ने मार दिया बस हमें यही गुरु दक्षणा दीजिये प्रभू यही गुरु दक्षणा दीजिये अपने पुत्रों के दर्शन से अधीक मुलेवान वस्तु संसार में और कोई भी नहीं है इसलिए इसलिए हमारे दिवंगत पुत्रों के हमें दर्शन करा दीजे प्रभू हमें दर्शन करा दीजे दर्शन करा दीजे तथास तू हे प्रभू हे माईया यम्राज के प्रणाम को सुखार कीजिए हे समस्रिष्टियों के स्वामी हे विश्वात्मन हे परमात्मा आपके इस भक्त यम्राज के लिए क्या आज्या है हे यम्राज मेरे माता श्री देवकी और मेरे पिता श्री वासुदेव अपने उन छे पुत्रों को देखना चाहते हैं, जो कंस मामा के हाँ तो मारे गए थे, मैं उन दोनों के इच्छा पूर्दि करके अपने पुत्र धर्म का पालन करना चाहता हूं, इसलिए है यमलोग के स्वामी, मेरे उन छे भाईयों को आप शीकरी वापस भेज दीजी शमा करें प्रभू, अरं तो आपके वो छे भाईयों यमलोग में नहीं है, आप तो सब कुछ जानते हैं प्रभू, आपके दिवंगत भाईयों इस समय सुतलोग में हैं, और मुक्ति की प्रतीक्षा कर रहे हैं, प्रभू, उन सब को आप ही मुक्ति दे सकते हैं, अब आज्या दीजिये प्रभू, वह प्रभू, वह आपके लिए अगात हैं, आप जानते थी कि अपने ब्राताओं को मुक्ति केवल आप ही दे सकते हैं, और इसी उद्देश्य की प्राक्ति के लिए, आपने कुछ ऐसी माया रची, कि देव की माता की ममता, अपने दिवंगत पुत्रों को देखने के लिए तडप उठी, और अब आप उन्हें इस तरह से मुक्ति देने जा रहे हैं, सच मुछ प्रभू, आपके लीला अगात है अब नहें ऐला आए नहां आए चाल कुष्णा, हरे कुष्णा, हरे हरे सच्चिदानन्दरूपाय, विश्व पर्क्याधि हेत्वे, तापच्यय विनाचाय, श्री कृष्णाय, वयन्नु महा श्री क्रिष्णा, को बिन्दर रेमुरारे एनात नारायन् वासुदे आदे किस्वार्त राओ किस्वार्त झाले एर invites और कुषरे को भादे किस्वार्त जाके इत रादे किस्वार्त आदू कि द्वारिका धीर श्री कृष्ण के स्वागत के लिए सारी द्वारिका नगरी उमड़ाई है इस भीड में चर्वाक राक्षस भी है जिसे असुर राज वज्रनाब ने प्रिश्ण को धोके से मारने के लिए भीजा है अरंतु बलगाम अनर्थ होने से पहले ही उसे ताड़ लेते हैं और अपनी गदा से उसका अंत कर देते हैं देवी रुकमनी द्वार का धीश का भाव विभोर होकर स्वागत करती है श्री कृष्ण अपने माता पिता देवकी और वसुदेव से मिलने जाते हैं देव की अपने छे दिवंगत पुत्रों से मिलने की छप्रकट करती है मैं अपने पुत्रों को सीने से लगाना चाहती हूँ दयाधन मैं अपने पुत्रों को चीप भार के देखना चाहती हूँ अपने पुत्रों के दर्शन से अधीक मुल्यवान वस्तु संसार में और कोई भी नहीं है इसलिए इसलिए हमारे दिवंगत पुत्रों के हमें दर्शन करा दीजे प्रभू हमें दर्शन करा दीजे तथास तु शमा करे प्रभू परन्तु आपके वो छे भाई यम लोग में नहीं हैं आप तो सब को जानते हैं प्रभू आपके दिवंगत भाई इस समय सुतलोग में हैं और मुक्ती की प्रतीक्षा कर रहे हैं प्रभू उन्ठ शबको आप ही मुक्ती दे सकते हैं कर दो अजलेश वाजनावगी अज़ आपको आपको एग्या वाजनावगी अज़ आपको इग्यातने जापको तुम दोनों वज्रनाप की जय जय कार सुन रही हो ना? अरे दादिमा आप प्रणाम आयुश्मान भवा प्रणाम दादिमा स्वभाग्यवती भव पहु अपचारिकता त्याग दो इस समय हम सभी जीवन वृत्यों की सीमा रेखा पर खड़े हैं दादिमा ये कैसी अशुपाती बोल रही है आप मैं तुम्हें वास्तव बता रही हूं सुमती तुम वज्रनाप की पत्दी हो राजकुमारी प्रभावती वज्रनाप की पुत्री है प्रभावती तुम्हारे पिता साक्षात भगवान को चुनौती देने जा रहे हैं द्वारीका प्रुथ्वी वासियों के लिए बैकुंट धाम के बराबर है और उसी द्वारीका पर आक्रमन करने की मूर्टता कर रहा है वज्रनाप अब ये बाट ढके छुपी नहीं है कि श्री कृष्न ही भगवान है परतु दुर्भागय से व्रजनाप ये बात मानने को तैयार नहीं है और तुम दोनों भी ये बात समझने को राजी नहीं हो नहीं दादी मार, ऐसी कोई बात नहीं है, तो जाओ, जाओ जाकर समझाओ अपने पिता को, जो द्वारी का प्राक्रमन की भूल करने से, और श्री कृष्णा से इश्चा करने का पाप करने से रोको, भगवान तो सर्व शक्ति मान है, इसलिए भगवान के सामने अपनी शक्ति का प्रदर्शन करना मुर्खता है, भगवान के सामने उस शक्ति का प्रदर्शन ही क्या, जो भगवान की ही देन है, सुवति, प्रभावति, अपनी माता-पिता से क्या कोई इश्या करता है, क्या कोई अपने माता-पिता से दोहिश करता है क्या कोई अपने माता-पिता के अस्तित्व को मिटाने की महत्व कांग्शा रखता है श्रिक्रिष्ण तो हम सभी के माता पिता हैं वो स्रुष्ठी के रचयता है । ये स्रुष्ठी उन structure नहीं की लीला है उनकी क्रपाद्रुष्ठी से मृत्यू भी सहज सुन्दर और सुसक्षय हो जाती है और उनके क्रोट से जीवन भी मृत्यु से भयंकर हो जाता है पुत्री प्रभावति यदि तुमने व्रजनाव को नहीं रोका तो ये जैजैकार हां हां कार में बदल जाएगे अजया कार में बदल जाएगे नहीं दीमा नहीं है अजुरेश्वर बजनाव की देख कि अधिए अधिर प्रभु आगए मेरे प्रभु आगए महरानी मेरे प्रभु आगए मेरे प्रभु सुतन लोक में पधार है आज बर्सों के बाद हमारी प्रतिक्षा का अंध हुआ है प्रभु ने यह सुतन लोक में पधार कर इस तुछ भक्त बली को अनुग्रहित कर दिया है आज आज हम अपने प्रभु के दर्शन करेंगे आज हम प्रभु के दर्शन करेंगे आप सब आप सब प्रभु के भविस्वागत की तैयार्यां केजिए उनके मार्क पर फूल यहां तक आने में कोई कश्ट नहों महाराज बली के इस संपुर्ण सूतन लोक को सुशोभित कर दीजिए सुगंधित कर दीजिए परन्तु आप था जा रहे हैं महाराज अपने प्रभु का स्वागत करने मेरे प्रभु स्वहम सूतन लोक में पधारे हैं तो मैं यहां महल में खड़ा खड़ा उनकी प्रतिक्षा करता रहूंगा नहीं मारानी नहीं मैं तो उन्हें लेने सूतन लोक के द्वार पर जाओंगा ताकि मैं उनके दर्शनों का अधिक से अधिक लाब उठा सकूं जब तक प्रभु यह सूतन लोक में रहेंगे मैं उनकी सेवा करता रहूँ मैं उनकी अधिक सेवा करके उन्हें कमाना चाहता हूं अब मुझे जंण लग खरके लीवी देर नहीं करनी चाहिए प्रभु । प्रुभांग, टrigो बेड़ी प्रुभांग, ट तfil डेम प्रुभांग, ट्रुभांग, टि दुभांग, ट प्रें परिवागे! कर दो कर दो कर दो कर दो महात्मा वली तुम सच्मुच द्रण प्रदिक के मोई हम तुम से अती प्रसन्न है गुरु के श्राप और हमारी माया से भी भैभीत नहीं हुए सब कुछ खोकर भी तुमने अपना वचन पूरा किया है अता हम तुम्हें वो स्थान देते हैं जो बड़े बड़े देवताओं के लिए भी प्राप्त करना कठिन है सावर्णि मन मंतर में तुम्हें मेरे परम भग्त इंद्र का पत्प्राप्त होगा तब तक तुम सुतल्लोक में अपने दादा महराज प्रलहात के साथ आनंध पूर्वपनिवास करो प्रभू आपने सूतलोक में पधार कर संपूर सूतलोक को पावन कर दिया है प्रभू प्रभू आपके धर्शन करके ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि केवल मैं ही नहीं संपूर्ण सूतलोक के वासी जन्म जन्मांतर के चक्र से मुक्त हो गया है प्रभू प्रभू वामन अफ्तार में आपने मेरे सर पर पैर रखकर मेरा उधार किया था किन्तु अब आप अपना वरधास्त मेरे सर पर रखकर मेरा उधार कीजिए प्रभू कि मेरे उधार कीजिए तथास्तू एध्राजवली तुम महात्मा हो जब तक यह संसार रहेगा तुम्हारा नाम भगतों की श्रेणी में सबसे आधी रहेगा नोग तुम्हें आदार और शुरद्धा से स्मरन करेंगी अध्याव् तुम भक्ती का अनुठा उधारन बनकर सदा दूसरे भक्तों का मार्ग दर्शन करते रहोगे। हे राजन तुम्हें मेरे वामन अवतार के समय मुझे तीन पक धरती दान करने का जो संकल्प लिया था। उस संकल्प को पूरा करने के लिए तुम्हें अपने गुरु शुक्राचार के आदेशों का उलंगन किया और अपना सरवस्व मुझे दान दिया। उस दान से तुम्हें दान वीरता की पराकाष्ठा को छू लिया। तुम सरुस्रेष्ठ दान वीर बन गये हो। प्रभु, प्रभु ऐसा कहकर आप इस तुछ भक्त का मान बढ़ा रहे है। दान तो वो दे सकता है जो किसी वस्तु का स्वामी हो। समस्त चराचर के तो स्वामी केवल आप है प्रभु। फिर मैं भला मैं आपको क्या दान दे सकता हूं। हे राजन, यही तो आपकी उदारता का परिचय है। आप तो श्रेष्ट गुण का भंडार है। और हो भी क्यों ना, क्योंकि आप भक्त प्रालाद के पौत्र है। आपकी शिराओं में भी भक्ति और श्रद्धा जैसे श्रेष्ट गुण रक्त बनकर प्रवाहित है। इसलिए आप मुझे सदैवी प्रिय है। प्रभु, यह मेरा परम सौभाग्य है प्रभु, मेरा परम सौभाग्य है। प्रभु, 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 अपने श्री चर्णों से इस दास की कुठिया को पावन कीजिए। आइए प्रभु, आइए। नए। अब मुझे आप भी द्वारिका पर आक्रमन करने से नहीं रोक सकती महराने। ना ही मेरी लाडली राजकुमारी प्रभावती मुझ पर प्रतिवन लगा सकती है। मैं अवश्य द्वारिका पर आक्रमन करूंगा। और द्वारिका के साथ साथ ग्वाले कृष्ट का भी वद करूंगा। क्षमा के रेपिता श्री जिसका कोई आत ही नहीं जिसका कोई अंत नहीं उसका वद करना चाहते हैं। तो दुश्मन का सिर जुकाने या अपने चरणों में गिनाने के बाद ही मियां में वापस चाती हैं। अब ये तलवार दिश्ट का सिर जुका कर या उड़ा कर ही म्यान में वापस जाएगी पिता श्री मैं तो केवल इतना ही जानती हूं कि भगवान के सामने हर किसी को आपना सर जुकाना ही पड़ता है आपके तलवार को भी जुकना पड़ेगा राज कुमारी तुम्हें मालूम होना चाहिए कि मेरा भविष्य मेरी बाहों पर निर्भर है मेरे बाहुबल में कृष्ट के साथ साथ द्वारिका का भी विनाश करने की शमता है शक्ति है आपके शुक्ति है कुमात क्वामी सक्खा हमारे थेनात नारायन वातु देवा श्रीक्रिष्य जोवित्म हरे पुरारे थेनात नारायन वातु देवा हे प्रभू हम सभी आपको बार बार प्रणाम करते हैं आपके दर्शन प्राणियों के लिए अत्यंत दुरलब हैं किन्तु आपने स्वयम सुतर लोक में पधार कर हमें अनुग्रहित कर दिया है है सच्चिदानन स्वरूप श्रीक्रिष्न आप तो संपूर्ण जगत के निर्माता हैं आप ही परभ्रम परमेश्वर हैं है योगेश्वर है योगेश्वरों के अधिश्वर आप मुझ पर ऐसे कृपा कीजिए कि मेरा चित मेरा ध्यान मेरा मन मेरा सब कुछ आपके श्री चर्णों में लगा रहे हैं हे प्रभू हम तो सेवक हैं आपके हम सेवकों को अपने कृपा से निश्पाब बना दीजिए प्रभू हमारे पापों को नाश कर दीजिए क्योंकि जो मनुष्य संपूर्ण श्रद्धा से आपके आज्या का पालन करते हैं वो इस समस्त संसार के बंधनों से मुक्ध हो जाते हैं हे प्रभू आज भगवान सुयम अपने भक्त के द्वार पर पधा रहे हैं बताइए प्रभू मुझसे क्या सेवा चाते हैं मैंची प्रजापती की पतनी औरना ने छे देवताओं को जन दिया था इन छे देवताओं ने परंपिता ब्रह्मदेव का उपहास किया उन्हें सपराद का दंड देने के लिए ब्रह्मा जी ने उन्हें शाप दिया जिससे इन छे देवताओं को असुर योनी में जन्म लेना पड़ा तुम्हारे ही कुल में हिरन कश्चक के यहां इन छे देवताओं का जन्म हुआ शाब से मुक्ती न मिलने के कारण ये छे देवता जन्म जन्मांतर के चक्र से मुक्त नहीं हुए अलग अलग योनी में जन्म लेते रहे हे महाबली अंक्त में ये छे देवता योग माया की शरण में गए और योग माया ने द्रवी थोकर उन्हें मेरी माता श्री देवकी के गर्व में छोड़ दिया देव की माता ने छे देवताओं को जन्म दिया और इनके जन्म लेते ही मेरे मामा कंस ने इन्हें मार दिया हे महात्मा बली मैं अपने उन्हीं छे भाईयों को वापस पृत्वी लोग पर ले जाने के लिए आपके पास सूतलोग आया हूँ हे राजा बली मेरी माता अपने छे पुत्रों को आज तक नहीं भूली है जन्म देते ही मृत्यू ने उन्हें ममता की गोच से वन्चित कर दिया मेरी माता अपने पुत्रों के बिछड जाने पर अत्यंत दुखी एवन व्याकुल रहती है और मैं अपनी माता को कैसे दुखी देख सकता हूँ सो मैं अपनी माता की ममता से विवश होकर आपके पास आया हूँ आप मेरे छे भाईयों को मुझे लुटा दे हे बलीराज, हे राजन, सुहम यमराज ने मुझे बताया है कि मेरे सभी छे जेश्ट ब्राता बालक के रूप में आपके पास है कृपया, आप उन्हें मुझे वापस लुटा दीजी, मैं उन्हें को लेने आया हूँ आपकी आग्या शिरोधारिया है प्रभू आये प्रभू, आये प्रभू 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 यह रहें आपके छे भाई प्रणाद प्रभू हमें सुत लोग के पंधिन से मुख्ष कीजिए प्रभू प्रभू हमें मुक्ति प्रतायन कीजिए प्रभू तथाज तु अब हम इनके साथ प्रिथ्वी लोग जाना चाहते हैं हमें अनुमति दीजिए बली राज प्रभू आप प्रिथ्वी लोग जाएंगे अपने इस तुछ भग्त पर सदा ही कृपा बनाए रखिए अपने श्री चर्णों में स्थान दीजिए प्रभू हे महावली चर्णों में नहीं आप सदा ही हमारे हिर्दय में वास करेंगे प्रभू अपने रखिए कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो मैंने आप की आध्या का पालम क्या है माता श्री मेरे इस गुरु दक्षणा को सुईकार कीजिए ईह मैं मदुसदन आज आपने रिदे की आग को शांत कर दिया है मेरे बच्चों के कौम इस पर से जीवन का अधूर अपन नश्ठ हो गया है आपका ये रिण हम कभी नहीं चुका सकेंगे यह आप क्या कह रहे हैं पिता श्री माता पिता नहीं संतान अपने माता पिता की रिणी होती है सामान्य मनुष्य के लिए हम तुम्हारे माता पिता हैं पर तु हम तुम्हारा सत्य स्वरुप जानते हैं भडवन आप परब्रम परमात्मा है आप ही पुराण पुरुष है आप ही विश्णु है आप ही इस रिष्टी के पालक हैं आप समस्त प्राणियों के पिता हैं और माता भी आप ही हैं इसलिए हम आपके माता पिता नहीं आप ही हमारे माता पिता हैं हे चक्रधारी मेरी ममता का आनंद तुम्हारे कंस मामा ने नश्ट कर दिया था लेकिन आज इन छे पुत्रों के रूप में मेरी प्यासी ममता को तुमने त्रिप्त कर दिया है ऐसा दिव्वे चमतकार वही कर सकता है जिसके हाथ में जीवन मृत्यू दोनों हो हे अखिल भ्रमांडो के नायक आपके लीला अगाध है प्रलय के समय आप संपूर्ण विश्व को अपनी शरी में वैसे ही स्वाभाविक रूप से धारन करते हैं जैसे माता अपनी संतान को गर्ब रूप में धारन करती है वही परम पुरुष परमात्मा जब मेरी गर्ब वासी हुए यह आपके अद्बुत लीला नहीं तो और क्या है माता श्री पिता श्री यह सब उस वर्दान का परिणाम था वर्दान हाँ पिता श्री परंतु हमें कब वर्दान प्राप्थ हुआ था मेर बताते हूं पिता श्री स्वयांभू मनवंतर में जब आप दोनों का पहला जन्म हुआ था तब पिता श्री आप सुत्पा नाम की प्रजापती थे और माता श्री आपका नाम प्रश्नी था आप दोनों ने प्रभू की घौर तपस्या की थी आपने अन्न का त्याग किया था आप केवल हवा का भक्षन करके प्रभु की तपस्या पर रहे थे प्रभु में चित्त लगाकर घोर तप करते करते कई युग बीद गये तब प्रभु ने प्रसन्न होकर आप दुनों को दर्शन दिये हे सुद्पा हे प्रिश्णी मैं आप दोनों की घोर तपस्या से अति प्रसन्न हूँ मैं आप दोनों को वर्देना चाहता हूँ आप की जो भी इच्छा हो मैं उसकी पूर्ती अवश्य करूंगा प्रभु हम आपके इस दिव्य रूप से धन्य हो गए प्रभु यदि आप वर्देना ही चाहते हैं तो हमारी केवल एक ही इच्छा पूरी कीजिए बताइए प्रभु हमारी कोई संतान नहीं है हम माता प्रता का आनंद उठाना चाहते हैं प्रभु काश आप ही हम दोनों के पुत्र बन जाएं तथास्तु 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 मैं आप दोनों का ही पुत्र बन कर जन्म लूंगा प्रभु ने आवेश में तीन बार तथास्तु कहा था इसलिए वो तीन जन्मों तक आप दोनों के पुत्र बन कर जन्म लेते रहें तीन जन्मों तक मैं तीन जन्मों तक अपने कृष्ण कनयया की मा बनी हूँ हाँ माताश्री आपको याद नहीं रहा होगा आपके पहले जन्म में ही मैं आप दोनों का पुत्र बन कर जन्मा था और प्रश्णी गर्व के नाम से विख्यात हुआ था फिर दूसरे जन्म में माताश्री देव माता अधिती बन गई और पिताश्री बने महर्शी कशप उस जन्म में भी मैंने आपके पुत्र के रूप में ही जन्म लिया था यूँ तो मेरा नाम उपेंद्र था परंतो कद शरीर छोटा होने के कारण लोग मुझे वामन भी कहते थे और अब आप दुनों के इस तीसरे जन्म में भी मैं परमपरागत रूप से आपका ही पुत्र हूँ हे देवताओं के भी अराध्य देव प्रभू इस संसार की रक्षा के लिए ही आपने मेरे घर अवतार लिया है आपने हम दोनों का पुत्र बनकर हमें अनुग्रहित किया है हमारा सम्मान किया है इस इच्छा की पूर्ती के बाद अब मेरे मन में कोई विशेश इच्छा नहीं रही है प्रभू अपने इच्छा पुत्रों के प्रति भी आपकी कोई इच्छा नहीं रही माताश्री नहीं किश्छ अब कोई इच्छा नहीं रही अब मेरे मन में बार बार विचार आ रहा है कि कहें छे बच्छों को वापस लाने की मांग करके मैंने भूख तो नहीं की कहीं कहीं मैंने मुक्ति के मार्ग में बाधाये तो खड़ी नहीं कर रही हूं वासुदेव अब आप ही आप इस बात का मुझे ज्ञान हो रहा है कि जीवन मृत्यू के चक्र में कभी किसी को हस्तक शेप नहीं करना चाहिए साक्षाक परब्रम परमात्मा की माता ने भी विधी के विधान को बदलने की चेश्टा करके भूल की है मुझे यहट नहीं करनी चाहिए थी मधुसुदन संसार की कोई भी माता अपनी संतान की मुक्ति के मार्ग में अपनी ममता का परवत खड़ा करना नहीं चाहेगी फिर मैं आपने छेश्ट पुत्रों के मुक्ति के रास्ते पर रोड़क कैसे बन सकती हूँ वसुदेव बhouसुदेव मुझे आश्वासन दो कि मेरे इन 6 पुत्रों को तुम मुक्ति दोगे मुझे वचन दो वसुदेव मुझे वचन दो माताश्री मेरी यच्छे भाई मुक्ति की हीतो परदिख्शा कर रहे हैं और मैं इन्हें अवश्य मुक्ति दूंगा जब आप इन्हें मम्ता के बंधन से मुक्त कर देंगी तो यह शापित देवता भी मनुष्य की योनी से भी मुक्त हो जाएंगे मैंने इन्हें अपनी मम्ता के बंधन से मुक्प कर दिया है माताश्री यह आपने बहुत अच्छा किया मम्ता के बंधन के साथ अब इनके पैरों में पड़े ब्रमाजी के शाप की बेडियां में तूट जाएंगी कि अवच्छा के बंधन से मुच्छा के बंधना के बंधन से मुच्छा था एंपना है हे माताश्री, हे भगवन्षेश, हम सबका आपको प्रणाम, प्रणाम नस्तुर। प्रणाम देव की माता, प्रणाम पिताश्री, हे देव की माता, हमने अपने ब्रम्ह देव का जो उपहास किया था, जिसके कारणवश मिले शाप से, आपने हमें आज मुक्त करके अनुग्रहत किया है। आपको कोटी कोटी प्रणाम, प्रणाम अब हमें आज्या दीजिए। आपको को。 महारानी सुमति आप लगता है आप भी मेरी तरह द्वारिका पर विज्य पता का लहराने के लिए उट्सुख हो रहे हैं आपकी एच्छा अवश्य पूरी होगी हमारी द्वारिका पर विज्य पता का अवश्य लहराएगी मत कीजिये त्वारिका पर आक्रमड ये भयंकर भूल आप मत कीजिये स्वामी बहारानी आप हमारे इच्छा के विरुख बोल रही है चमा कीजिये असुरेश्वर आपकी इच्छा पर्तु मैं अपने प्रान तक मियोच्छावर कर सकती हूँ परन्तु परन्तु क्या परन्तु मैं आपको अपने प्रान्ट संकट में डालते हुए नहीं देख सकती स्वामी महारारी आपको दाधी मा के आदेश का पालन करना चाहिए दाधी मा का मांसिक संतुलन बिगड़ गया है उनकी बुद्धी ब्रश्ट हो गई है ब्रश्ट ये ये आप क्या कह रहे हैं असुरेश्वर सब कह रहा हूं आप दाधी मा जैसी साध्वी का आप मान कर रहे हैं स्वामी महारानी ये तल्वार देख रही है आप घायल कर देना इस तल्वार का धर्म है जदी प्रहार करने के बाद भी ये तल्वार शक्त्त को घाओ न लगाए तो इसे हम तल्वार नहीं लोह का टुक्रा कहेंगे जो किसी भी योद्धा के लिए है हम समझेंगे ये तल्वार निकम्ही हो गई है दाधी मा की भी यहीडशा है मारानी, यही दशाओ है, बज़धी मा का भविष्य, असरों का उजवल, भविष्य ही तो पडाने जा रहा हूँ USSRpunkt मेरा महास्त्र है, मेरी बाहे मेरी शक्त्यों का भंडार है , मेरा अपना भविष्य तो क्या, विध्य का विधान भी बदल देने का बाहु बल है मुझे जाले असरों का भविष्य बना दूंगा असुरेश्वर उनके भविष्य को आप भूल जाएए पहले अपनी लाडली पुत्री राजकुमारी प्रभावती का तो भविष्य बना लीजिए उसका विवाह कर दीजिए आपको प्रभावती के भविष्य की चिंता है महारानी वो भी हम बना देंगे द्वारीका पर विजय पाने के बाद मैं अपनी लाडली बेटी प्रभावती का भविष्य भी बना दूंगा परन्तु द्वारीका पर आक्रमन करने के बाद प्रभावती का भविष्य बिगड़ जाएगा स्वामी अर्थत बताईए महरानी वो कौन सा रहस्य है जिसे आप सहज बताने से घबरा रही है असरेश्वर प्रभावती ने मन ही मन मन ही मन क्या प्रभावती ने मन ही मन में किसी राजकुमार को चुलिया है यही कहना चाहती है ना अब हाँ तो इसमें फिर चुपाने वाली कौन सी बात है यदी प्रभावती किसी राजकुमार से विवा करना चाहती है तो हम अवश्य उसका विवा उस राजकुमार से करा देंगे बताईए वो कौन भाग्यशाली राजकुमार है जिसने हमारी लाडली बेटी का मन जीत लिया है द्वारिका के युवराज प्रद्यूम्द ने उस वाले इश्ट के पुत्र ने हाँ स्वामी तुम्हारा सांस कैसे हुआ सुमती मेरी पुत्री के साथ जत्र पुत्र का नाम लेने का यदि प्रभावती ने मन ही मन प्रध्यूम्द को वर्मान लिया है तो फिर प्रभावती को जीत रहने का कोई भी अधिकार नहीं रुप जाएए स्वामी रुप जाएए अट जाओ मेरे रास्ते से सुमती क्या आप अपनी लाडली बेटी के खुंद से हाथ रंगेंगे स्वामी मत कहो उसे मेरी बेटी वो मेरा खुंद नहीं है मेरा खुंद मुझसे कैसे विद्रो कर सकता है कि महैं अवश्य फुष्षत continues के रख्ट से साम करूंगा है स्वामी रुक जाएं आब आतरताई विचारों के आधीन होकर अनर्द करने जा रहे हैं स्वामी अनर्द करने नहीं बन्कि अनर्द को उसके गर्में नश्कर ने जाराम, अच्छाओ मेरे रास्ते से, दू! चामी!